So hello and welcome everyone, स्वागत सभी का SD Campus teaching exam पर। कैसे हैं आप सभी? मैं हूं निहारिका, आप लोगों की इंग्लिश एजुकेटर, जो कि लेकर आई है एक ऐसी क्लास जिससे आप लोगों के चंडीगढ़ जेबीटी के पेपर की तैयारी भी हो जाएगी और साथ ही साथ सिर्फ और सिर्फ जेबीटी नहीं गाइस, इसमें आप लोगों की एनटीटी की भी तैयारी हो रही है। तो ये जो क्लास है खास है, ये बहुत सारे बच्चों का जेबीटी का एग्जाम है और साथ ही साथ आप लोगों का, आपको पता है कि संडे कल वाले दिन एनटीटी का एग्जाम है। तो एक ऐसी क्लास आप सभी को मिलनी चाहिए जिसमें आप लोगों के सारे टॉपिक्स क्लियर हो जाएं, कोई डाउट ना रहे। कोई डाउट रह जाएगा तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ओपन ही है, आप लोग बताइएगा, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग आ जाइए, सेशन को ज्वाइन कीजिए, सेशन को शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों को जो भी तैयारी कर रहे हैं जेबीटी एनटीटी की, इंग्लिश की तैयारी कर रहे हैं, मेरे साथ जुड़ जाएं सभी के सभी। स्वाति सुमन कैसी हैं आप? बढ़िया हैं, वेरी गुड मॉर्निंग। मैं बढ़िया हूँ स्वाति सुमन, आप बताइए आप लोग कैसे हैं? तैयारी कैसे चल रही है? क्या टॉपिक नहीं आ रहा? क्या सोचा है, क्या करने वाले हैं? तीन घंटे लगातार कैसे हम लोग भाई अपना जो है ये तैयारी पूरी करेंगे? वैसे मैं आप लोगों को अश्योर कर देती हूँ जितने क्वेश्चन रहेंगे वो क्लास आप लोगों को सौ से ऊपर वाले क्वेश्चन की मिलेगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को विदाउट एनी डिले। पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच हो जाएगा, पूरे आपकी वोकैबुलरी हो जाएगी, ग्रामर हो जाएगी और साथ ही साथ गाइज आप लोगों का रीडिंग सेक्शन भी मैं जो है वो कवर करवाऊंगी इस क्लास में। क्लास को बस देखना है आप लोगों ने और जितना हो सके अपने गुरजंट जी, हाँ जी स्वागत है आपका जी। जितने बच्चे आए, Gurpreet Kaur, Mamta Devi, very good afternoon, कैसे हैं सभी मेरे स्टूडेंट्स? बहुत सारे दिन से मैं आप लोगों से मिली भी नहीं थी तो मैंने कहा चलिए मिल भी लेंगे आज क्लास के बहाने। First question, active and passive voice आएगा? बिल्कुल आएगा, ऐसा तो है ही नहीं बेटा ये नहीं आएगा। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस तो आप लोगों को पता है कि आएगा, है ना नीतू जी? पता है आप सभी को एक्टिव एंड पैसिव वॉइस एक ऐसा टॉपिक होता है जो आएगा हमेशा ही आप लोगों को। ये एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन आपको पहले पे ही मिल जाएगा, चाहे एनटीटी का पेपर हो चाहे आप लोगों का जेबीटी का पेपर हो। इस क्लास में मैंने क्या किया है आप लोगों को बता देती हूँ। एनटीटी का लेवल उठाया, जेबीटी का लेवल उठाया, टीजीटी इंग्लिश का लेवल, जो कि टीजीटी वाले बच्चों का पेपर होता है ना, वो कॉमन पेपर होता है ना पार्ट ए वाला, मैंने वो वाले क्वेश्चन भी रख लिए, पीजीटी वाले भी क्वेश्चन रख लिए, सो that कहीं से भी इंग्लिश आ गई तो बेटा जेबीटी और एनटीटी में तुम लोग कर लो, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। पीडीएफ आपको मिल जाएगा ममता, और मैं आप लोगों को बता रही हूँ अगर नहीं मिला तो इस क्लास के बाद में कमेंट करना कि मैम पीडीएफ नहीं मिल रहा, ठीक है, तो ये मेरी गारंटी है। Ishu ji very good afternoon. चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, जितनी भी लड़कियां लड़के आ चुके हैं जल्दी से पहले क्वेश्चन का आंसर दो। क्वेश्चन आपका ऐसे आएगा और ये प्रीवियस ईयर है, ये जेबीटी का प्रीवियस ईयर है, मैंने उसका प्रीवियस ईयर लिया है। पहले दस क्वेश्चन आपको वही मिलने वाले हैं। तो ये प्रीवियस ईयर का एक क्वेश्चन है, पीवाईक्यू है, क्वेश्चन का आंसर दो। ये मैंने पहले भी करवाया था क्लास में क्योंकि मुझे पता था कि पहले आप लोगों को एक माइंड मेकअप करना था। हाँ जी very good afternoon Suman ji आ जाइए। आंसर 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 चाहिए गाइज मुझे, एंड क्विक वे में चाहिए। सौ से ज़्यादा क्वेश्चन है तो मैं चाहती हूँ कि सारे कंप्लीट करवाऊँ। कहीं ये तो नहीं है कि नहीं करोगे आप लोग, कैसे कर सकते हो अगर आप लोग क्या करोगे, आंसर दोगे सही तरह से, है ना।
इशू जी आंसर आना चाहिए भाई, क्वेश्चन क्या है वो पढ़ते हैं पहले। The lost treasure chest was eventually discovered by a team of dedicated archaeologists. ठीक है, क्या क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन में कहा गया है जो लॉस्ट ट्रेजर चेस्ट है वो क्या हुआ, इवेंचुअली डिस्कवर्ड किया गया by a team of dedicated archaeologist. हमने एक्टिव वॉइस ढूंढना है, क्यों? क्योंकि हमारे पास पैसिव वॉइस है and they have given us by, और बाय दिया है तो पैसिव दिया हुआ है। यस और नो आनंद, नीतू, स्वाति दिया हुआ है ना, तो बस वही बात है। बाय, बाय से क्या पता लग गया ये सेंटेंस किसमें है बेटा, पैसिव में है। दस नंबर की इंग्लिश होगी, छोड़ना मत। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे पंजाबी वाले नहीं हैं, पंजाबी हमने पढ़ी नहीं है, लिखी नहीं है, तो कैसे करेंगे, इसको पक्का करना है हमने। ओके, सीधा सीधा आंसर हमारा सी नहीं होगा। अ टीम ऑफ, हमारा देखो सबसे पहले सब्जेक्ट क्या है, ये है a team of dedicated archaeologist. जिनको लग रहा है सी, द तो है ही नहीं, अ है बेटा, सी कैसे दे दिया तुमने, अ है तो अ से स्टार्ट होता है। A team of dedicated archaeologist eventually discovered just because we have was and third form of the verb. ठीक है, was है पैसिव में and third form of the verb है, तो एक्टिव में क्या होना चाहिए, सिंपल पास्ट होना चाहिए, second form of the verb होनी चाहिए, तो second form of the verb है यहाँ पर, यस, तो हमारा ए ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। क्लियर हो गया? नहीं वो मेरा नहीं है, मेरा वन फोर टू वन है लास्ट में। ओके, ए ऑप्शन ले लो, कॉलिंग टीम से अगर लेना है तो ले लो, कोई क्वेरी होगी तो वहां पर सॉर्ट, सॉर्ट आउट मैं कर दूंगी आपकी। ठीक है शिखा जी, चलिए इतनी बात क्लियर हो गई, first clear, second one. Next question क्या है अब आप लोगों का, आइडेंटिफाई द मिसस्पेल्ड वर्ड। अब क्या फाइंड आउट करना है, मिसस्पेल्ड। देखो टॉपिक तो वही रहेगा, पीवाईक्यू उठाकर मैंने आपको करवाया है, टॉपिक बेटा वही है, आपको पीवाईक्यू करवाया गया, तो पीवाईक्यू में आपको ऐसे क्वेश्चन आया था प्रीवियस ईयर में, ये स्पेलिंग, भाई स्पेलिंग आप लोगों को पढ़ने पड़ेंगे, ब्यूरोक्रेसी पढ़ना है मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों को सेपरेट पढ़ना है, अक्रेंस पढ़ना है, चैलेंजिंग पढ़ना है, पहले मीनिंग पता होना चाहिए। यस और नो स्टूडेंट्स? चलिए बताइए, क्वेश्चन दिया हुआ है, जितने स्टूडेंट्स अभी जुड़े हैं, पेड क्लास वाले बच्चों के साथ मीटिंग थी, उनको भी मैंने कहा था ये भी क्लास ज्वाइन कर लेना, ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, बाद में भी देख लो बट देखना जरूर है क्लास को। दूसरा क्वेश्चन क्या है आप लोगों का, अक्रेंस। अक्रेंस क्या होता है? अक्रेंस होती है कोई चीज का होना, हैपन होना, इवेंट होना, किसी चीज का हैपनिंग होना, that is called occurrence. Separate का मतलब क्या होता है, अलग होना। ब्यूरोक्रेसी सबको पता है, ब्यूरोक्रेसी क्या होती है सविता बताइए जल्दी से, स्वाति जल्दी से बताइए, ब्यूरोक्रेसी, नी-, नीतू, जितने बच्चे हैं भाई जल्दी से बताइए। और चैलेंजिंग आपको पता है, स्पेलिंग देखो स्टूडेंट जल्दी से, किसके गलत हैं? शिखा, नीतू, सुमन, बहुत बढ़िया। स्पेलिंग किसके गलत हैं? ब्यूरोक्रेसी के स्पेलिंग गलत हैं। कहाँ गलत है स्पेलिंग? सही वाले लिखो जल्दी से, कमेंट सेक्शन में मुझे सही वाले स्पेलिंग चाहिए ब्यूरोक्रेसी के। Bureaucracy, yes, write down, very nice, write down करें, स्पेलिंग राइट डाउन करो, ये आपको स्पेलिंग आएंगे। रिपीट हो गया तो फिर मत कहना कि रिपीट हो गया। आकांक्षा जी जल्दी से स्पेलिंग लिखो आप लोग, किसके लिखने हैं आपने? ब्यूरोक्रेसी के स्पेलिंग लिखने हैं। वेरी नाइस, कुछ नहीं गड़बड़ी थी, ई नहीं होता इसमें, ई हटा देना था, ब्यूरोक्रेसी आपका बन जाता। हमेशा एक बात और याद रखिए, नेसेसरी के स्पेलिंग लिखो, ठीक है, नेसेसरी में, नेसेसरी के स्पेलिंग लिखो। शिखा, बैच में सिलेबस कवर है, इसमें सिलेबस कवर है, इस क्लास में भी सिलेबस कवर है। एक बार बस मुझे मौका दो, इस क्लास को देखो, ठीक है। ई नहीं आता ज्योति, ई नहीं आता, ठीक है, ब्यूरोक्रेसी। चलो नेक्स्ट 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 पहुंचे, आ जाओ। The sentence that contains a word synonyms with obfuscate. Obfuscate. Obfuscate का मीनिंग क्या होता है जल्दी से बताओ मुझे। देखो बेटा, सीधा वर्ड दे दिया, उसमें आप लोगों ने सिनोनिम फाइंड आउट करना है। ऑफ्यूस्टिकेट क्या होता है? ऑफ्यूस्केट, तो ऑफ्यूस्केट क्या होता है? जो कि चीजें क्या होती हैं आपकी, अनक्लियर होती हैं, ठीक है। ऑफ्यूस्केट क्या होता है? The things which are not clear, necessary, very nice. Temporary के स्पेलिंग बताओ, कंटेम्प्ररी के स्पेलिंग लिखो। मैं क्यों कह रही हूँ ये वर्ड्स बहुत बार रिपीट होते हैं, ओके दैट्स व्हाई। चलो, <laughs> ऑफ्यूस्केट अनक्लियर होता है, जो चीजें अनक्लियर होती हैं उसका सिनोनियम पता करना है। अब आपको देखो ये, ये टफ है, ये लेवल टफ है स्टूडेंट्स आपके लिए। क्यों टफ है ये क्वेश्चन वीरेंद्र जी? टफ है आपके लिए, क्यों टफ है? यहाँ पर मेरी बात सुनिए, अब इसका लेवल टफ हो गया इस क्वेश्चन का, और ये जेबीटी का ही प्रीवियस ईयर है, ये जेबीटी का पीवाईक्यू है बेटा। बस दस दस क्वेश्चन देखना कितना लेवल बनता जा रहा है, ठीक है। अब बेटा आप लोगों को यहाँ पर गाइस क्या हुआ, ऑफ्यूस्टिकेट का आप लोगों को सिनोनियम बताना है, बट इसमें से फाइंड आउट करना है चारों में से। तो one by one question read करेंगे हम लोग, सेंटेंस रीड करेंगे, सेशन को एकदम जोरदार तरीके से शेयर कर दो। To make the recipe more accessible, the chef decided to simplify the cooking instructions, making it easier for home cooks. E-, uh, easier आ गया, सिंप्लीफाई आ गया, तो अनक्लियर तो कोई चीज होगी नहीं, तो पहला ऑप्शन हमारा क्या हो गया, डिडक्ट हो गया, यस और नो, खत्म। The, uh, the lanterns in the garden illuminated the path, creating a magic and enchanting atmosphere. Lanterns, lanterns जो होती हैं आपकी in the garden, illuminate, illuminate का मतलब क्या होता है, प्रकाश में कर देना, illuminate the, uh, tower like this, है ना, इल्यूमिनेट द टावर होता है ना, वो होता है कि नहीं होता? हाँ, तो प्रकाशमय कर देना। Creating a magical and enchanting, बहुत बढ़िया मुग्ध एटमोस्फियर बनाया। तो ऐसा कुछ नहीं जिसकी अनक्लियर कुछ दिखाई दे रहा हो, तो ये भी नहीं आएगा। फिर आप लोगों का बिल्कुल सही है। फिर आप लोगों का the professor use examples and diagram to clarify the complex scientific concept for the students. Professor ने यूज किए examples and diagrams, diagrams use की क्या करने के लिए स्टूडेंट्स, टू क्लैरिफाई करने के लिए complex scientific concept of the students. The complicated instructions on the assembly, यहां पर भी वर्ड देखो, हम्म, on the assembly manual did nothing but confuse the frustrated customer. तो गाइस दो ऑप्शंस में आपको लग रहा है कि अनक्लियर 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 कहीं ना कहीं हो रहा है। ये सिनोनियम एंटोनियम पढ़कर करेंगे, आज ही क्लास में करेंगे, ठीक है। फिर आप लोगों को खुद ब खुद कॉन्फिडेंट आएगा। अब बताओ मुझे, थोड़ा सिंप्लीफाई हुआ कि यहाँ पर तो कोई ऐसा वर्ड आया ही नहीं जिसका मतलब हो अनक्लियर, तो यहाँ पर क्या वर्ड आएगा? सी ऑप्शन जो देखिए थर्ड का आपका डी ऑप्शन जो है वो सही होगा। कि जितने बच्चों ने दिया है जल्दी से बताओ कितने कितने बच्चों ने दिया। The complicated instruction, which instruction? Complicated, and that complicated is, that complicated is another word for obfuscate, obfuscate के लिए another word है। अच्छा, चीजें होती हैं अनक्लियर, ठीक है। अब चीजें होती हैं क्लियर। क्लियर के लिए कौन कौन से सिनोनियम होते हैं जल्दी से बताओ मुझे। क्लियर के लिए कौन कौन सा नीतू सिनोनियम होता है? क्लियर, क्लियर के लिए कौन कौन सा सिनोनियम होता है? सिनोनियम होता है उसके लिए वेग। एक मैं आप लोगों को बता देती हूँ वेग, ठीक है। ये एक वर्ड होता है, लिख कर रखो, ये क्वेश्चन आपको आएगा पेपर में, ऐसे वर्ड बेटा आते हैं। चलो नेक्स्ट कर लेंगे। एंटोनियम देना है किसका? प्रिकेरियस का। कौन सा एंटोनियम देना है बेटा आपको? प्रिकेरियस का। Identify the sentence that include the antonym. Antonym देना है प्रिकेरियस का, जिसका मतलब क्या होता है? प्रिकेरियस क्या मीनिंग होता है? प्रिकेरियस का मतलब होता है dangerous. What do you mean by precarious? परा हो जा, पंजाबी में कहते हैं परा हो जा, पीछे हट जा। प्रिकेरियस याद रखना, मतलब क्या है? वो चीज क्या होती है? डेंजरस। और जो चीज डेंजरस नहीं है वो लेकर आनी है आपने, उसका उल्टा, डेंजरस का उल्टा ढूंढो। Reliable old car never let him down, always starting without a hitch. Hitch का मतलब क्या होता है? बाधा, ठीक है। एक बार जल्दी से बेटा, ये आपको एकदम क्लियर वाली क्लास है, ठीक है। लगते हो देखते हो क्लास को तो एकदम क्लियर वाली क्लास है, इससे आपको पेपर हमेशा आएगा। The reliable old car never let him down, always starting without a hitch. Hitch के बिना स्टार्ट हुई, एनी ऑब्स्ट्रक्शन। हिच के लिए आपके पास कौन कौन से वर्ड होते हैं जल्दी से मुझे लिख कर दो कमेंट सेक्शन में। सिनोनिम एंटोनियम करने हैं कि नहीं करने, फिर मैं आपको बताऊंगी। The reliable old car never let him down, always starting without a hitch.
Even in the coldest of winter. तो बिना, अ, क्या के हिच के मतलब ऑब्स्ट्रक्शन वर्ड रखो, इसको लिखो, ऑब्स्ट्रक्शन लिख लो, डिफिकल्टी के बिना। The children's laughter and boisterous play echoed through the playground as they enjoyed their weekend. The tranquil lake, tranquil का मतलब क्या होता है? लेक कैसी tranquil? Offered a sun setting perfect for a peaceful morning walk by the walk by the water. Her quirky, quirky sense of fashion always drew. Quirky is something strange. What do you mean by quirky? Strange. लिख लो बेटा, लिख लो ये सारे words. Attention as she loved to mix and match unusual clothing combination. तो somewhere, somewhere आप लोगों को लग रहा है कहीं पर dangerous, dangerous चीज के एंटोनियम मिलेगा, तो कहाँ मिलेगा एंटोनियम डेंजरस चीज का? नहीं पता लग रहा। डेंजरस चीज क्या है कि भाई उस पर हम लोग क्या नहीं कर सकते, ट्रस्ट कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो आंसर क्या होगा स्टूडेंट्स? वेरी नाइस सविता, सविता का आंसर सबसे पहले है, A option will be the right one. The reliable old car never let him down, always starting without a hitch even in the coldest of winter. कहां पर वर्ड है रिलायबल? जो प्रिकेरियस होगा, जो डेंजरस होगा, can we trust on that thing? हम लोग उस पर ट्रस्ट कर सकते हैं, हम लोग उस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो रिलायबल पर हम जो रिलाय करते हैं, शिल्पा, जब हम किसी चीज पर रिलाय करते हैं, आप अपने हस्बैंड पर या अपने, है ना, उस पर क्या करते हैं, पार्टनर पर क्या करते हैं आप, रिलाय करती हैं, भरोसा करती हैं, है ना। हम पेरेंट्स पर भरोसा करते हैं, पेरेंट्स पर भरोसा करते हैं ना, सो रिलायबल है वो, वो डेंजरस नहीं है। अजनबियों पर भरोसा नहीं हो सकता, रिश्तेदारों पर भरोसा होता है, no, they are precarious. Clear everyone? Yes और नो? यही बता दो कि क्लियर है कि नहीं है। हाय मंजू, क्लियर है बेटा कि नहीं क्लियर है, यही बता दो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, क्विर्की हो गया। ट्रैंक्विल का क्या मतलब होता है? ट्रैंक्विल, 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 एक वर्ड आ गया सन, ऐसे था सिरन, हाँ। ये सारे किसके सिनोनिम होते हैं? पीसफुल के, पीस, काम। ये चारों वर्ड याद रखो, इनका सारे का मीनिंग ये था, शांत इसको कहते हैं, शांत स्वभाव वाली। जो लड़कियां होती हैं वो शांत स्वभाव वाली होती हैं, नहीं होती, तो हम लोग तो नहीं है बिल्कुल भी। याद रखेंगे इस चीज को। अम्मू यादव, अनु यादव, शिल्पा, ईशु, सब याद हो गया आप सभी को। काम, पीस, सन और ट्रैंक्वाइल, शांत वातावरण, ठीक है, पीसफुल वाले, ये सारे वर्ड उसके लिए हैं। अब जितने बच्चे हैं जुड़ जाओ जल्दी से। क्या फाइंड आउट करना है नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो, ये पीवाईक्यू दिए थे ना गाइस, है ना, इसमें क्या फाइंड आउट करना है, सिक्स में क्या फाइंड आउट करना है आप लोगों को, एरर फाइंड आउट करनी है। क्या फाइंड आउट करनी है? एरर फाइंड आउट करनी है, जल्दी से।
चुप हो जाऊंगी भाई, पढ़ो, मैं तो कह सकती हूँ पढ़ने के लिए आप लोगों को। The cat napped peacefully in the warm sunshine, its fur gently rustling in the breeze. ठीक है, फर क्या होते हैं, उसके जो फर होते हैं कैट के, वो कैब हो जाएगी। देखो ये क्लास के बाद आपको टॉपिक वाइज इस पर करवाने शुरू कर दूंगी, ठीक है प्रीतम, मंजू, चलो। Fur gently rustling in the breeze, the chef, the chef, chef, chef skillfully prepared a deli, deli, uh, delectable three-course meal for the delighted guests. The stars shimmered brightly in the night sky, forming intricate patterns for the strangers to admire. They embarked on a thrilling adventure. They, uh, ठीक है, या फिर आप लोग, they embarked on a thrilling adventure exploring ancient ruins, uncovering hidden treasures on the dense jungle. कि थिक जंगल में वो हिडन जो चीजें हैं उनको ढूंढ रहे हैं, हिडन ट्रेजर्स को, हिडन खजाने को, ठीक है। ये पीवाईक्यू हैं, जेबीटी के भी चल रहे हैं, जेबीटी के पीवाईक्यू चल रहे हैं गाइस, एनटीटी के अभी लेकर आऊंगी नेक्स्ट, उसमें 10 क्वेश्चंस के बाद आपके पास नेक्स्ट आपके वही पीवाईक्यू आएंगे, ठीक है। सेशन शेयर कर दो जल्दी से एक बार, मंजिल जल्दी से बच्चा सेशन को शेयर कर दो, इन बच्चों को बता दो ये क्लासेस देख लें तो क्या हो जाएगा। एरर कहाँ पर है फाइंड आउट, देखो करो फाइंड आउट, कोई ग्रामेटिकल एरर नहीं है, ग्रामर वाली एरर नहीं है बेटा इसमें। एक बच्चे ने सिर्फ आंसर दिया, बाकी स्टूडेंट्स ट्राई, थोड़ा सा वेट करूंगी मैं, है ना, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है। जितने बच्चों ने सेशन शेयर किया वो बताओ पहले, कितने बच्चों ने सेशन शेयर किया है। हम्म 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 ट्राई करें आंसर देने का बच्चा। देखो ग्रामर, ग्रामेटिक मैंने बोल दिया आपको, जब मैंने खुद ही कह दिया कि इसमें ग्रामेटिकल एरर नहीं है। हम्म, there is no kind of grammatical error. कहाँ पर है आंसर, क्या आएगा आप लोगों का? नो, नहीं पता लग रहा, चलो ध्यान से देखो। ये वर्ड मैं आप लोगों को एक सेंटेंस दे रही हूँ, ठीक है। देखो अब मैंने सीधा कह दिया फाइंड आउट द एरर, मैंने कह दिया फाइंड आउट द एरर। देखो ये नहीं होता वर्ड रिपीट हो सकते हैं, वो नहीं कहती मैं सेंटेंस आ जाए, ग्रामर रिपीट होकर आ जाती है, वो जो सेंटेंस होता है वो रिपीट हो जाएगा। हाँ वर्ड रिपीट हो सकता है, वोकैबुलरी रिपीट हो सकती है। दोबारा से कह रही हूँ शिखा, वोकैबुलरी रिपीट होती है। What is your good name, ये वाला सेंटेंस में एरर कहाँ है, फाइंड आउट द एरर। कुछ भी नहीं करना, मैंने सिर्फ कहा है आपको फाइंड आउट करना है बेटा। क्या आपने फाइंड आउट करना है, एरर कहाँ पर है। जितने स्टूडेंट्स हैं जल्दी से बताइए, where is the error. Satyam, how are you? चलिए बहुत अच्छा लगा बेटा आपको दोबारा से रिज्वाइन करते हुए देखकर। हाँ जी बताइए, हम्म, किस में एरर है, क्या एरर है? गुड में एरर है, ठीक है। किस में एरर है? गुड में एरर है, ठीक है।
अब मैंने कहा, अब मैंने कहा आप लोगों को डार्कनेस नाइट, फिर मैंने क्या कह दिया आपको, डार्कनेस नाइट, आगे लिख दिया I don't like darkness night. अब इसमें एरर क्या हो गया, I don't like darkness night. अभी हमने सौ क्वेश्चन करने हैं आज की क्लास में, ध्यान रखिए, ध्यान रखिए, सौ क्वेश्चन करने हैं, हंड्रेड पूरे कंप्लीट करने हैं, हंड्रेड से भी ज्यादा। I don't like darkness night. अब इसमें क्या होता है, इसमें क्या हो जाएगा भाई एरर, डार्कनेस ऑलरेडी है तो नाइट के साथ आप नहीं लगा सकते डार्कनेस वाला वर्ड, ठीक है, तो ये नहीं आ सकता। तो यहाँ पर गाइस सुपरफ्लुअस क्या कहते हैं, सुपरफ्लुअस होता है। व्हाट इज योर नेम होता है, what is your good name कभी नहीं होता। Superfluous expression you can't use, ठीक है, सुपरफ्लुअस एक्सप्रेशन होते हैं, तो ये क्वेश्चन उसके ऊपर आया था, ठीक है। मैंने शायद आप लोगों को पेड बैच में सुपरफ्लुअस का एक मैंने करवाई थी क्लास, अगर नहीं करवाई होगी तो फिर ये यहाँ से देखिए। They embarked on a thrilling adventure. Thrilling क्या होता है, what do you mean by thrilling? Thrilling का मतलब होता है excited. What do you mean by thrilling? Thrilling is meaning excited, ठीक है। एडवेंचर ऑलरेडी एक्साइटेड होता है, आप एडवेंचर करने जाते हैं। एडवेंचर क्या होता है, शादी करना एडवेंचर है? नहीं, शादी करना एडवेंचर नहीं है। आप कहीं पर जाते हैं, ऋषिकेश घूमने जा रहे हैं, अगर रिलीजियस पर्सपेक्टिव से जा रहे हैं दैट इज गुड। अगर आप लोग ऋषिकेश घूमने जा रहे हैं वैसे ही, है ना, फन के लिए, मौज मस्ती करने के लिए, तो एडवेंचरस ट्रिप हुआ। अब थ्रिलिंग, एक्साइटिंग एडवेंचर, एडवेंचर अपने आप में एक्साइटेड है, ओके। सो एडवेंचरस हो जाती है लाइफ वैसे शादी के बाद, ऐसी बात नहीं है। थ्रिलिंग वर्ड यहाँ पर नहीं आएगा। Is it clear? Yes और नो? आई बात समझ में? कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताओ, समझ में आई बात कि नहीं आई? D option will be the right one. Next question देखेंगे। ओके, अभी दस क्वेश्चन भी नहीं हुए आप लोगों को, गलत हो गया। एक पीवाईक्यू दिखाया सिर्फ मैंने जेबीटी का। चलो अच्छी बात है कि तुम लोगों के दस बड़ा दस आ जाए, इससे अच्छी बात क्या होगी। Identify the sentence in which the idiom has been used improperly. एक सेंटेंस फाइंड आउट करना है इसमें इडियम आप लोगों को लगता है गलत वे में जो है वो लिखा गया है, ठीक है। आ जाइए भाई, क्या है, आइडेंटिफाई करना है sentence in which the idiom has been used improperly. आप लोगों ने जहां पर इडियम आपको लगता है गलत वे में यूज किया गया है। After their victory this decided to paint the town red. एक इडियम ये है, फोर इडियम्स कंप्लीट होंगे। फिफ्थ वाला रिपीट कर दूं मैं, इसको करवा कर रिपीट करती हूँ ना, ओके, याद करवा देना। पेंट द टाउन रेड एक इडियम हो गया। While listening to the speaker she was busy reading between the lines, दूसरा इडियम हो गया। मीनिंग पूरे क्लियर करेंगे इस क्वेश्चन में आपको, ओके। सेशन को शेयर करना है वो आपके हाथ में है। She was so well rested that she decided to start burning the midnight oil for some extra energy. His risky investment strategy was like sailing close to the wind, always on the edge of success or failure. What do you mean by sailing close to the wind? Thank you, thank you. चलिए, Risky investment strategy was like sailing close to the wind. अच्छा ये बताओ मुझे, sailing close to the wind का मीनिंग क्या होता है, बताओ पहले। डेंजर होता है। देखो मेरी बात सुनो, पहला होता है पेंट द टाउन रेड, आप टाउन को एकदम रेड कर देते हैं, ठीक है। रेड हम कब करते हैं, हमारे में कोई होता है ना, हिंदुओं में कोई भी त्योहार होता है या कुछ भी खुशी होती है, हमने पटाखे चलाने शुरू कर देने, है ना, उसको, अ, पीला पीला कवर कर देना या फिर भगवा कलर कर देना, हिंदुओं में कह रही हूँ क्योंकि सब पता लगे कि सेलिब्रेशन है, इट्स काइंड ऑफ सेलिब्रेशन। तो जो अंग्रेज होते हैं ना, अपने टाउन को रेड कर देते हैं। क्यों रेड कर देते हैं? Just because they are celebrating something. तो जब भी एक्साइटिंग कुछ भी चीज हम लोग करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, paint the town red, it means celebration, excitement में खुशी मनाना, ठीक है, हैप्पीनेस आप लोग करते हैं, ठीक है, हैप्पीनेस के लिए या फिर आप लोग को हो सेलिब्रेशन के लिए आप लोग इसको यूज करते हैं। परफेक्ट है, सेलिब्रेशन के साथ यूज कर रहे थे, जाओ क्लास नहीं देखनी जाओ, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये रहता है क्लास नहीं भाई हो रहा है, छूटनी नहीं चाहिए कोई भी चीज और छूटना नहीं चाहिए कोई भी इडियम, ओके, तो ये वाला चीज नहीं आएगा। Paint the town red with a celebration मतलब क्या है, सही है। अगला question, while listening the speaker reading between the lines का मतलब होता है understand. What do you mean by reading between the lines? भाई आंसर देना शुरू करो कमेंट सेक्शन में, ऐसे नहीं चलेगा। एक्साइटमेंट बहुत बढ़िया। रीडिंग बिटवीन द लाइंस का मतलब होता है टू अंडरस्टैंड कंप्लीटली। क्या मतलब होता है, जल्दी से अंडरस्टैंड करना। अब, अब बात हो गई, she was so well rested that she decided to start the burning the midnight oil. Burning the midnight oil का मतलब क्या है students? Burning the midnight oil, आप लोगों को आंसर आना चाहिए, नीतू, स्वाति, जितने स्टूडेंट्स सुन रहे हैं। बर्निंग द मिडनाइट ऑयल क्या होता है? बहुत इजी है। बर्निंग द मिडनाइट ऑयल क्या है? बर्निंग द मिडनाइट ऑयल क्या होता है, क्या मीनिंग होता है उसका, कमेंट सेक्शन में बताओ। हार्ड वर्क करना, क्या करना? हार्ड वर्क करना, क्लियर है? हम्म। उसके बाद his risky investment strategy was like sailing close to the wind, मतलब एकदम डूबने के कगार पर, है ना। तो रिस्की है तो डूबने वाली बात तो है ही है, तो ये भी आपका फिट बैठ रहा है। स्पीकर की लिसन करना, किसी चीज को लिसन करना, उसको अंडरस्टैंड कर रहे हैं हम लोग, अमित कर रहे हैं ना, अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो भी सही है। रीडिंग बिटवीन द लाइंस, इसका भी मीनिंग क्लियर है आपका, ये भी सही है। सेलिब्रेशन है, पेंट द टाउन रेड होगा, बिल्कुल सही है, ये भी सही है आपका, सेलिब्रेशन है। अब यहाँ पर क्या है, सी ऑप्शन देखो, आंसर देने की कोशिश करो, राधे राधे अभिषेक जी, आंसर देने की कोशिश करो। She was so well rested, वो बहुत रेस्ट करता है, वेल सो रेस्ट ना, so well rested that she decide to start. उसने डिसाइड किया, क्या करने के लिए स्टार्ट किया, डिसाइड करना मतलब क्यों, क्या किया उसने, स्टार्ट किया burning the midnight oil. Burning the midnight oil का मतलब क्या होता है, हार्ड वर्क करना, है ना। तो कोई बंदा रेस्ट कर रहा है तो उसके लिए क्या प्रॉपर है ये, ये यहाँ पर अप्रोप्रिएट है, अप्रोप्रिएट है स्टूडेंट्स की नहीं है? नीतू जल्दी से बताओ, अप्रोप्रिएट है नहीं है ma'am? So C option will be the right one. Clear हो गया? तो आंसर क्या आएगा बेटा आपका, सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। ये उन बच्चों के लिए है जिन्होंने बाद में पीडीएफ लेना है। क्लियर कर लें, नेक्स्ट क्वेश्चन करें, ऐड आ जाती है, परेशान हो जाते हैं मेरे स्टूडेंट्स, है ना बेचारे। चलो Select the options that give the correct order of the given sentence. इसका मतलब ये है कि आपको रीअरेंजमेंट आएंगी। क्या आएगा आपको एग्जाम में? टॉपिक है रीअरेंजमेंट का कि नहीं है? हम्म, रीअरेंजमेंट वाला टॉपिक है एग्जाम में कि नहीं है स्टूडेंट्स? जल्दी से बताओ मेरे को। रीअरेंजमेंट वाला टॉपिक है एग्जाम में? ऐड आ गई थी, परेशान हो गए ना? चलो रीअरेंजमेंट वाला टॉपिक है, करना पड़ेगा आपको, चलो करो। Though not quickly enough, ये पहले आना ही नहीं है। And the clocks were striking 13. It was a bright cold day in April. Winton Smith, his chin nuzzled into his breast in an effort to escape the wild wind. Chin nuzzled, nuzzled word नहीं आ रहा होगा आपको। Slipped quickly through the glass doors of Victory Mansion to prevent a swirl of grifty dust from entering along with him. बात किसके बारे में हो रही है? मैं हमेशा आप लोगों को बता, अरे यार टीना का रह गया बच्चा, ये दिमाग में रखो, टीना का मेरे को आंसर देने दो। फिफ्थ फिफ्थ फिफ्थ, आजा बच्चा। ये देखो, they embarked on a thrilling adventure. Thrilling क्या होता है? एक्साइटिंग। टीना एक्साइटिंग होता है। थ्रिल क्या होता है? एक्साइटमेंट से भरपूर होना, थ्रिल्ड, हैप्पीनेस से भरपूर होना, एक्साइटमेंट से भरपूर होना। एडवेंचर अपने आप में एक्साइटेड होता है, तो दोनों वर्ड इकट्ठे नहीं आ सकते थे। सो दैट्स वाई ये जो डी ऑप्शन है ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, इसमें एरर है, ग्रामेटिकल इस क्वेश्चन में कोई एरर नहीं थी। आ जाएं अब दूसरे क्वेश्चन पर स्टूडेंट्स जो कर रहे थे, कोई डाउट तो नहीं है? चलो इसको करो, रीअरेंजमेंट करनी पड़ेगी बेटा, एक क्वेश्चन आपको ऐसा आएगा, कुछ नहीं है, बात किसके बारे में हो रही है पहले ये देखिए। अब आपको ये देखना है कि बात किसके बारे में हो रही है, बट यहाँ पर थर्ड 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 ऑप्शन जो है हर जगह लगा हुआ है बेटा। तो यहाँ पर सीधी बात है, it was a bright cold day in April. तो सेवंथ का आंसर क्या हो जाएगा? सेवंथ का आपका आंसर होगा ए ऑप्शन। कैसे? It was a bright cold day in April, समझने वाली बात है, and the clocks were striking 13। ठीक है, एक बज रहा था। आगे चलते हैं, फोर्थ वाला ऑप्शन लो, विंटन स्मिथ। उसके बाद क्या किया है? डिस्क्राइब किया है। किसको डिस्क्राइब किया है Swati? Very nice, thank you so much Swati बच्चे। किसको डिस्क्राइब किया है? विंटन स्मिथ के बारे में बताया है। इसकी चिन नजल्ड, नजल्ड क्या होता है पता है वर्ड? हम्म, ऐसे ऐसे करते हैं ना आप लोग, ऐसे ऐसे नाक रगड़ते हैं कहीं पर, मेरे को कोई भी खारिश होती है तो हम ऐसे ऐसे करते हैं ना इस कपड़े के साथ, कहीं पर भी किसी के साथ भी नाक आप रगड़ देते हैं, that is called nuzzled. Okay, to into his breast in effort to escape the wild wind. Wind आ जाए तो ऐसे ऐसे हम करते हैं ना, हम्म, अच्छा इरिटेशन सी होनी। स्लिप्ड, आगे फोर्थ ऑप्शन, उसके बाद आपका फिफ्थ आएगा, फिर फर्स्ट आएगा thou not quickly enough, and the six to prevent a swirl of. क्यों उसने नजल्ड किया था? प्रिवेंट करने के लिए, बचाने के लिए, swirl of grifty dust from entering along with him, उसमें जो डस्ट है वो एंटर ना कर पाए। So A option will be the right one. कितने बच्चों का ए ऑप्शन राइट है?
ऐसे तैयारी करोगे तो चलेगा क्या? मैंने तो सौ क्वेश्चन करवाने हैं आज, देख लेते हैं कितने सही करते हो। चलो अब आपको फिलअप्स आते हैं, आते हैं फिलअप्स के नहीं? गुदगुदी होना, गुदगुदी होना नहीं होता, मतलब इरिटेशन सी होती है, आप ऐसे ऐसे करते हो, बस रगड़ते हो अपने आप को, ठीक है। चलो चलिए नेक्स्ट क्या है, एट्थ क्वेश्चन। देखिए एट्थ क्वेश्चन क्या है आपका, आपका क्या ऑप्शन आता है, आपको आता है फिलअप्स आते हैं। एग्जाम में क्या आते हैं आपके, फिल इन द ब्लैंक्स और द फिलअप्स। क्लियर, यस और नो? सेशन को भाई बढ़ाना है आपने, वॉचिंग को कम नहीं करना, और आप लोग तो उसमें लगे पड़े हैं। चलिए कोई बात नहीं, गलत हो जाएगा टीना, इससे तो सही होगा। एनटीटी वाले बच्चे कौन कौन से हैं, हाथ खड़ा करो जल्दी से, ऐसे कर दो मुझे कमेंट सेक्शन में, हो जाए कवर, कवर होगा, इंग्लिश आती है सीडीएस में भी। चलो, the professor's lecture was so what, कैसा होगा प्रोफेसर का लेक्चर, कैसा होना चाहिए था, that it left the students in a state of dash reflection. भाई प्रोफेसर का लेक्चर कैसा होता है, मतलब अच्छा होता है, आपको बोरिंग होता है, तुम लोगों को लगता है, जो पढ़ने वाले होते हैं उनको तो अच्छा लगता है लेक्चर हमेशा, है ना। तो professor's lecture was so dash that it left the students in a state of dash reflection. Confusing था, अनबाइज्ड रिफ्लेक्शन होता है, इंगेजिंग था, प्रोफाउंड इंटरेस्ट रिफ्लेक्शन बना, स्टूडेंट्स ने इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया, इंटरेस्टिंग रिफ्लेक्शन मिला बच्चों को, सिंपल था, अनइम्पॉर्टेंट रिफ्लेक्शन मिला, बोरिंग था, स्कैटर्ड बिखरा हुआ। स्कैटर्ड क्या है, वर्ड का मतलब समझो। एट का क्या आएगा, मैंने करवाया था एक बार क्वेश्चन ये आप लोगों को आगे भी, ये मैंने आपको करवाए हुए हैं। जेबीटी वाले हैं बहुत बढ़िया, चलो जितने बच्चे जेबीटी वाले हैं बहुत बढ़िया, एनटीटी वाले जितने बच्चे हैं भाई पढ़ लो, एक क्लास में सारा कंप्लीट है, फिर तीन घंटे क्लास लेकर उसके बाद पढ़ना मत इंग्लिश को कल के लिए, ठीक है, तुम्हें कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। सिंपल एंड अनइम्पॉर्टेंट जो है इसका नहीं आएगा, इसका बी ऑप्शन आएगा। क्लियर एवरीवन? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो मैं नहीं बताने वाली क्वेश्चन, क्या मैं बताऊं? सत्यम वेरी नाइस। बाकी स्टूडेंट्स क्या मैं इसका आंसर बताऊं स्टूडेंट्स? ये तो आपको खुद आना चाहिए, कंजंक्शन फाइंड आउट करनी है। अच्छा एक और जो प्रॉब्लम रहती है इंग्लिश वाले बच्चों को, हमेशा हमेशा रीड नहीं करते। You will feel like a reasoning here, you feel like like you are solving maths here. No beta, first of all you have to read the question carefully. Till और अनटिल आप नहीं पढ़ते क्वेश्चंस को केयरफुली, देन आप लोग आंसर नहीं दे सकते। मेरे साथ बहुत होता है, मैं भागती थी जब मैं पेपर करती थी, भागने की कोशिश होती थी, लाइक मैंने सारा कर लेना जल्दी जल्दी, बहुत सारे क्वेश्चन गलत कर जाती थी, जस्ट बिकॉज क्यों? क्योंकि मैं पढ़ती नहीं थी सही तरह से। रीड करना हर एक क्वेश्चन को बहुत जरूरी है। क्या करना है? आइडेंटिफाई करना है conjunction in the given sentence, either we should stay home और we should go out, but I can't decide what's better for our plans. Conjunction find out करनी, कुछ नहीं करना। ये तो सबको आना चाहिए भाई, ये क्वेश्चन किसी का गलत नहीं होना चाहिए। इंग्लिश पढ़ने जा रहे हो, इंग्लिश अटेम्प्ट करोगे दस नंबर की, किसने क्वेश्चन नाइन्थ पर पहुंच चुकी हूँ। पहला आपका जेबीटी का प्रीवियस ईयर कंप्लीट होने वाला है, दस क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। मैं नाइन्थ पर पहुंच चुकी हूँ। जल्दी से जितने बच्चों को लग रहा है फर्स्ट ऑप्शन, ओके अमित, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बाकी बाकी लाइक करते जाना यार, शेयर भी कर दो सेशन। तुम लोगों ने पक्का कसम खाई हुई है, कम करने है हमने वॉचिंग, हमने बढ़ानी नहीं है। हम्म नविता गुल्लिया, हाँ डी लग रहा है। वन क्यों लग रहा है सभी को? सिर्फ डी से सिर्फ वन लग रहा है। तो बेटा कंजंक्शन कौन कौन सी होती है? आइदर होती है। कंजंक्शन कौन सी होती है? आइदर होती है। स्टूडेंट्स मैं कहती हूँ एक क्लास ऐसी लो जिसमें सारा कंप्लीट हो जाए तुम लोगों का। आइदर होती है, और होती है, और इसके अलावा आपकी बट होती है। तीन कंजंक्शंस हैं इसमें। तो ऑप्शन कौन सा है एक बार जल्दी से बताओ मुझे, कितने कंजंक्शन है? तीन कंजंक्शन है। Which is the option, which is the right option? तो right option is D option. A option वालों अंजू नहीं, डी ऑप्शन। ओके, ध्यान से पढ़ो, ध्यान से करो, तभी कहती है पढ़ो पढ़ो। चलो next question, they asked whether the concert had been cancelled. क्या करना है? डायरेक्ट स्पीच पता करनी है। देखो मैंने कहा जेबीटी का पीवाईक्यू है और जब ये पीवाईक्यू था उसमें रिपोर्टेड स्पीच थी, ठीक है। जब पीवाईक्यू था उसमें रिपोर्टेड स्पीच थी कि नहीं थी? थी, ठीक है। अब अपडेट सिलेबस आया है, उसमें रिपोर्टेड स्पीच नहीं दी। अपडेटेड सिलेबस में आपको रिपोर्टेड स्पीच नहीं दी, बट छोड़कर नहीं जानी। एनटीटी जेबीटी जितने बच्चे हैं रिपोर्टेड स्पीच क्वेश्चन नहीं छोड़ के जाना, एक नंबर का आपका क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो that's why जब ये पीवाईक्यू था भाई उसमें रिपोर्टेड स्पीच आपको गिवन थी, अब इसमें नहीं, मैं ये तो नहीं कहूंगी ना छोड़ दें, पीवाईक्यू पूरा करवाना है मैंने, दस क्वेश्चन ही है अभी। चलो दे चलिए, they asked whether the concert had been cancelled. अब बच्चा यहाँ पर देखो क्या करना है आपने, नहीं आता, नहीं आता होता, बहुत सारे स्टूडेंट्स को रिपोर्टेड स्पीच भी नहीं आती होती। भाई मैं क्या करूं, ये नहीं कह सकती मैं क्या करूं, मैं तो पढ़ाऊंगी आप लोगों को, मैं सिर्फ ट्रिक बताऊंगी अब आप लोगों को। रेडी हो ट्रिक सुनने के लिए? जल्दी से बताओ मुझे, हाँ या ना। रेडी हो? Are you ready? अब समझिए इस चीज को। They asked whether the concert had been cancelled. यहाँ पर आपको अगर ऐसा दिया गया है, हैड बीन कहाँ लगता है, पहले दिमाग में ये लेकर आओ, जहां हैज बीन होगा उसका ही रिवर्ट क्या होगा सत्यम, जहां पर हैज बीन होगा उसका रिवर्ट क्या होगा, हैड बीन होगा, उसका ही क्या हो जाएगा, हैड बीन आता है। तो हैज बीन, हैज बीन कहाँ है, यहां पर है। इफ क्या है, इफ का चेंज होकर वेदर आता है, जी नहीं मैम, ये तो क्या हो गया हमारा, ये तो हमारा क्या हो गया है, इनडायरेक्ट ऑलरेडी आपका ऐसे होता है, इफ के साथ होता है, तो ये वाला नहीं आएगा। ए ऑप्शन सबका गलत है, जिसने ए दिया है वो गलत है पूजा जी।
ये कौन है जी? जय माता दी। हाँ जी हाँ जी, बताइए बताइए बताइए, कोई क्वेश्चन है आपका, बताइए मुझे। स्वाति, तो कौन सा हो जाएगा? They asked has the concert has been, has the concert been cancelled, they asked the concert is cancelled, has been cancelled. सीधा नहीं आएगा, क्वेश्चन वाला आपका इंटेरोगेटिव है सेंटेंस, है ना। सो कहाँ पर आएगा आपका, कौन सा होगा? हैड बीन होगा। हैज बीन का क्या होता है? हैड बीन होता है। अब जल्दी से बताओ मुझे क्या आंसर आएगा आपका। एक ही आएगा बेटा, एक ऑप्शन मैंने गलत कर दिया है। इंट्रोगेटिव वाला सेंटेंस कौन सा है वो ढूंढना है, आराम से देखो। Has the concert been cancelled होगा या फिर क्या होगा, चुपचाप आपका ये आ जाएगा, ठीक है। Whether the concert had been cancelled, ये वाला नहीं आएगा, ठीक है। इंट्रोगेटिव है ना, इंट्रोगेटिव में आपका यही आएगा। चलो बी ऑप्शन आ जाइए। टू ड्राइव होम का मीनिंग बताओ। चलो ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन नहीं समझ आएगा तो आ जाएगा, लिख लेना कि क्या मीनिंग है। ऐसे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, बहुत बार रिपीट होते हैं। आपके दस क्वेश्चन हो गए हैं पिछले क्वेश्चंस को मिलाकर आपके, बेटा देखो ध्यान से अगर देखते हो तुम लोग, दस क्वेश्चन हो गए हैं तुम लोगों के पूरे पूरे ये दस क्वेश्चन मैंने करवा दिए, ठीक है। और दस में से तुम्हारे कितने सही हुए जल्दी से बताओ मुझे। टीना खैरा बहुत बढ़िया, किस पेपर की तैयारी कर रही हो? कितने सही हुए स्टूडेंट्स आप लोगों के, जल्दी से बताओ मुझे कमेंट कर कर, दस में से तुम्हारे कितने सही हुए हैं। चलो अगले दस लगाएं, अब दस दस क्वेश्चन लगाऊंगी, मतलब दस दस क्वेश्चन हम लोग अटेंड करेंगे, उसके बाद हम लोग जो है अपना अपना स्कोर देखते जाएंगे कि, कि आगे आगे हम लोग बढ़ रहे हैं कि नहीं। दस में से कितने सही हुए मेरे बच्चों को, जल्दी से बताओ मेरे स्टूडेंट्स कितने सही हुए हैं आपके, दस में से कितने सही हुए हैं, बस ये बताना है आपने। इलेवन वाला देखो क्वेश्चन क्या है आपका, मीनिंग फाइंड आउट करना है ड्राइव होम, ठीक है। During the presentation the speaker use several compelling examples. Several का मीनिंग क्या होता है बेटा? मैनी होता है। चलो मुझे बताओ मैनी के लिए और कौन सा वर्ड यूज करते हैं आप सभी? मैनी के लिए आप लोग कौन सा वर्ड यूज करते हैं? हम्म, और पीडीएफ के लिए आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वो मैं पिन करवा रही हूँ, उसको देख लेना, ठीक है। कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वो पिन हो जाएगा, इस पर आपको पीडीएफ मिलेगा, ठीक है। तो वो देख लो, और आपको टेस्ट सीरीज चाहिए वो भी बताऊंगी कैसे आप लोग बाय कर सकते हैं। इलेवन का what will be the right option, to drive home, find one's home, या फिर टू फाइंड वंस ओरिजिन, या फिर आपको एम्फसाइज अ पॉइंट। चलिए इलेवेंथ का क्या आंसर ले रहे हो भाई, सबका आना चाहिए। एम्फसाइज करना, पॉइंट को एम्फसाइज करना। अच्छा, इसके अलावा टू ड्राइव होम, ये भी ईडियम होता है। क्या होता है बेटा, ये भी क्या होता है, एक ईडियम होता है। ड्राइव होम का मीनिंग क्या हो जाता है? लॉट ऑफ नहीं बेटा, <laughs> देखो ध्यान से, फाइंड वंस होम नहीं होगा, ओरिजिन नहीं होता है, एम्फसाइज करते हैं, किसी पॉइंट के ऊपर जोर देते हैं, drive home the importance of, जोर दिया था इंपॉर्टेंस ऑफ इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन। क्या हो गया? ड्राइव होम। एक बार मैं फिर से आप लोगों को रिपीट करवाऊंगी सारे क्वेश्चन, सो that आपकी जो ईडियम्स हैं, वोकेबलरी है बेटा, वो आप लोगों की top to top, point to point हो, ठीक है। चलो रीऑर्डर करना है, कुछ नहीं करना, रीऑर्डर करना है, रीअरेंजमेंट है, बहुत ईजी है। अब ट्वेल्व वाला गलत नहीं करेंगे, इलेवन वाला बहुत सारे बच्चों का सही था, वेरी नाइस। अब ट्वेल्व वाला गलत नहीं करेंगे, सेशन शेयर कर देंगे इसके नाम पर, जल्दी से भाई सेशन शेयर करते जाओ, चलो जल्दी करो, जल्दी जल्दी आंसर दो। The school to library after went she, चलिए बताइए जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा। बड़े आराम से करेंगे, कोई वो जल्दी नहीं है कि ऐसा नहीं कहीं भागना है आप लोगों ने। शिखा जी क्या आंसर होगा, पढ़ो इसको ध्यान से। तुमको क्या है बच्चे, मतलब वॉचिंग करनी है ज़्यादा और तुम लोग कम करते जा रहे हो, ये सही है तुम लोगों का। C option, B option, A option क्या हो जाएगा? Navneet Kaur. After to school she went library the to the library after she went school she went to the library after the school after library she went to school. Library के बाद वो स्कूल जाती है, ऐसे होता है कि स्कूल के बाद लाइब्रेरी जाएगी। गोलगप्पे खाने कब जाते हो? जब आते हो तुम लोग स्कूल आ जाते हो तभी खाने शुरू कर देते हो, रास्ते में खाने शुरू कर देते हो। आठ बजे कौन तुम्हें गोलगप्पे खिलाता है भाई, बताओ? नहीं ना, स्कूल से जाने के बाद ही खाओगे, स्कूल से जाने के बाद ही आप लाइब्रेरी, लाइब्रेरी भी जाओगे ना, बताओ मुझे, है ना। सो क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा, she went to the library after school. अब कुछ लोग कह रहे हैं हाँ, अभी मैं पूछा ना, यहाँ पर कुछ लोग बैठे हुए थे, मैंने कहा गोलगप्पे कब खाते हो स्कूल आने से पहले, वो कहते हैं हाँ। बताओ ऐसा होता है बेटा कभी? चलो ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, ये मैंने बहुत बार रिपीट करवाया हुआ है, दोबारा से अब करवा रही हूँ। ये मैंने पीवाईक्यू में से उठाया था और that's why ये बार बार ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। John wanted to play soccer dash tennis. चलिए और बट एंड because क्या आएगा आपका? कंजंक्शन कौन सी फिल फिलअप करोगे आप लोग, फिल फिल करोगे, फिलअप्स आएंगे, एक नंबर का आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, डालना टॉपिक है उन्होंने कहीं से भी तोड़ मरोड़ कर डाल देंगे, ठीक है। हाँ हाँ डन डन, टॉपिक वाइज ही करवा दूंगी, कोई बात नहीं। अब जो क्लासेस आपकी मंडे में नहीं आऊंगी, ठीक है, मंडे में नहीं हूँ, ठीक है, प्रेजेंट ट्यूसडे में प्रेजेंट हूँ आपकी। ट्यूसडे से जो भी क्लास होगी आपकी एकदम टॉपिक वाइज होगी, फ्रेजल वर्ब में करवाने वाली हूँ तो उसमें आना है। फ्रेजल वर्ब्स जितनी हो जाएंगी मैं वो करवाऊंगी, ठीक है, क्लियर है एकदम। मैं आपको थियोरी देने वाली हूँ फ्रेजल वर्ब की, कि उठाना, पीडीएफ पकड़ना और बैठ कर रट्टे मारना घर पर। क्या हो जाएगा बेटा? और हो जाएगा। सॉसर एक अलग है, टेनिस अलग है, वेरी नाइस। सॉसर अलग है, टेनिस अलग है। सॉसर ये होता है, देख लो ये सॉसर होता है, ओके, ये सॉसर है। और टेनिस क्या होता है स्टूडेंट्स? टेनिस तो पता है हमें। अच्छा, टेनिस में सानिया मिर्जा फेमस है कि बैडमिंटन में सानिया मिर्जा फेमस है? लड़कियां जल्दी से बताओ, सानिया मिर्जा किसमें फेमस है, बैडमिंटन में है कि टेनिस में है? और फिर अगर वो बैडमिंटन में है तो टेनिस में कौन फेमस है अपने यहाँ पर इंडिया में, वो बताओ। हम लोगों के दिमाग चलते थोड़ा ना इसमें। और क्वेश्चन आ गया अगर जनरल में, जनरल नॉलेज का क्वेश्चन आ गया, वहां पर हम लोग देखेंगे कि हम लोग कभी टेनिस लगा देंगे, कहीं किसी ने कुछ लगाया होगा। कंफर्म करिए, ठीक है, कि टेनिस किसका खेल है और बैडमिंटन किसका खेल है। और यह और आएगा। अच्छा, और क्यों आएगा, और क्यों आएगा बेटा इसमें? और आपके इसलिए आएगा just because John has a choice कि प्ले करना है, सॉसर प्ले करे या टेनिस प्ले करे, दोनों में से एक चॉइस है उसके पास। Next question, Jane is afraid, very nice, tennis में, वेरी नाइस। किसी का बैडमिंटन तो नहीं आ रहा? बैडमिंटन में कौन है फेमस? बैडमिंटन में कौन फेमस? साइना नेहवाल सुना है आप लोगों ने नाम? वो बैडमिंटन में है। मैं बस पूछ रही हूँ आप लोगों से, दिमाग लगाओ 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 दिमाग। साइना नेहवाल किसमें फेमस हुई है? Very nice Shilpa, very nice. लड़कियां भाई ऐसी भी नहीं होती, ये प्रूव करो। वो जो रील्स आती है ना, ये फुलिश होती लड़कियां, वो सच में गलत है। चलो, जैन, जेन इज जेन, जेन मैं देख रही थी बेटा, बहुत ज़्यादा रील्स वायरल हो रही है ना आजकल इंस्टाग्राम पर, कि वो लड़कियों से पूछते हैं, कैलकुलेशन पूछ लेते हैं, कुछ पूछ लेते हैं, तो फिर कहते हैं आई ये क्या आंसर दे रही है ना। तो ये हम एग्जाम्पल बनना चाहिए हमें कि yes the girls are not foolish. Okay, चलिए जल्दी से आंसर दो मुझे। अफ्रेड के साथ क्या लगता है, हमेशा याद रखना, यहाँ पर आप लोगों को फिक्स प्रेपोजिशन के टॉपिक आपको करना पड़ेगा। क्या पढ़ना पड़ेगा? फिक्स प्रेपोजिशंस आप लोगों को थोड़ी सी याद होनी चाहिए। करना है कितने बच्चों को करना है भाई फिक्स प्रेपोजिशन, कितने बच्चों को करनी है? हाथ खड़ा करो जल्दी से, मुझे बताओ जल्दी से, जितने स्टूडेंट्स हैं इस क्लास में कि फिक्स प्रेपोजिशन वाला मैम ये करो। मैम ये भी हो सकता है दोनों प्ले करना चाहिए, एंड आता, एंड आता, बट यहाँ पर आपका एंड देखो, अगर ऑप्शन में एंड भी है, मान लो मान लो मान लो, तो अगर वो ये प्ले करना एक टाइम पर तो एक ही प्ले करेगा कि दोनों कर लेगा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, आंसर तो बहुत अच्छा है आपका। देखो एंड है, मैं नहीं कहती, बट वन टाइम पर तो एक ही चीज प्ले करते हो ना आप। आकांक्षा जी, ये किसने, किसने कहा था? अमित ने कहा था। अमित, एक समय में हम लोग क्या प्ले करते हैं? हम लोग बैडमिंटन प्ले कर लेंगे, ठीक है, मैं क्रिकेट तो नहीं साथ साथ में प्ले कर सकती, कर सकती हूँ। सो थोड़ा सा कॉमन सेंस वाला काम करना है, ठीक है। चलो अब फिक्स प्रेपोजिशन पढ़नी है ना, आ जाओ, ये क्वेश्चन आ जाना है बेटा, दैट्स वाई मैंने रखा था। अफ्रेड के साथ आपका ऑफ आएगा, ये क्लियर है, ये आंसर दिया आप सभी ने। नवनीत, शिखा, सत्यम, बहुत बढ़िया। देखो आप लोगों को जो कल से मैं क्लास दूंगी नेक्स्ट डे से, तो आपकी टॉपिक वाइज होगी। अफ्रेड डरना, अफ्रेड के साथ क्या आता है? ऑफ आता है। अफ्रेड के साथ बच्चा क्या आता है हमेशा याद रखना, ऑफ आता है। नेक्स्ट देखो, अलॉट के साथ क्या लगता है? Allot to. The budget, the budget was allotted to various department, दिया गया। अलॉट के साथ क्या होता है? अलॉट के साथ हमेशा टू लगाते हैं। क्या लगाते हैं स्टूडेंट्स? टू का यूज करते हैं। अलॉट विद नहीं होता, अलॉटेड टू होता है। येस और नो समझ ले, थोड़ा सा, थोड़ा सा फिक्स प्रेपोजिशन को समझे, फिर क्वेश्चन करें हम आगे। हाँ या ना, मुझे रिप्लाई मिल सकता है जी? न्यू ऑन यूट्यूब चैनल, ठीक है। पीडीएफ डाउनलोड का आप लोगों को क्या दिया गया है? टेलीग्राम पर लिंक दिया गया है। दोबारा से बता रही हूँ, टेलीग्राम पर आपको लिंक, टेलीग्राम का लिंक दे दिया है, यहाँ पर पिन किया है ऊपर, देखिए आप, फॉर पीडीएफ के लिए। उसको आप लोग टेलीग्राम में ज्वाइन हो, हो, हो जाइए। आफ्टर द क्लास मैं आप लोगों को ये पूरे का पूरा पीडीएफ मैं तुम लोगों को पकड़ा दूंगी और पढ़ लेना इसको, ठीक है। अलॉटेड टू होता है। Confined, the discussion was confined to. Confined का मतलब होता है रहस्य में रखी गई, कुछ चीजें छुपा कर रखी जाती है नवनीत स्वाति के बीच में, मेरे और आप में बीच में, तो कन्फाइंड विद नहीं होता, कन्फाइंड टू होता है। क्लियर है जितने बच्चे हैं, क्लियर है? कन्फाइंड टू होता है। कन्वर्टेड विद नहीं होता, कन्वर्टेड टू होता है। कन्वर्ट हो गई चीज, किसमें कन्वर्ट हुई है? The ice was converted to water, water के साथ कन्वर्ट हुई है ना, तो टू आएगा बेटा, शिफ्ट है, ठीक है। यहां तक बात क्लियर हुई। कन्वर्टेड इनटू होता है, कोप विद होता है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट विद होता है, कॉन्टैक्ट टू भी आता है बट कॉन्टैक्ट विद होता है मोस्टली। डिवोट विद नहीं होता, डिवोटेड टू। आप लोग किसके डिवोटी हैं? मैं शिव जी के डिवोटी हूँ, ठीक है, शिवा के डिवोटी हूँ मैं, कृष्णा जी की डिवोटी हूँ, तो डिवोटेड टू होते हैं आप लोग, किसी के डिवोटेड विद नहीं होता, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। तो जब पढ़ाने बैठो तो भागना शुरू कर देती हो तुम लोग, वही एक एक क्वेश्चन देते जाओ, आंसर देते जाओगे। कनेक्टेड टू होता है, ठीक है। चलो आ जाओ। डेफर के साथ क्या लगता है? डेफर के साथ आपका टू लगता है। मैम एसएस की भी तो एस टी के, ओके मैं कह देती हूँ आपको, ठीक है, डन डन डन। ये सारी चीजें आप लोगों की नोट डाउन। आज वैसे भी पेड बच्चों की हमने मीटिंग की है, वहां पर पेड वाले स्टूडेंट्स की, जो बैच वाले स्टूडेंट्स होते हैं उनकी मीटिंग की थी, तो वो सारे डाउट्स रखे हैं उन्होंने, और हम लोगों ने वही कहा है कि आपको क्लासेस फिर से प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है, जो आपके डाउट्स हैं उसके ऊपर। और टेस्ट सीरीज आप लोग, ओके, तो गाइस आप लोग देखो कमेंट सेक्शन अपना लिंक डला हुआ है टेस्ट सीरीज के लिए, जो बच्चे टेस्ट सीरीज जो करना चाहते हैं बाय, उसके लिए लिंक डला हुआ है, तो आप लोग लिंक पर आप लोग क्या करेंगे, क्लिक करेंगे तो आप लोग पहुंच जाएंगे टेस्ट सीरीज वाले सेक्शन में, आप लोग बाय कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज से जल्दी हो जाएगा, ठीक है। बोल दूंगी सर को, पक्की बात है। डिप्राइव्ड के साथ क्या होता है? ऑफ होता है। ये क्वेश्चन आता है बेटा, डिप्राइव ऑफ होता है, डेफर टू होता है, प्रेफर टू होता है, सीनियर टू होता है, जूनियर टू होता है, ठीक है। एल्डर टू होता है कि जूनियर टू होता है, बताओ? एल्डर देन, जूनियर देन, वर्ड क्या होती है याद रखो, डिस्पोज ऑफ होता है, डिस्पेंस विद होता है, डिलीवर टू होता है, डील इन होता है, <clears throat> डिसाइड अगेंस्ट होता है, डिफरेंट फ्रॉम होता है, डिफरेंट विद नहीं होता। डिफरेंट के साथ क्या लगता है, फ्रॉम लगता है। आई बात समझ में? फिक्स प्रेपोजिशन थोड़ा सा आइडिया आया? हाँ या ना में बताओ पहले मुझे, पीडीएफ दूंगी इसका मैं पक्का, ठीक है? हाँ या ना में तो आंसर तो दे सकते हो कि नहीं दे सकते तुम लोग? चलो डन, नेक्स्ट चलें पंद्रह क्वेश्चन पर। अब मैं प-, पानी पीऊंगी पर ट्वेंटी क्वेश्चन के बाद पीऊंगी, जस्ट बिकॉज आपको दस क्वेश्चन फिर से कंप्लीट करवाने हैं। जूनियर टू, वेरी नाइस, चलो आ जाओ, वेरी नाइस, चलो एल्डर देन होता है। Direct speech, John said I will be there tomorrow, easy है, बहुत इजी है बेटा। हु, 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 बताइए बताइए। हम्म, विल का क्या हो जाएगा बच्चा? विल का क्या हो जाता है? विल का चेंज होकर वुड हो जाएगा। वेरी नाइस। आई, आई भी चेंज होगा, आई देखेगा जॉन को टुमारो नेक्स्ट डे पर, बट टुमारो यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी। सीधा हम कहेंगे हमारे पास ना टाइम नहीं है, दस नंबर की इंग्लिश है और हमने पूरी अच्छे तरीके से करनी है। ए आंसर डन। अंजू जी बहुत बढ़िया। चलिए पैसिव वॉइस, चलो which of the following sentence is in the passive voice. इनमें से कौन सेंटेंस जो है आपको लगता है पैसिव वॉइस में है? इनमें से कौन सा सेंटेंस आपको लग रहा है पैसिव वॉइस में है? कंप्लीट हो जाएंगे क्वेश्चन के नहीं कंप्लीट होंगे तुम लोगों के आज? बताओ पहले मुझे। ऐसे चलोगे स्पीड में तो हो गए, ये नहीं करते क्लास को शेयर नहीं कर सकते बेचारे, क्या करें। <laughs> चलो कोई बात नहीं है, पढ़ो अपना, जितने बच्चे हैं स्टूडेंट्स पढ़ो अपना। अगला क्वेश्चन क्या है आपका? सिक्सटीन क्वेश्चन है, बताइए जल्दी से। What will be the right option of sixteenth question? Sixteen का सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या होगा? फिफ्टीन पर ही अड़े हैं, बहुत बढ़िया यार। ये आप लोगों की जो स्पीड है ना लेकर जाएगी तुम लोगों को सिलेक्शन की तरफ। वॉज बेक्ड बाय आ गया, सिंपल सा। ये क्वेश्चन एनटीटी वालों टिक कर देना आराम से, ऐसे ऐसे जाना चाहिए। सौ पोस्ट है एनटीटी में, बट कंपटीशन बहुत तगड़ा है, हमेशा याद रखना। चलो कॉन्शियस, कॉन्शियस, कॉन्शियस होता है जब हम लोग फोकस होते हैं किसी चीज पर। कॉन्शियस क्या होते हैं? फोकस। हम कहते हैं कॉन्शियस होना चाहिए, हमें अपने कामों पर कॉन्शियस होना चाहिए। आप खाना बनाने जाती हैं रसोई में, दिमाग कहाँ चल रहा होता है? मोबाइल, मोबाइल लिया होता है और कान पर लगाया होता है ऐसे कर, है ना। ये लड़कियों की बात कर रही हूँ, तो वो कॉन्शियस नहीं होती उस समय, फुली कॉन्शियस कहाँ होती है? कई बार बात कर रही होती है उसमें कॉन्शियस होती है। तो कॉन्शियस होना है, तो कॉन्शियस स्पेलिंग भी आनी चाहिए, फोकस्ड होना है। स्पेलिंग क्या सही है? Answer Suman, Swati, identify the correct spelling. And boys where are you? You are not interested.
मुझे लग रहा है, मुझे लग रहा है बेटा मेरे पास लेट से कमेंट क्यों जा रहे हैं, इनको तो टेक्निकल टीम को क्या ही कहें हम। चलो हम फोकस्ड नहीं होते ना काम करने में, हम फोकस्ड नहीं होते हैं। तो क्या आता है कॉन्शियस। तो क्या आंसर क्या है, स्पेलिंग जो होंगे इसके सही वाले, किसी ने लिया, किसी ने लिया ऑप्शन, निशा ने लिया सी ऑप्शन, नवनीत ने लिया सी ऑप्शन। एक बार जस्ट चेक करना कॉन्शियस की स्पेलिंग क्या है, सी ऑप्शन सही है? बिल्कुल गलत, कॉन्सेंशियस नहीं होता, किसने कहा कॉन्शियस होता है, ठीक है। थोड़ा सा लग रहा है बी और सी डी में सेम लग रहे हैं, आपको भी लग रहे हैं। चलो जो भी है डी और फिर बी, दोनों में से एक, दोनों सेम हो सकते हैं तो फिर दोनों सही है, ठीक है। डी ऑप्शन हो, कॉन्शियस होता है, याद रखना। और ऐसे वर्ड आते हैं। प्रिकेरियस वर्ड लिखो, कान पी नहीं मैम आज मेरे को समझ नहीं आई आपने क्या लिखा अमित, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रिकेरियस। प्रिकेरियस वर्ड दिया था अभी मैंने करवाया है, आप लोगों को रिपीट करवा दूं मैं वर्ड प्रिकेरियस, अभी वर्ड करवाया था, जिसने शुरुआत से क्लास देखी होगी उसको वर्ड आना चाहिए, मतलब क्या था प्रिकेरियस का। चलो, the two business partners had an amicable discussion and reached a natural mutually beneficial agreement regarding the division of their assets. ठीक है, क्या क्वेश्चन है आप लोगों का, द टू बिजनेस पार्टनर्स, ठीक है, उन्होंने क्या किया, had an amicable discussion and reached a mutually beneficial agreement regarding the division of their assets. चलो बताओ, टेंस, अग्रेसिव, कॉर्डियल, पुग्नेशियस। बच्चा क्या है, सिनोनिम फाइंड आउट करना है आपने एमिकेबल का। एमिकेबल का मतलब क्या होता है बच्चे, जल्दी से बताओ मुझे। The two business partners had an amicable, amicable क्या होती है स्टूडेंट्स, एमिकेबल कॉन्शियस था, कॉन्शियस था, मैं एक बार देख लूंगी, कॉन्शियस मुझे देखना पड़ेगा वो क्वेश्चन, मैं पीडीएफ देखती हूँ दोबारा से, ठीक है, डोंट वरी शिखा, इसको मैं लास्ट में कंप्लीट करवा जाऊंगी। आंसर बेटा मैंने चेक किए हुए हैं, ऐसी बात नहीं है, सारी चीजें मैं चेक कर कर ही आती हूँ यहाँ पर। एमिकेबल क्या होता है, एमिकेबल होता है फ्रेंडली। अब मैंने कह दिया फ्रेंडली, अब फ्रेंडली का राज्य क्या हो जाएगा सिनोनिम, फ्रेंडली का सिनोनिम क्या हुआ, कॉर्डियल होगा, पुग्नेशियस होगा, टेंस होगा, अग्रेसिव होगा, पुग्नेशियस होगा, क्या होगा स्टूडेंट्स, बहुत बढ़िया, कॉर्डियल, कॉर्डियल मतलब friendly, frank, very nice. Synonym आ जाएगा, कर लोगे। इसका सिनोनिम क्या था बच्चा इस क्वेश्चन का, सुमन कहाँ गए भाई, कहाँ गई टीना, इसका सिनोनिम क्या बताया था, प्र, प्रिक, हाँ प्रिकेरियस का डेंजरस, ठीक है, क्या बताया था आपको, डेंजरस। क्लियर आएगा जब कर लोगे तो आ जाएगा, कहीं ये तो नहीं होगा कि भूल जाएगा आपको। डेंजरस मैंने कहा था परा रहो, पीछे पीछे रहो पीछे, तो दैट इज देयर, ओके। अच्छा, जैसे कहते हैं ना स्टे अवे, उसको हरियाणवी में क्या कहते हैं, मुझे हरियाणवी पता नहीं है, सो हरियाणवी में क्या कहते हैं, impede, antonym of the word impede, impede का एंटोनियम बताओ जल्दी से मुझे, what is the word impede, impede का एंटोनियम, हम्म एक वर्ड और भी आएगा बच्चा, अभी एक वर्ड आएगा आपके लिए, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे जल्दी से जल्दी से इसका आंसर दो। अब हमें मैम पता हो तो तभी तो आंसर देंगे। इम्पीड का हम आंसर ही कैसे दें जिसका मतलब ही हमें नहीं पता। इम्पीड होता है जब हम लोग कहते हैं कोई चीज क्या होती है, कोई चीज हो जाती है डिले हो जाना, ठीक है, देरी हो जाए जिस चीज में, तो हम कहते हैं इम्पीड है वो। इसमें बड़ी पीड़ है, दूर हटो, थम जा भाई, टीना कहती थम जा भाई, कहते हैं थम जा। अच्छा अच्छा, delay, retard, facilitate, obstruct. Obstruct क्या होता है बेटा, मैं ये बताओ पहले, जितने स्टूडेंट्स हैं, ऑब्स्ट्रक्ट क्या होता है? हम्म, सत्यम, फैसिलिटेट कहना, फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी, यहां से रखना याद हमेशा, फैसिलिटेट। सिनोनियम नहीं बताना मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट, सिनोनियम नहीं बताना आप लोगों ने। <laughs> लेट हो जाए भाई, लेट हो जाए, अच्छा सिनोनियम नहीं बताना, एंटोनियम बताना था, उल्टा बेटा। तो ऑब्स्ट्रक्ट तो इसका क्या हो गया, बाधा आई ना, ये भी मेरा दिमाग देखो, बाधा हो जाना। और बाधा की इंग्लिश क्या बताई मैंने, जल्दी से बताओ मुझे। हिंडर होता है वर्ड, ऑब्स्ट्रक्ट होता है, डिले होता है, रिटार्ड होता है, रुक गया कोई, स्टॉपेज हो जाएगी, उसका उल्टा क्या होता है, फैसिलिटेट कर दिया, उस चीज को हमने फैसिलिटेट किया, उसको प्रोवाइड कर दिया। यस और नो, सेशन शेयर कर दो स्टूडेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं आप लोगों के लिए। यस और नो, डिले हो गया, रिटार्ड हो गया, फैसिलिटेट, फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी, उसको फैसिलिटेट कर दिया, आगे बढ़ गए। हिंडर वर्ड था, वेरी नाइस। ऑब्स्ट्रक्शन वर्ड होता है, ठीक है, बाधा आ जाती है। सेशन को शेयर करना आप लोगों के हाथ में है, नहीं करना चलो रहने दो, पढ़ो फिर। She had went to the store yesterday but she forget to buy bread, ठीक है। अच्छा, अब मुझे बिना बताए मुझे जल्दी से बता दो एरर कहाँ है, ये तो सबको आना चाहिए। ट्वेंटियथ क्वेश्चन पर आ गई हूं मैं। अब ये याद रखो जितने स्टूडेंट्स हैं कि तुम्हारे पिछले कितने क्वेश्चन सही हो गए हैं। ट्वेंटियथ क्वेश्चन पर हूं, दस किए थे, दस में लेवल पता चलता गया और दस के बाद अब आया है तो क्या लेवल है आप लोगों का, ये देखो। सेशन नहीं शेयर कर रहे ना ये बच्चे, बस इतने रखे तुमने आज। रीजनिंग पढ़ते हो, मैथ्स पढ़ते हो, उसमें बहुत जल्दी जल्दी आंसर देते हो, ये क्या हो गया इसको दस नंबर ऐसे करो ओवरलुक। और पंजाबी आती है ना, that's why तुम लोग जो बड़े आराम से बैठे हुए हो। एरर कहाँ पर है, क्योंकि इसका क्या तोड़ है, पंजाबी नहीं आ रही, बिल्कुल नहीं आ रही, एक वर्ड नहीं आता पंजाबी का, तोड़ इसका यही, हिंदी इंग्लिश में मार्क्स अपने पक्के करो, उसमें तो मार्क्स नहीं छोड़ सकते ना तुम, कि छोड़ सकते हो। बहुत बढ़िया। हैड वेंट, हैड के साथ third form of the verb लगती है, हैड गोन नहीं होता, सॉरी हैड गोन होता है, हैड वेंट नहीं होता। ए ऑप्शन आ गया, इजी क्वेश्चन था। अब ट्वेंटी तक आपका कंप्लीट हो गया। निशा जी कितने क्वेश्चन है, मैंने कहा हंड्रेड, हंड्रेड प्लस हैं क्वेश्चन, कंप्लीट हो जाएंगे। मुझे तो नहीं लग रहा इस, इस स्पीड से तो कंप्लीट नहीं होंगे बेटा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पैसिव वॉइस करना है। अब आराम से इसका आंसर दो, मैं थोड़ी देर के लिए पानी पीना चाहूंगी। अच्छा मैं बोल रहा है, चलो आंसर दो इसका, बहुत बढ़िया। वेंट नहीं आना, वेंट कित्थे आना है भाई नवनीत कौर, की हो गया? हैड गॉन आना है, मैं कहती तो पई हाँ, हैड वेंट नहीं आना, हैड गॉन हुंदा है, है ना? तो हैड के साथ थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब लगती है। Clear? And how many students are from Punjabi? Punjab से, मतलब how many students are from Punjab? Ma'am Punjabi समझ आती है बस, शिल्पा आती है पंजाबी समझ, लिखनी नहीं आती, पढ़नी नहीं आती, तो दैट्स वाई मैं कहती हूँ बाकी सब्जेक्ट्स में अपने अच्छे हो जाओ, परफेक्ट हो जाओ। <clears throat> वैसे मैं तो सोच रही हूँ एक क्लास दे दूँ तुम लोगों को। हाँ तो हैड गॉन होगा ना, हाँ दैट्स राइट। तो एरर, एरर फाइंड आउट करना था ना हमने। गो वेंट गॉन, नाइस। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन करें अब, चलो ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी वन, जल्दी से। How many students are from Punjab? Punjab से कौन कौन है भाई, जल्दी से बताओ मुझे, एक बार कमेंट सेक्शन में हाथ खड़ा कर दो मैम, वी आर फ्रॉम। चलते, he will never forget it, है ना? क्या क्वेश्चन आया? विल नेवर। तो सीधा सीधा एक चीज और बता देती हूँ गाइस, इसमें आपको कंफ्यूजन आ सकती है, वैसे ये आंसर बहुत सीधा है, जीके मैं करवा रही हूँ, मैं कह रही हूँ बच्चों को, ठीक है, यहाँ पर मैं स्टूडेंट्स को कह रही हूँ, सॉरी स्टूडेंट्स है, टीचर्स को कह रही हूँ कि भाई करवाओ, और मैंने पैनल की आज बात करनी है, अभी मैं मीटिंग करूँगी आफ्टर योर क्लास, ये सारा कुछ आपको कंडक्ट करवाया जाए सही तरीके से। It will never be forgotten by him, yes A option will be the right one. क्या हो जाएगा राइट? ए ऑप्शन राइट हुआ। कैसे राइट होगा ए ऑप्शन, जल्दी से बताओ क्यों? हमें पता है विल, विल भी हो जाएगा, but the thing is that बेटा जब भी ऐसे वर्ड आता है, नेवर आता है, तो विल के बाद आएगा। ओके, पंजाबी गाने समझ में आते हैं? ओके, सिद्धू मूसेवाला तो आ रहा होगा तुम्हें समझ में, है ना? चलो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इडियम, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट हो चुका है, इसका आंसर बड़े बच्चे आराम से दे सकते हैं। नवनीत कौर, क्या हो जाएगा इसका आंसर? हाँ जी, what will be the right option? हाँ क्वेश्चन क्या है आपका? To cast pearls before a swine, किसी स्वाइन के आगे, स्वाइन क्या होता है बेटा? सुअर। सुअर के आगे आप क्या रख दो? पर्ल्स रख दो, डायमंड रिंग रख दो, उसे क्या लगेगा? हाय, उसको डायमंड रिंग दे दो चाहे, सुअर को क्या करेगा? पिग क्या करेगा उसको? वो वही समझेगा। क्या थर्ड फॉर्म है, मुझे कौन समझ, मुझे समझ नहीं आ रहा मैंने क्या गलत करवाया है कोई क्वेश्चन। नवनीत, नवरीत है नाम उसका, है ना, नवरीत है। हाँ जी बताइए क्या हो जाएगा 22 का? टू स्पेंड रेकलेसली। रेकलेसली का वर्ड दूसरा क्या होता है बेटा? What do you mean by recklessly?
रेकलेसली का दूसरा वर्ड क्या होता है जल्दी से बताओ। ब्रदर, ट्विंस ब्रदर, अच्छा क्या होता है रेकलेसली का? केयरलेसली, ये वर्ड आना चाहिए आप लोगों को कहीं ना कहीं, आप लोगों को केयरलेसली, केयरलेस है ना, केयरलेस होना, carelessly. Lot of money on the un upkeep of domestic hogs, जी नहीं। वेस्ट ऑफ अ ट्रिफल, छोटी छोटी चीजों पर आप वेस्ट करो मनी, है ये सारी चीजें, या फिर वेस्टिंग देयर मनी होगा, या फिर offer a person thing which he can not appreciate, D option. अब किसी को लड़की दे दो भाई, ऐसी वाली लड़की दे दो जिसने उनके घराने में शादी करवा दो जिन्होंने बस मतलब लड़के को पता ही नहीं है। गो एंड गॉन। हाँ ये पीछे से क्लास देख कर आ रहे हो कुछ बच्चे, है ना, मैं कमेंट सेक्शन नहीं देखने वाली। अच्छा अब कई बार क्या होता है, what we are doing to cast pearls before a swine. दहेज लोभियों को, जिनको दहेज चाहिए होता है, डाउरी चाहिए होती है, उनको वो लड़कियां मिल जाएं जो पढ़ी लिखी हैं, ठीक है, लाख दो लाख तीन लाख की डिग्री अपनी लेकर आ रही हैं, उनको फिर भी दस लाख चाहिए शादी में। तो what we are doing, just we are casting the pearls before swine, ठीक है, याद रखना चीजें हमेशा। लड़कियों के कितने चीजें नहीं देखी जाती, जस्ट ये देखा कितना पैसा लेकर आई है। We should give a wide berth to bad characters. Give a wide berth, क्या मीनिंग है बेटा इसका? गिव अ वाइड बर्थ, इसका मीनिंग क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर ऐसे लोग आते हैं, तुम्हारे इन लॉज ऐसे हैं, इन लॉज चलो हो ही गए फिर तो क्या ही है, क्या ही कर सकते हैं हम। अगर हमारे ऐसे लोग कांटेक्ट में हैं या ऐसे लोग अगर प्रपोजल आता है शादी के लिए, हमें उनको वाइड बर्थ देना चाहिए। गिव अ वाइड बर्थ का मतलब क्या था? बड़ा बर्थ का मतलब क्या है? निशा कुमारी, वीरेंद्र, बेटा वाइड बर्थ, वाइड का मतलब होता है खुला, वाइड मतलब चौड़ा है ना, खुला। तो क्या हो जाएगा? कीप अवे फ्रॉम, दूर रखो उनको, ठीक है। गिव अ वाइड बर्थ कहते हैं स्टे अवे, स्टे अवे होता है ना, एक हाथ की दूरी, दूर रहो भाई जो भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़े आराम से। A sentence has been given in direct speech, out of the four alternatives select the one which best expresses the same sentence in indirect speech. चलिए भाई चलिए आराम से, इसको दिया गया है, उन्होंने कहा है आंसर देना है, डायरेक्ट स्पीच दी गई है, इनडायरेक्ट देना है आंसर आपने, ठीक है। सेशन शेयर नहीं करना, ये तो आप लोगों की बहुत बड़ी क्वालिटी है, पता नहीं क्यों। चलिए इनडायरेक्ट करो। Let me go home now, Mohan ने मुझे कहा let me go home now, मुझे अब जाने दो भाई, अपने फ्रेंड को कहा, ठीक है। रिक्वेस्टेड आएगा, टोल्ड आएगा, टोल्ड नहीं आएगा, लेट लगा हुआ है तो इंपेरेटिव में जाएगा, <clears throat> तो रिक्वेस्टेड आएगा। वेरी नाइस, रिक्वेस्टेड तीन जगह है, हमने आराम से पिक करना है। रिक्वेस्टेड ट्वेंटी फोर्थ का रिक्वेस्टेड क्या किया, let me go home now. अच्छा नाउ किसमें चेंज होता है मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स बताएंगे, नाउ किसमें चेंज होता है, नाउ किसमें चेंज होता है, जल्दी से बता बताना। बस सिक्सटी के ऊपर क्लास नहीं करनी, फिफ्टी के ऊपर क्लास नहीं करनी हमने। चलो सेशन शेयर कर दिया, बहुत बढ़िया।
Answer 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 answer. बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। नहीं आ रहा, समझते हैं, चलो। Let me go home now. Now किसमें चेंज होता है? Then में। नीचे आकर जब डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट करते हैं, now will be change into then, then में चेंज होता है। Requested his friend let me go home then, okay, यहां पर भी then है, यहां पर नहीं है, यहां से खराब किया। Requested his friend let him go, बेटा लेट का लेट नहीं रहेगा, लेट का लेट नहीं रहेगा, चेंज होगा। Requested his friend that the हाँ, that he might him might be allowed to go home then, that he might be, yes, B option आएगा आपका, ए ऑप्शन नहीं आएगा। लेट का लेट नहीं रहता बेटा। आ जाओ, ये तो मेरा फेवरेट है, क्यों लिख दूं इसमें थोड़ा सा, हाँ ये मेरा फेवरेट है रीअरेंजमेंट। क्यों? क्योंकि ये आना है, ये टॉपिक आपको आना है। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट हम एक दिन एक टाइम के लिए कहेंगे नहीं आना, बट ये वाला टॉपिक आना है। चलो जल्दी से जल्दी से इसका आंसर दो। बहुत बढ़िया। <clears throat> थक तो नहीं गए? मैंने सौ क्वेश्चन की जर्नी रखी है, ट्वेंटी फाइव ही हुए हैं, हो जाएंगे? What do you think कि हो जाएंगे? सौ से ऊपर क्वेश्चन है, हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे मुझे बताना जरा, नहीं तो मैं नहीं करवाने वाली, सौ तो पूरे नहीं करवाऊंगी, फिर इस हिसाब से मैं करवा कर जाऊंगी। वैसे मुझे पता है ना कितना टाइम लगा है क्लास बनवाने के लिए आपकी। ओके, the question is, देखो तुम जा रहे हो महक, एक ना दिमाग में ना बात फिक्स कर लो। मैं एक बात आप लोगों को बता देती हूँ, ये फ्री वाली एडवाइस है, ऐसे देते नहीं है ये, ये याद रखो। जो ये क्वेश्चंस होते हैं, वोकैबुलरी होती है। अब मैं आपको ये भी कह दूंगी, ये क्लास आपकी एसएससी एमटीएस के लिए भी बेनिफिशियल है, जीडी के लिए बेनिफिशियल है। सीजीएल थोड़ा सा थोड़ा टफ होता है तो उसके लिए नहीं होगी, या फिर भी आपको एक आधा क्वेश्चन हो जाएगा, है ना। यही मैं आप लोगों को समझाना चाह रही हूँ बेटा कि हर एक क्वेश्चन आप लोगों को, हम्म, पंजाबी में भी कॉम्प्रिहेंशन भी आता है, बिल्कुल आता है, पंजाबी में आएगा, होती है, तो आप लोग बिल्कुल लेकर चलो कि इंग्लिश कहीं से भी आ सकती है, ठीक है। सो, अब आराम से करो। द क्या कहा गया, the hour glass is two triangle in size which are equal. The hour glass is क्या है, आवर ग्लास क्या है, क्या होगा, मेड ऑफ होगा, ठीक है। Hour glass is made of नहीं, या फिर क्या होगा, the hour glass is two triangles, ठीक है। उसके बाद आएगा आपका पी आएगा पहले, ठीक है, क्या आएगा आपका पी पहले आएगा, ध्यान से देखो। पी के बाद आपका क्या आएगा, आर आएगा। क्यों आएगा, the hour glass is two triangles, two triangles हैं, वो क्या हुए हैं, मेड ऑफ हुए हैं, किससे हुए हैं, made of of, made of आपका फिर आएगा एस, नहीं, हाँ हाँ, the hour glass is two triangles which are equal, हाँ हाँ हाँ, थोड़ा सा गलत, थोड़ा सा ये गलत लग रहा है। क्या आंसर है बेटा 25 का? मैं जरा देखना चाहती हूँ 25 का फोर्थ ऑप्शन। कैसे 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 बनाओ जरा, पी आर क्यू एस। हाँ ये आएगा आपका ए ऑप्शन। बनाना चाहिए सेंटेंस को, लिखना बड़े आराम से लिखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करें, जल्दी से करें। ये वाला लिखते हैं, चलो लिख कर देखते हैं। द आवर ग्लास इज, ऐसे लिख लेना दिमाग में, और क्वेश्चन पेपर पर लिख सकते हो, आपके पास ऑफलाइन पेपर होगा तो क्वेश्चन पेपर पर आपके ऑप्शन है, ऑप्शन है। The hourglass is made of आएगा of two triangles, uh, two, uh, made of, of, made of two triangles which are very nice equal in size। यही है, देखो यही बनेगा, देखो भाई देखो, सो पी आर क्यू एस बनेगा इस हिसाब से। चलो हाँ जी हाँ जी हाँ, डी बी ऑप्शन। चलो एक बार मैं दोबारा से दिखेंगे। A great statement is acquitted, acquitted by love of his country. चलिए बताइए इसमें क्या होगा। अंडरलाइन पार्ट में आपको नियरेस्ट ऑप्शन फाइंड आउट करना है। नियरेस्ट का मतलब क्या है? सिनोनियम फाइंड आउट करना है बेटा। क्या फाइंड आउट करना है? सिनोनियम्स फाइंड आउट करने हैं। चलो बेटा, two triangles which are equal in size. Mahak Thakur, Mahak Thakur वो सही था। The hour, hourglass made of of two triangles, ठीक है। कब है एग्जाम तुम्हारा स्वाति? जल्दी बताओ। दो, दो बन रहे हैं, अब इसको मैं देखती हूँ, रुक जाओ। A great statement is acquitted by love of his country. Acquitted, compelled होता है, इंड्यूस्ड होता है, इम्पेल्ड होता है, परसुएडेड होता है। देखो एक्विटेटेड का मतलब क्या होता है? एक्विटेटेड होता है इंस्पायर्ड। देखो पिन हुआ हुआ है कमेंट सेक्शन में, पुष्पा जी पिन हुआ है, लिंक पिन कर दिया है टेलीग्राम का, वहां पर ले लेना आप पीडीएफ, ठीक है। हाँ जी, compelled, induced, impelled, persuaded. Persuaded, persuaded आएगा, इंपेल्ड आएगा, इंड्यूस्ड आएगा, कंपेल्ड आएगा। एक्विटेटेड का मतलब होता है इंस्पायर्ड। जो ग्रेट स्टेटमेंट होता है, जो ग्रेट स्टेटमेंट होगा, स्टेट्समैन होगा, वो इंस्पायर होगा by love of his country, country के लव से इंस्पायर होगा। पूजा, महक, शिल्पा, पुष्पा, सेशन शेयर करते जाओ, लाइक करते जाओ, और पसंद आता है तो आंसर देते जाओ। सिनोनियम क्या होगा? Anju don't worry, don't worry, इसको लास्ट में कंप्लीट करके जाऊंगी। ये वाला क्वेश्चन मैं पक्का पक्का आपका करवाऊंगी, ठीक है। मेड ऑफ टू ट्रायंगल्स या फिर उसका ऊपर वाला made of two triangles is है क्वेश्चन में देखना पड़ेगा ना, इसको मैं देखती हूँ। और ये इंपॉर्टेंट बहुत है, मैं बता रही हूँ आपको, एक क्वेश्चन मैंने बार बार देखा है ये आता हुआ। चलो चलो अब जल्दी से बताओ। A great statesman is equated, acquitted, हाँ एक्टिवेटेड। अच्छा आप लोगों को एक और बात बताती हूँ मैं स्टूडेंट्स, ये समझ के चलिए एनटीटी का पेपर है कल, chandigarh ntt का पेपर है हंड्रेड पोस्ट वाला, ठीक है, ये कर लेना। ये एकदम तुम्हारे दस के दस क्वेश्चन इसमें से आने चाहिए तुम्हें। क्यों आने चाहिए भाई? बिल्कुल नहीं छोड़ सकते तुम। उसका पैटर्न देखोगे ना, उसका लेवल देखोगे, अपना लेवल तुम्हारा सेट हो जाएगा। एनटीटी थोड़ा छोटा लेवल होगा, उससे ऊपर वाला लेवल तुम्हें आएगा पेपर में। तो कल वाला पेपर, अगर मैं, अगर आपका इवेंट लगता है, कल मैं आती हूँ संडे को, संडे भी खराब करना पड़ेगा, चलो संडे को अगर मैं आऊंगी आपको मैं सॉल्व करवा कर जाऊंगी सारे क्वेश्चंस, बट स्टिल गाइज वो वीडियो जरूर देखना आप लोगों ने, ठीक है। कल एक बार ऑनलाइन हो जाना अपने लिए। आंसर दो जल्दी से, क्या जाएगा? इंस्पायर, इंस्पायर्ड का मतलब होता है प्रभाव, इसमें परसुएडेड, परसुएड होता है किस पे प्रभाव डालना। आपके फ्रेंड्स आपको परसुएड करते हैं, कहते हैं इंड्यूस नहीं होगा, no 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 Neetu, no no no, persuade होगा। आपके फ्रेंड्स आपको क्या करते हैं? परसुएड करते हैं। कैसे परसुएड करते हैं? प्रभाव डालते हैं भाई, बहकाते हैं ना आपको, इंस्पायर करते हैं। तुम भी पार्टी पर चलोगी, चलो हाँ आज हम इस रेस्टोरेंट में चलते हैं, खाना खा कर आते हैं, है ना, पैसे फूक कर आते हैं। क्या पी कर आएंगी वहां पर? कोल्ड कॉफी पी कर आती हैं, सैंडविच खा कर आती हैं, और घर पर नहीं तुमसे सैंडविच बनते। <laughs> कोल्ड कॉफी तो आजकल घर पर ही बन जाती है, क्यों नहीं बनाते भाई? चलो, Several of our players were injured, so our loss, our losing the match was almost dash. बहुत सारे हमारे जो प्लेयर्स हैं वो क्या हो गए हैं? इंजर्ड हो गए हैं, ठीक है, हो गए थे। सो हमारा जो लूज करना है, मैच को हारना है, वो ऑलमोस्ट क्या है? नेसेसरी है, इनडिस्पेंसिबल है, इनएविटेबल है, इनएक्सक्यूजेबल है। इनडिस्पेंसिबल का मीनिंग बताओ मुझे जल्दी से। इनएविटेबल होता है अमिट, ये होना ही होना है, ठीक है, ये होना ही होना है। जैसे कि आरसीबी, जो मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं इंटरेस्टेड हैं आईपीएल में, तो आरसीबी जीतने वाली नहीं है, बहुत सारे टाइम से नहीं जीती हुई, तो मे भी नहीं जीते इस बार फिर से, तो that is in, क्या हो जाएगा, that thing is inevitable, ये घटित होना ही है, अमिट है, ये होना ही होना है, इसको मिटाया नहीं जा सकता कि आरसीबी जीत जाएगी, <laughs> ये नहीं हो सकता। तो क्या आ जाएगा? इंडिस्पेंसिबल का मीनिंग क्या होता है? मैंने आंसर तुमसे ये पूछा है कि डिस्पेंसिबल का मीनिंग क्या होता है। इनडिस्पेंसिबल आया है वर्ड, इनडिस्पेंसिबल का मीनिंग क्या होता है? कंफ्यूज हो गए हो, बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हुए हैं, कंफ्यूज करने के लिए। इनएविटेबल है, देखो इतने सारे प्लेयर्स जब इंजर्ड हो जाएंगे तो मैच तुम्हारा जीतना ऑलमोस्ट क्या है, इनएविटेबल, अब मिट नहीं सकता, ये हुआ है पक्का। और मम्मी कहती है तेरा बेड़ा गर्क होगा ही होगा, लगी रहा फोन में, लगी रहा तो फोन में, इनएविटेबल है। वीमेन आईपीएल में आरसीबी जीती है, अरे मेंस आईपीएल की बात कर रही हूँ बेटा। हाँ हाँ, अनअवॉइडेबल हो, वेरी नाइस, बिल्कुल सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चलो, preamble, statue, prologue, novel, movement, sympathy, sketch, drawing. थोड़ा सा आपको क्या आया है, ये जो क्वेश्चन है आपका, ये आपको कहीं ना कहीं बेटा कैसा आया है, ये क्वेश्चन आपको आ गया है। ये मेरे कॉल किसकी आई है, चलिए प्रियम्बल जो है स्टैचूज, प्रियम्बल क्या होता है? स्टैचू किस पर होता है? स्टैचू होता है प्रियम्बल पर, नीचे वाली चीज होती है उसको प्रियम्बल कहते हैं, ठीक है। तो प्रियम्बल पर स्टैचू होता है। प्रोलॉग क्या होता है? नॉवल के ऊपर क्या होगा? नॉवल के ऊपर गाइस क्या होता है? नॉवल के ऊपर क्या होता है? जल्दी से बताइए, नॉवल के ऊपर क्या होता है? नॉवल, नो, नॉवल के ऊपर क्या, नॉवल के साथ क्या होता है? एपिलॉग, प्रोलॉग होता है। तो 28 का क्या आ जाएगा आपका? ए आ जाएगा, ठीक है। 28 का क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा ऑप्शन। डन। आ गई ना वापस, तुम लोगों ने इतना बुलाया मैं आ गई। मूवमेंट सिंपैथी ये सारा कुछ नहीं है, रीजनिंग टाइप है, कर लेना, ठीक है। अगर कभी आ गया दिमाग लगा लेना। चलो अब तो ये वर्ड सारे तुम्हारे हाथों में ही है। किसका मीनिंग बताएं? अच्छा thank you so much Bhumika ji, मैं बहुत मिस करती हूँ जब मैं, मैं सच में बताऊँ ऑनलाइन क्लासेस या फिर टीचर होना अपने आप में ही एक चीज़ है जो हम बहुत मिस करते हैं हमेशा, अगर हम छोड़ दें थोड़ी देर के लिए। चलिए इसका आंसर में identify the wrongly spelled word. बेटा स्पेलिंग इसके रॉन्ग होते हैं वो बताना आपने, ठीक है, रॉन्गली स्पेल्ट वर्ड बताना है। चलो बेटा बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार आंसर देते जाओ। एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ चलो रॉन्गली स्पेल्ट वर्ड। अच्छा मेरी बात सुनो, अ, एक वर्ड था यहाँ पर, हो गया नहीं, अच्छा एक, अ, पिछले वाला क्वेश्चन का वर्ड का, अच्छा आ, ये रहा तुम्हारा कौन सा वर्ड था बेटा? अच्छा यही है जो आपका वाइटल होता है, सॉरी डिस्पेंसिबल क्या होता है? इनडिस्पेंसिबल, एक सेकंड, एक क्या हुआ guys, two minutes, just two minute wait करें आप लोग, टू मिनट्स के लिए वेट करें। अच्छा ओके, देखिए बेटा डिस्पेंसिबल इनडिस्पेंसिबल पता क्या होता है? देखो यहाँ पर लगा हुआ है वर्ड इनडिस्पेंसिबल, यही है ना, एकदम इंपॉर्टेंट। इसके वर्ड क्या होता है? वाइटल। एक वर्ड आता है ई से, एसेंशियल होता है वर्ड। कर लेती हूँ, कर देती हूँ, कर देती हूँ, कर देती हूँ, तुम लोगों को कर देती हूँ, वो भी कर देती हूँ, ठीक है। ऐड आ गई है, मेरे बच्चे स्टूडेंट्स भागना शुरू करेंगे। इंपॉर्टेंट, वाइटल, एसेंशियल, तीन वर्ड्स ले लेना इंडिस्पेंसिबल के, ले लोगे? अ, किसने भाई, किसको डाउट था? स्किप करो ऐड को जल्दी से। हाँ किसको डाउट था इस चीज में? हो गया वो कवर। अच्छा चलो अब क्या हो जाएगा, प्रियम्बल स्टैचू होता है, प्रोलॉग नॉवल होता है। नॉवल के साथ प्रोलॉग क्यों वर्ड लगा है? बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगेगा कि नॉवल के साथ प्रोलॉग क्यों लगा मैम, है ना, क्यों लगा? नॉवल में दो चीजें होती हैं, जब नॉवल होता है, वैसे तो ये प्रोलॉग एपिलॉग होता है, एक वर्ड होता है प्रोलॉग, एक वर्ड होता है एपिलॉग, ओके। जब भी आपका लिटरेचर का कोई भी पार्ट हो, कई बार ड्रामा भी होता है, नॉवेल्स होते हैं, तो उसमें आता है आप लोगों का हाँ हटाया जा सके। प्रोलॉग नॉवल एक्सप्लेन कर दें। हाँ कर रही हूँ, कर रही हूँ, वेट वेट वेट। प्रोलॉग होता है पहले, एपिलॉग होता है बाद में, ठीक है। ये नॉवल है, नॉवल को स्टार्ट होने से पहले कुछ इंट्रोडक्शन दी जाती है, प्रोलॉग दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जब मर्चेंट ऑफ वेनिस स्टार्ट होता है तो मर्चेंट ऑफ वेनिस स्टार्ट होता है यहाँ कोई, जैसे शेक्सपियर के मोस्ट ऑफ द ड्रामाज जो स्टार्ट होते हैं, जब भी वो स्टार्ट होंगे तो there will be a prologue, introduction होती है, सोलिलोक्वी होती है। सोलिलोक्वी क्या होता है? सोलिलोक्वी होती है जब लास्ट में, सॉरी, uh, कोई भी करेक्टर स्टेज पर आकर अपने से बात करता है तो वो सोलिलोक्वी होती है, ऊंचा ऊंचा बोलता है, अपने साथ बात कर रहा है, अपने आप से बात कर रहा है, दैट इज कॉल्ड सोलिलोक्वी। तो प्रोलॉग होती है kind of introduction about the novel. Epilogue होता है उसके बाद में क्या निचोड़ रहा, कुछ कोई कमेंट्स हो तो that is called epilogue novel के बाद, ठीक है। क्लियर है? करें अब नेक्स्ट करें क्वेश्चन। हाँ इसमें था अकोमोडेशन, ओमनीप्रेजेंट, ट्रिनिकल, कंटेम्पोरेनियस। हाँ बताइए अकोमोडेशन क्या होता है, जल्दी से बताओ मुझे। हाँ बेटा अकोमोडेशन क्या होता है? रहना, अकोमोडेशन प्रोवाइड की गई उसे, रहना प्रोवाइड किया गया। हाँ यस। आगे चलते हैं। ओमनी प्रेजेंट क्या होता है? हर जगह प्रेजेंट हो। And the God is omnipresent. The things which is present everywhere, the things which are present everywhere, those things are called omnipresent. The thing, अब ये याद रखना, ये आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछा जाता है, which is present everywhere, which is present, ठीक है, कहाँ पर? एवरीवेयर, हर जगह प्रेजेंट होना, दैट इज कॉल्ड omnipresent. Tyrannical क्या होता है? ट्रेनिकल होता है अत्याचारी। ओके, तो क्या वर्ड है आपका जो लग रहा है आपको स्पेलिंग सही नहीं है? 29 में से किसके स्पेलिंग आपका सही नहीं है? 29 नंबर कंटेम्पोरेनियस, ठीक है। अब आपके देखिए, आपके कंटेम्पोरेनियस कौन है? मोदी जी आपके कंटेम्पोरेनियस हैं, कंटेम्प्रेरी हैं, जो आपके समकालीन चल रहे हैं। ओके, क्लियर है, जो आपके समकाल में चल रहे हैं, जो समकालीन है। अच्छा सेशन नहीं शेयर करना, आपके साथ साथ चल रहे हैं, दैट इज कॉल्ड कंटेम्पोरेनियस, ठीक है। यस और नो क्लियर है कि नहीं क्लियर? नहीं क्लियर तो कंटेम्पोरेनियस हो गए। चलो कंटेम्पोरेनियस हो गए, contemporary word. Ravi agreed with all my conditions, इसका ना आंसर दो जल्दी से मुझे, एरर एरर फाइंड आउट करो जल्दी से। हाँ कंटेम्प्रेरी वर्ड होता है। डी ऑप्शन बताइए जल्दी से, अब क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन कह रही हूँ, यार आंसर दो मुझे। <laughs> थर्टी का क्या हो जाएगा?
हम्म, आवाज होते रहना, ठीक है, अकोमोडेशन प्रोवाइड करना, ठीक है जी, लिख दे रही हूँ। रूट वर्ड होते हैं जहाँ से वर्ड शुरू होता है, ठीक है। मैं, मैं नहीं याद करती कभी भी रूट वर्ड से, मैं वो फॉलो नहीं करती, ठीक है, याद रखना। अच्छा, एग्रीड विद नहीं होता, अभी मैंने फिक्स प्रेपोजिशंस वाली बात की थी ना आपसे, है ना, तो एग्रीड विद नहीं होता, एग्रीड टू होता है। I am agree with you, Ravi is agree with me, ठीक है, और Satyam is agree with me. Thank you Bhumika इतना प्यार देने के लिए बेटा। सत्यम या फिर सत्यम एग्रीड विद मी सही है। हम्म, आगे मैंने कहा Satyam agreed with my situation. तुम लोग भागो कि क्लास नहीं लेनी, बोरिंग हो गया हमारे लिए, जाओ तुम लोग देखो क्या कर जाओ ऐसी चीजें, तुम्हें ना ऐसे टॉपिक्स आ जाएं क्लास में तो बताना मुझे पेपर में। पहला दूसरा क्या सही होगा? एग्रीड के साथ हमेशा क्या लगना है, देखो जब कंडीशंस होती हैं, सिचुएशंस होती हैं, तो when we use to, what we will use, हम लोग टू यूज करेंगे। किसी पर्सन के साथ आप एग्री होते हो, आप मेरे साथ एग्री हो सकते हो, मैं आपके साथ डिसएग्री हो सकती हूँ, आप मेरे साथ एग्री हो जाओ बट मैं डिसएग्री हो जाऊँ, जैसे भी है, तो हम लोग विद लगा देंगे, पर्सन के साथ विद लगाएंगे, सिचुएशन के साथ हम लोग टू लगाते हैं, व्यूज के साथ हम लोग टू लगाएंगे, ठीक है। एग्री टू आएगा। यहाँ पर क्या गलत है, पहले वाला गलत है, दूसरे वाला गलत है, बी ऑप्शन गलत है यहाँ पर, ठीक है, टू आएगा यहाँ पर। ये क्लियर हो गया थर्टी वाला क्वेश्चन। अच्छा ये बताओ मुझे, एग्रीड टू एग्रीड विद, पहले दोनों में से कौन सा सेंटेंस सही है, कौन सा सेंटेंस गलत है बेटा? पहला सेंटेंस गलत है, सेकंड सेंटेंस गलत है। तीन घंटे हैं लगातार, कितने घंटे हो गए अभी? अरे मम्मी कितने घंटे हो गए बेटा? मैंने सौ क्वेश्चन करवाने हैं, तीन घंटे का नहीं पता, मैंने सौ से ज्यादा क्वेश्चन करवाने हैं, बहुत ज्यादा आए हैं क्वेश्चन, अभी थर्टी हुए हैं, हो जाएंगे पूरे, मुझे लगता नहीं है। चलो बढ़ते हैं अब, एग्रीड टू होता है। Satyam agreed with me, that is the right one. Satyam मेरे साथ एग्री है, सत्यम मेरे साथ एग्री नहीं हो सकता मेरी सिचुएशन के साथ, एग्रीड टू होगा यहाँ पर, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा क्या है ये, अब पढ़ोगे? पैसेज कौन कौन भाग रहा है पढ़ने से? नहीं पढ़ते मेरी क्लास में तो पैसेज पढ़ना ही नहीं तुमने, कंडीशन के लिए टू होगा, वेरी नाइस। पैसेज नहीं पढ़ना, पांच नंबर का क्वेश्चन, पांच नंबर फंसेंगे पैसेज से, दस नंबर की इंग्लिश आ गई तो कोई बैठा होगा महानुभाव पेपर सेट करने वाला, पांच नंबर का उसने रीडिंग दे देनी है आपको, तो ये मत कह देना वहां पर कि मैं रीडिंग नहीं करूंगा, अपनी क्लास में करूंगा चल जाएगा, नहीं चलेगा। मैं आपको बता रही हूँ सारे चीजें हैं, सिलेबस बहुत बड़ा होता है, दस नंबर का सिलेबस उन्होंने बहुत बड़ा दे दिया है। सोचो पढ़ें बैठकर, चलो पढ़ते हैं। ओके पहला क्वेश्चन आपका क्या है, आराम से पढ़ेंगे, नहीं समझ आएगा तो बताना मुझे, जो वर्ड नहीं समझ आएगा। The greatest enemy of mankind as people have discovered, ठीक है, ग्रेटेस्ट एनिमी, किसका ग्रेटेस्ट एनिमी? मानवता का, जो लोगों ने डिस्कवर कर दिया है, इज नॉट साइंस, साइंस नहीं है, बट क्या है, वॉर है। <laughs> Swati thank you so much बच्चा। वॉर है, लड़ाई है। ग्रेटेस्ट एनिमी क्या है मैनकाइंड का, as people have discovered, is not science but war. Science merely, merely का मतलब होता है only, reflects the prevailing social forces. जो साइंस होती है वो प्रिवेल करती है, बताती हैं, प्रिवेल होता है ऊपर ऊपर से जा रही हुई चीज, ठीक है, कर देते हैं, स्किप कर देते हैं सत्यम, ठीक है। अब लास्ट में कोई आपके कमेंट्स लूंगी, पहले पढ़ने दो बस इसको। Science merely reflects the prevailing social forces. It is found that when there is a peace, science is constructive. जब भी शांति है वहां पर कंस्ट्रक्टिव है science. When there is war, war है, science is perverted to destructive end. Science फिर वहां पर क्या होता है, डिस्ट्रक्टिव एंड्स के लिए भी वो, अ, रिस्पॉन्सिबल हो जाती है। द वेपन्स, तो वॉर है रिस्पॉन्सिबल मेन, ठीक है, डिस्ट्रक्शन के लिए, डिस्ट्रक्शन के लिए। The weapons which science gives us do not necessarily cause war. जरूरी नहीं जो हथियार हमको मिले हैं वो क्या करवाएं, वॉर करवाएं। They make war increasingly terrible, वो टेरिबल बनाती हैं वॉर को। Till now it has brought us to the doorstep of doom. Doorstep of doom का मतलब क्या होता है, पतन, डूम होता है। डूम का हिंदी क्या है बेटा, जल्दी से बताओ मुझे, एक तो बैठा नहीं जाता तुम लोगों के चक्कर में। पतन होता है। डोर स्टेप क्या होता है, दरवाजे पर ले आए हैं, है ना, okay. Hmm, Doorstep of doom. Our main problem therefore is not curb science but to stop war, to substitute law for force and international government for anarchy in the relations of one nation with another. हमारा जो main problem therefore is not curb science, science को ही stop करना हमने, but to stop war, to substitute law for force, कि force के लिए भी कोई substitute हो ना, कुछ कानून बने, and international government for anarchy, जहां पर हम कहते हैं अराजकता हो गई है। एनार्की का मतलब कहाँ पर है, लॉ एंड ऑर्डर नहीं होता यहाँ पर, क्या हो जाती है, अराजकता हो जाती है। जहां पर मेरे प्यारे बच्चों क्या नहीं होता, लॉ एंड ऑर्डर नहीं होता, अनारजक, अराजकता या मतलब यहाँ पर जो कुछ नहीं होता है ना, डूम, पतन। चलो, in the relations of one nation with another. पहला क्वेश्चन क्या है, This is not, this is a job in which everybody must participate, include the, including the scientist also. But the bombing of Hiroshima suddenly woke us up to the fact that we have very little time. हमारे पास बहुत कम समय है। The hour is late and our work has scarcely begun. अभी अभी हमारा काम शुरू हुआ है। And now we are forced to face with an urgent question: can education and tolerance, understanding and creative intelligence run fast enough to keep us abreast with our own mounting, mounting capacity to destroy? That is a question which we shall have to answer one way or the other in this generation. Science must help us in arriving at the answer, but the main decision lies within ourselves. Main decision तो हमारे ऊपर है।
चलो अगला क्वेश्चन करें, अगला क्या है? हाँ, पहला क्वेश्चन क्या है? According to the writer the real enemy of mankind is not science but war, because क्यों वॉर है भाई? अकॉर्डिंग टू द राइटर अराजकता, हाँ मैं अनारजकता बोल रही थी शायद। चलो क्या है question? According to writer the real enemy of mankind, कहते हैं रियल एनिमी कौन है मानवता का? साइंस नहीं है, वॉर है। क्यों है? क्या ऑप्शन आएगा गाइस? अब जल्दी से अपने ऑप्शंस जो है पिटारा खोल लो आंसर देने का। थर्टी फर्स्ट का क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। In weapons invented by science do not cause war though these make it more destructive. D option will be the right one. The expression bring to the doorstep of doom. Doorstep क्या होता है बेटा? डूम क्या होता है? पतन के दरवाजे पर ले आए हैं। Carry close to death and destruction, lead to the threshold of a new destiny, indulge in a ruinous activity, introduce an unpredictable destiny. भाई ये आपको मैंने अभी भी बता दिया था, थर्टी टू का आंसर मैंने आंसर दे दिया था। सो रहे हो? जाग जाओ, आंसर दे लो, पढ़ लो, कर लोगे बेटा, काम कर लोगे अच्छी तरीके से, हो जाएगा सिलेक्शन। नहीं आई ना government job हिस्से में, तो जो प्राइवेट कर रहे हैं उनको पूछो जरा। अगर प्राइवेट तुम कर रहे हो तो अपने अपनी हालत जरा सोचो, स्टेबिलिटी कितनी है, आज है कल नहीं रहेगी आपकी जॉब। लाइक मतलब ये नहीं कहूँगी, मतलब छूट सकती है तो फिर कैसे छोड़ोगे जब छूट गई तो। हम्म, carry close to death and destruction, doom. चलो, following opposite in the anarchy का अपोजिट क्या होता है? अनार्की, अराजकता का अपोजिट क्या होगा? कम्युनल हार्मनी नहीं, हार्मनी क्या होती है बेटा? हार्मनी बताओ मुझे, एकता के लिए यूज करते हैं वर्ड, ठीक है, यूनिटी के लिए। हार्मनी कहाँ यूज होता है? हार्मनी आपका वर्ड होता है यूनिटी के लिए, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी उन्नति के लिए, पॉलिटिकल डोमिनेंस के लिए, लॉ एंड ऑर्डर के लिए। तो किसके लिए यूज करते हैं हम लोग? अपोजिट फाइंड आउट करना है, जो एब्सेंस होती है लॉ एंड ऑर्डर। आपको बताऊं मैं, आप लोगों को एक वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आएगा ऐसे ही, हम्म, एक वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आएगा, absence of law and order क्या हो जाता है, उसको हम लोग कहते हैं एनार्की। और इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? जहां पर प्रेजेंस होगी, जहां पर क्या होगा, लॉ एंड ऑर्डर होगा, तो वो इसका अपोजिट हो जाएगा। अब भाई आई बात समझ में? कोई प्रॉब्लम, कहीं पे परेशानी नहीं? चलो, the phrase our work has scarcely begun, मतलब क्या है? स्केर्सली का मतलब है बहुत मुश्किल से, अभी अभी यार शुरू ही हुआ है, हमारा काम अभी अभी शुरू ही हुआ है। वीरेंद्र, नीतू, अमित, स्वाति, ट्विंस ब्रदर, है ना, अभी भी शुरू हुआ। क्या मीनिंग हो जाएगा इसका? हम्म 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 स्केर्सली बिगिन, आंसर से बताएंगे मुझे, बहुत सही।
जल्दी से जल्दी से बताएंगे। इसमें क्या देख रही थी यहाँ पर, हाँ आंसर क्या होगा इसका? आज मैं आपकी क्लास पहली बार ले रही हूँ। अच्छा thank you so much Mahak. <laughs> मैं अच्छा नहीं पढ़ाती, आप लोग फोकस कर देते हो, हमेशा याद रखना। जहां पर फोकस करते हैं हमको आ जाता है। जब मैं मैथ्स में फोकस करना स्टार्ट करती हूँ मेरे को फिर भी मैथ्स नहीं आता, पर मेरी ये <laughs> बात है। चलो, phrase our work has scarcely begun, बेटा अभी अभी शुरू है, has not yet begun, has only just begun. अभी तो मैंने शुरू किया था, मेकअप करना अभी शुरू किया था और मम्मा ने कह दिया भाई निकलो बारात के लिए, तुम ऐसे ही हो। पंकज जी मैं बढ़िया हूँ, आप बताइए, है ना? सो बी ऑप्शन आएगा। No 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 no, B option. ये कौन है डी ऑप्शन वाले, ये बताओ। Keep us abreast, keep at distance, keep side by side, hold out a challenge, prevent from escaping. 35 का क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन, जल्दी से। अच्छा एक और है आप लोगों को अभी मैंने करवाया भी था, एक ईडियम करवाया था अगर किसी को याद हो, हैज ओनली जस्ट बिगन। अच्छा एक ईडियम करवाया बच्चा, मुझे अब वो याद नहीं आ रहा, मैं पीछे करवाया था, जिसका मतलब उसका मीनिंग पता क्या था, डिस्टेंस में रखना, ठीक है, किसी को डिस्टेंस। आपको एक ईडियम इसका आएगा कीप एट अ बे, ठीक है, ये कर लेना। अभी लास्ट में देखना तुम लोगों को ईडियम्स वाली मैं एकदम रैपिड करूंगी उसको। कीप साइड बाय साइड, ठीक है, कीप अस अब्रेस्ट का मतलब क्या है, साइड बाय साइड रखना। Okay students, thank you so much for your love, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट नेक्स्ट करते हैं। He dash his fault and was dash, agreed his fault, excused, refused, freed, denied, sentenced, confessed, pardoned. उसने अपना फॉल्ट जो है एग्री कर लिया और एंड वॉज पार्डन्ड, क्षमा कर दिया गया, डिनाई कर दिया गया तो सेंटेंस कर दिया गया उसको, फिर है ना कुछ ना कुछ सुनने को मिल गया होगा। वाइड बर्थ वाला, हाँ वाइड बर्थ वाला, नाइस नाइस नाइस। मैंने कहा था चौड़ा है ना, वाइड बर्थ दो, वो डाउरी वाली आपको एग्जांपल दी थी, तो वाइड बर्थ भी आ जाएगा, ठीक है, ये याद रखना, वेरी नाइस। मुझे भूल जाए तुमको ना भूले बस। Thank you Anju, thank you so much. चलते हैं। He agreed his fault and was excused, नहीं, क्या आएगा बेटा? एग्री किया अपने फॉल्ट को एंड वॉज एक्सक्यूज नहीं होगा, क्या आ जाएगा बेटा? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। <laughs> यार टाइम थोड़ा सा गलत लगा है। अच्छा, एग्रीड, रिफ्यूज्ड, फ्रीड, क्या आएगा बेटा 36 का? <clears throat> कन्फेस करना, उसने कन्फेस कर लिया, स्वीकार करना, एंड पार्डन मतलब क्षमा कर दिया गया। आप किसके क्या करते हो, आप सभी कई बार क्या करते हो, आप लोग किसी का कन्फेशन करते हो। कन्फेशन क्या होता है, जैसे कहते हैं ना यस आई लव यू, है ना, कोई कह देगा ना डू यू लव मी, तो हम कहते हैं यस आई लव यू, तो कन्फेशन होता है वो। एंड पार्डन होता है जब आपके घर वाले आपको क्षमा कर दें, ठीक है, ये सुनकर, वैसे तो करेंगे नहीं। Prabha dash in athletics yielded rich dash as she got a scholarship. Prabha की कैसी डैश, क्या क्या भाई, क्या कहा गया, प्रभा की क्या होगा? Prabha's dash in athletics, performance, money, defeat, excellence, failure. देखो शी गॉट अ स्कॉलरशिप, अगर फेलियर होता तो फिर तो ना आता। थर्टी सेवन का क्या हो जाएगा? बड़े आराम से पढ़ो, हर एक चीज है। हाँ हाँ, गलती मान लेना, गलती मानना नहीं होता, स्वीकार करना किसी चीज को, गलत को भी स्वीकार कर लो। कहते हैं कई बार, कहते हैं हमने कन्फेशन किया था आज के डे, तो कन्फेशन इज दैट के एंड। एंड गलती मान, हाँ, और एक चीज होता है क्रिश्चियनिटी में भी कन्फेशन बहुत जरूरी है कि अगर आप स्वीकार कर लेते हो अपने जो भी पाप किए होते हैं तो कहते हैं कि आपको साल्वेशन मिल जाता है, मुक्ति मिल जाती है, ठीक है। क्रिश्चियनिटी के बहुत सारे जो मैंने, जब भी मैंने इंग्लिश लिटरेचर पढ़ा था तो मैंने कन्फेशन का मीनिंग यही पाया वहाँ पर। और वैसे भी अगर आप कोई कुछ भी कर लो, रिपेंटेंस जरूरी है, है ना, रिग्रेट करना जरूरी है। गलतियाँ करो, पछतावा करो, ज्यादा भी मत करो पर। चलिए बेटा आंसर दीजिए, प्रभा की क्या, Prabha's performance in athletics rich, money नहीं, डिफीट नहीं, एक्सीलेंस, इसका एक्सीलेंस, फेलियर तो बिल्कुल नहीं होगा, फेलियर के कारण उसको डिसअपॉइंटमेंट हुई और फिर स्कॉलरशिप मिल गई, अरे वाह प्रभा की लॉटरी लग गई। वीरेंद्र जी बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप लोगों का? नेक्स्ट क्वेश्चन है Produce the correct sentence from the following parts of sentence. तो सेंटेंस रीअरेंजमेंट आना ही आना है, ये तो आप लोगों का कहते हैं इनएविटेबल वर्ड करवाया मैंने आपको। अघटित कहते हैं घटित होगा ही होगा, घटित हुए बिना रहेगा ही नहीं। जैसे शादी होनी होनी है तुम्हारी, ऐसी तो है नहीं कि शादी हुए बिना तुम रहोगे, रहोगे क्या? चलो अच्छी बात है। Ram who studied in same school and paid the fees of his friend who was rich. अच्छा अभी भी हमने एक किया था ना जो हमें कंफ्यूज कर गई, मैं खुद कंफ्यूज हो गई जिसमें, अब यही भी ऐसा ही है। अब इसमें दो बनेंगे आपके सेंटेंस, बट कौन सा सेंटेंस सही है वो देखें। थर्टी एट का आंसर दो जल्दी से, क्विक का आंसर दो, सेशन को शेयर कर दो। जितने तुम लोग लेजी हो ना काम करने में, ऐसे नहीं चलने वाला। हंड्रेड क्वेश्चन करवाने हैं, मैं स्पीड पकड़ रही हूँ। Ram who studied in same school and paid the fees of his friend who was rich. Ram who studied in same school, Ram जहां पर, अब ये बनेगा कैसे सेंटेंस मैं आपको बताती हूँ। राम हु स्टडीड, अब इसके बाद क्या आना चाहिए बेटा? हम्म, Ram studied, who studied, who was rich तो नहीं आएगा, फिर आएगा Ram who studied in same school, ठीक है। अब उसके साथ दिया गया एंड, Who was rich. उसके बाद वो क्या करता है, पे करता है fees of his friends. Clear है? Very nice. तो क्या आ जाएगा बेटा, पी, पी के बाद क्या आएगा? अब तो मैंने लिख दिया ना, अब तो आंसर दे ही सकते हो बड़े आराम से, है ना गाइस, बहुत आराम से आंसर दे सकते हो। पी क्यू एस आर कि पी आर एस क्यू, दोनों में से आंसर बताओ क्या सही होगा। जल्दी से जल्दी से बेटा, जल्दी से बताओ क्या सही आंसर होगा। गुड, वेरी नाइस, भागो, क्लास छोड़कर भागते जाओ, है ना। बस पढ़ लिया हमने, हो गया हमारा, हमारी तैयारी हो ही जाएगी दस नंबर की, लगता है तुम्हें लगता है डेढ़ बजने वाले हैं। नहीं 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 नहीं, पी क्यू एस आर, बहुत बढ़िया, ए ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा? पी क्यू एस आर आप लोगों का ए ऑप्शन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। The teacher asked the intruder who was he and why was his why was he occupying, occupying his chair. Occupying होता है जब आप किसी चीज पर कब्जा कर लेते हैं, लाइक आप लोग चले जाओ, आपके घर पर कोई कब्जा कर ले तो ऑक्यूपाई हो जाएगा। Who is going to occupy your seat? नहीं मुझे आ रहा है, क्या आ रहा है? मजे आ रहे हैं, मजे आ रहे हैं तो भाई बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच। बहुत जल्दी आप लोगों की पी एस टेट की भी मैं क्लास लगा रही हूँ। पंजाब में टेट होता है ना, पंजाब का टेट, वो भी लेकर आएंगे हम बहुत जल्दी, तो परेशान मत होइए। जो बच्चे इधर से रह जाएंगे चंडीगढ़ जेबीटी से, वो उधर मैं कन्वर्ट करने की कोशिश करूंगी भाई मेरे वो स्टूडेंट्स सिलेक्शन लें, पंजाब में ही सिलेक्शन ले लें कहीं पर ही। चलो, the teacher asked the intruder who was he, okay, and why was he occupying his chair. भाई सेंटेंस इंप्रूवमेंट, सीधा सीधा ग्रामर का एक टॉपिक होता है, दो टॉपिक होते हैं ग्रामर में, एक होता है एरर डिटेक्शन और एक होता है आप लोगों का सेंटेंस इंप्रूवमेंट। हम्म, चलो फट्टे चक दो अब। सीज द मोमेंट, कब्जा, निशा करते हैं कंप्लीट। एक वर्ड होता है seize, okay, seize the moment. एक चाइनीज कैप्रिसिडाइम कुछ करके चाइनीज वो है, फ्रेज है, okay. Seize the moment, seize the moment क्या होता है? Catch the moment.
Catch the moment, clear? Moment को क्या करना, कैच करना, ठीक है, कैच द मोमेंट। सीज का मतलब होता है hold. What do you mean by seize? Hold, grab. अब यहाँ पे बताइए, ऑक्यूपाई होता है कवर, किस चीज को हम कब्जा, ऑक्यूपाई कर लेते हैं, ऑक्यूपाई द कंपनी। चलो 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 जल्दी से बताओ मुझे। Teacher asked the intruder who was he and why was he occupying his chair. 39 का who he was and why he was. चलो अब मुझे बताओ गलती क्या हुई। देखो बेटा दो चीजें हैं, डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट जब भी चेंज करना तो वाई आर यू लेट, ये एक सेंटेंस होता है, वाई यू आर लेट। दोनों में से कौन सेंटेंस सही है? दोनों में से, दोनों सेंटेंसेस में से कौन सेंटेंस सही है? जल्दी से जल्दी से बताओ मैं, दोनों में से एक सेंटेंस बताओ कौन सा सही है कौन सा गलत है। आई me, why you are late या वाई आर यू लेट, दोनों में से कौन सेंटेंस आपको लगता है नहीं यार मैम ये तो गलत लग रहा है या ये सही है, कि दोनों ही सही लग रहे हैं। थोड़ा सा आप लोगों को एक्सरसाइज ऐसे भी करवा दूँ ना, इंग्लिश है बेटा, कवर करवाऊंगी सारी की सारी। वाई यू आर लेट भी सही है, फर्स्ट सही है, फर्स्ट ही सही है। इंट्रोगेटिव आपका हमेशा ही डब्ल्यू एच के साथ हेल्पिंग वर्ब लेता है, ये याद रखिएगा बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, हमेशा गलती करोगे। मैम यहाँ पर तो फुल स्टॉप है, हाँ या ना, यहाँ पर फुल स्टॉप है। जब ये वाला सेंटेंस लिखना था ना वाई यू आर लेट, तो यहाँ पर बेटा क्या हट जाना है, क्वेश्चन मार्क हटता है और फिर फुल स्टॉप आता है, और यू के बाद आपका क्या, यहाँ पर वाई आता, वाई के साथ आपका सब्जेक्ट आता, वाई के साथ हेल्पिंग वर्ब आती है इंट्रोगेटिव में, और ये आपका अफर्मेटिव है। इस, इसमें कौन सा है अफर्मेटिव, असर्टिव है, मतलब सीधी सीधी आपको इंस्ट्रक्शन दी जा रही है, है ना, तो आपको फुल स्टॉप लगा हुआ है। तो यहाँ पर बेटा अगर ऐसा ही होगा तो फिर यहाँ पर क्वेश्चन मार्क आना चाहिए, वाई वॉज ही, है ना, सो क्वेश्चन पूछा जा रहा है बट यहाँ पर फुल स्टॉप है, तो दैट्स वाई ये यहाँ पर शिफ्ट होगा, ही के बाद आएगा, वॉज भी ही के बाद आएगा, why he was occupying his chair, so ये आएगा आपका आंसर। बताओ आई बात समझ में? डेली क्लास लेंगे सुमन जी, बिल्कुल डेली क्लास लेंगे आपकी, अब बस मंडे नहीं आऊंगी मैं, ओके <laughs> मंडे नहीं आऊंगी। चलो नेक्स्ट, उसके बाद आपकी डेली है क्लास, ये मानकर चलो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बहुत जल्दी जल्दी करो क्योंकि आपके अगले बहुत सारे क्वेश्चन पड़े हुए हैं। One who hate mankind, philanthropist, lover, hater, misanthrope. One who hate mankind, एक ऐसा इंसान जो कि मैनकाइंड को हेट करता हो।
दो बनेंगे आपके, one who helps the other, लिख लो अब ये तो लिखो, विदाउट सेल्फ मोटिव। अगर ना आया ना, याद रखना, अगर आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन गलत हुए ना पेपर में, फिर देखना, क्योंकि मैंने अब देखना इडियम्स में बहुत सारे करवाऊंगी आज। चलो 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 किरण बहुत बढ़िया, चलिए answer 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 answer, misanthrope कहेंगे, ठीक है। One who hates mankind, misanthrope. Philanthropist क्या होता है भाई? फलाना इंसान, फलाना इंसान बहुत काम करता है, ठीक है। टोपा है, हम कहते हैं वो तो टोपा है यार, इसको समझ तो आती नहीं है, बिना मोटिव के, बिना सेल्फ सेल्फिश होने के काम करना। नहीं बेटा, सेल्फिश होना पड़ता है ना किसी की हेल्प करने के लिए। But one who helps the other without self motive, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? जो कि दूसरों की हेल्प करता है विदाउट सेल्फ मोटिव के, उसको हम लोग क्या कहते हैं? फिलांथ्रोपिस्ट कहते हैं। लवर नहीं आएगा, हेटर नहीं आएगा, मिजानथ्रोप आपको क्लियर हो गया, ठीक है, आ जाएगा, दोनों आ जाएंगे। अच्छा अच्छा, अब आंसर मुझे दो जल्दी से। One who hates, one who hates the women, one who hates the women, जो कि औरतों को नफरत करता है, उसको क्या कहते हैं? जल्दी से बताओ। एब्स्टीमियस एक वर्ड आ गया है, इसका आंसर देना है आप लोगों ने, जल्दी से बताओ। आई मम्मी, हाँ, abstemious, abstemious, philanthropist, self, one who loves mankind, philanthropist भी ले सकते हो, फिलोलॉजी, ये वर्ड आप लोगों को याद रखना है, विदाउट सेल्फ मोटिव के किसी की हेल्प करते हैं उसको भी हम कहते हैं परोपकारी। मैनू बहुत पंजाबी आंदी, मैनू सारी पंजाबी आंदी है, ठीक है। <laughs> नवरीत, जो पंजाबी मुझे आती है ना, वो मैं कहती हूँ सब आप लोगों को नहीं आती होगी। मतलब I am born and brought up in Punjab, तो that's why मेरे पंजाबी आती है, पूरी तरह से आती है मुझे। कहाँ से नवरीत आप? अच्छा चलिए इसका आंसर दीजिए मुझे। उसका आंसर दिया आप लोगों ने, one who hates the women, जो एक ऐसा इंसान जो कि हेट करता है वीमेन को, मिसोजिनिस्ट, ठीक है। फिलोजिनिस्ट क्या होता है फिर? बहुत बढ़िया सत्यम, अब एक पास एक बार कर लेते हैं एक बार, ठीक है, वो हो जाएगा मिसोजिनिस्ट। ये जो लोग क्लास छोड़कर जा रहे हैं इनको ये नहीं पता कि क्या क्या वर्ड्स आ सकते हैं। फिलोजिनिस्ट, लव फॉर वुमेन। अब आप लोग क्या हैं, फिलोजिनिस्ट हैं कि हेट्रेड रखते हैं? आप मिसोजिनिस्ट हैं कि फिलोजिनिस्ट हैं? पूजा जी, शिल्पा जी, सत्यम जी, लड़के क्या होते हैं, ये क्या है भाई, फिलोजिनिस्ट हैं कि मिसोजिनिस्ट हैं? एनिमल मूवी देखी थी ना, पंजाबी सीखी जा सकती है बीस दिन में। देखो जब पंजाबी आपको पढ़नी आ गई तो आप सीख लोगे, फिर पढ़नी आनी बहुत जरूरी है। पटियाला डिस्ट्रिक्ट से हैं, ओके। नवनी-, नवरीत मैं हूँ, मैं, अ, दुआबा और दुआबा और कौन सा एरिया होता है, दुआबा और माझा, ठीक है, माझा एरिया से हूँ मैं, ठीक है। नेक्स्ट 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 चलो। अब्स्टीमस, अब्स्टीमस, अब्स्टीमस होता है प्योर, आस्टर इसका क्या हो जाएगा आपका? सिनोनिम हो जाएगा, ठीक है। ऑस्टर क्या हो जाएगा? सिनोनिम। कहते हैं ऑस्टर लव। ऑस्टर लव क्या होता है? अब देखो ऑस्टर लव क्या होता है? ऑस्टर लव होता है पेरेंट्स का। किसका लव होता है ऑस्टर? पेरेंट्स का आपका ऑस्टर लव है। सिंपल प्योर लव होता है, विदाउट एनी सेल्फ मोटिव, है ना। हमसे कुछ नहीं चाहिए पेरेंट्स को, राइट है? <laughs> नहीं, बहुत कुछ चाहिए होता है, आपसे बहुत उम्मीदें होती हैं, बट जब पापा प्यार करते हैं, मम्मा प्यार करती हैं, वो ऑस्टर होता है, सिंपल प्यार होता है यार, ना। पेरेंट्स का ऐसा कुछ नहीं होता। हाँ, मेरे पापा का एकदम ऑस्टर लव है मेरे साथ, मेरे साथ सच में ऑस्टर लव है मेरे पापा का। क्यों? वो वो कहते हैं ना मेरी मेरा बेटा मेरी बेटी, ऐसे वाले नहीं, मेरे पापा बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, so I always find austere love, ठीक है, इन माय फादर। चलिए कैनी, कैनी का सिनोनिम बताना है गाइस आपने, किसका सिनोनिम बताना है? कैनी का। What will be synonym of canny? Canny का सिनोनिम क्या हो जाएगा? देखो भाई वो बहुत कैनी है। कैनी का मतलब क्या होता है बेटा? सेशन शेयर नहीं करना, क्यों रुक गए हो, थक गए हैं स्टूडेंट्स बाकी जो इतने कम आप लोग मुझे मतलब रिस्पॉन्स दे रहे हो, थक गए हो? सेशन शेयर करते जाओ, वॉचिंग बढ़ाओ भाई, औरों को लेकर आओ। हाँ जी, क्या वर्ड है? कैनी। कतराता है किस चीज से, तो कैनी है। फुलिश होता है, रेकलेस होता है, श्रूड होता है, एफिशिएंट होता है। फुलिश मूर्ख होता है, ऐसा इंसान क्या होता है, कुछ इंसान क्या होते हैं, मूर्ख होते हैं। ये वर्ड आना चाहिए बेटा आप लोगों को। फिलोजिनिस्ट, मिसोजिनिस्ट, हाँ सारे वर्ड बस यहाँ पर ही अटके पड़े हैं अभी तक। एफिशिएंट होता है प्रभावशाली, इफेक्टिव, तो एफिशिएंट नहीं होगा, गुड एक्सपर्ट नहीं होता। रेकलेस होता है केयरलेस होना, फुलिश नहीं आएगा, श्रूड आएगा। श्रूड इंसान होता है चलाक कमीना इंसान, क्लेवर। तो कैनी कैसा होता है? ये क्लेवर होता है, ठीक है, क्लेवर होता है। कैसा इंसान होता है ये? क्लेवर होता है, he is really clever one. Okay, that person is called canny. Next question, brusque. Brusque, brusque एक वर्ड है, सिनोनिम बताना है। Polite, verbose, radiant, curt. Curt word है, 43, कर्ट। वेरी नाइस वीरेंद्र जी। भाई देखो जल्दी से स्पीड बढ़ा लो अपनी अपनी आंसर देने की। कर्ट का मीनिंग, हम्म, बोरिंग इंसान। ओके, कोई फ्रेंड नहीं सो तैयारी करता है, सब ऐसे ही है <laughs> मस्ती मजाक वाले। चलो ठीक है, आप लोग पढ़ लो, क्या ही करोगे तुम लोग शेयर। रेडिएंट छोड़ो, रेडिएंट नहीं आएगा इसमें। वर्बोज होता है वर्ड टू वर्ड किस चीज को देना, ठीक है, वर्बोज होता है। कर्ट होगा या फिर आपका पोलाइट होगा। देखो ब्रोस्क्यू, ब्रोस्क्यू हमेशा ना देखना कोई ऐसा बेबाक सा इंसान, एकदम बेतुकी बात करता है, रूड, रूड इंसान को हम लोग कहते हैं कर्ट और ब्रोस्क्यू, ठीक है। एक वर्ड ले लेना, रूड ले लेना, रूड, हम्म, रूथलेस भी होता है एक, कौन सा वर्ड होता है? रूथलेस, याद रखना, इसका सिनोनिम ये हो जाएगा, ठीक है बेटा। और एंटोनिम पोलाइट हो जाएगा, ठीक है। चलो कंटेक्रस, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, ये वर्ड आता है एसएससी में बड़ा पूछा जाता है ये वर्ड कंटेक्रस, बताओ कंटेक्रस, अफेबल, इरेजिबल, काइंड, इनडिफरेंट, जल्दी से, ठीक है। फेसबुक पर शेयर कर दिया, बहुत बढ़िया। ऐसे लिंक कोई नहीं देखता फेसबुक पर, अपनी फोटो डालोगी ना बहुत लोग देखते हैं, ये तो कोई उठाकर भी नहीं देखता। कंटेक्रस क्या होता है? कंटेक्रस इंसान होता है जो कि क्या होता है, झगड़ालू होता है, ओके। पुग्नेशियस वर्ड, एक वर्ड था पुग्नेशियस, मैंने कहा था बाद में तुम लोगों के साथ डिस्कस करूंगी मैं, ठीक है। तो कंटेक्रस इंसान होता है जो झगड़ालू होता है। अफेबल आएगा, इरेजिबल आएगा, इसका सिनोनिम बताना है, काइंड आएगा या फिर इनडिफरेंट आएगा, इरेजिबल होगा। कंटेक्रस का क्या हो जाएगा? झगड़ालू इंसान को हम लोग क्या कहते हैं? कंटेक्रस कहते हैं। यार ये कंटेक्रस है, काटता रहता है, जब भी बात करता है काटता है, यहां से याद रखना, जब भी बात करता है निशा क्या करता है, ये काटने की कोशिश करता है, काटता रहता है, जब भी देखो काटने को बढ़ता है, दौड़ता है काटने को, दैट इज कॉल्ड, कितने ऐसे याद हो गए, करने तो पड़ते हैं ना, काटता है तो क्या है, कंटेक्रस है, ओके। क्रैंकी, लड़के बच्चे देखे छोटे छोटे बच्चे चिड़ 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 करते रहते हैं ना, हाँ? चिल्लाते रहते हैं, चिड़ चिड़ करते हैं, जब बात नहीं पूरी होती तो क्रैंकी हो जाते हैं। आप लोगों का भी नेचर क्रैंकी हो जाता है, क्या है मैंने बात नहीं करनी किससे, है ना, फेंक देते हो सामान। Dour, grouchy, grumpy, irascible, prickly, quarrelsome, testy. Word लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, पीडीएफ में सारे इंक्लूड होंगे आपके, ठीक है। कौन कौन सा वर्ड हो जाएगा कंटेक्रस का? कंटेक्रस कैसे हो सकता है? काटने को दौड़ता है, जो काटने को दौड़ता है वो कैसा इंसान है? कंटेक्रस हो गया, झगड़ालू है वो हमेशा। क्रैंकी, बच्चे क्रैंकी हो जाते हैं ना, ठीक है, क्या होते हैं बच्चे क्रैंकी, डुअर हो जाते हैं, ग्राउची एकदम बोरिंग से इंसान, रूड होते हैं। इरेसिबल, इरेसिबल होता है, इसका कोई भी मतलब क्या है, इसका कोई रिस्पॉन्स तो है नहीं है बोलेगा तो। प्रिकली या क्वारलसम, क्वारलसम मतलब झगड़ालू, याद रखना। फेरल, फेरल का भाई एंटोनियम बताना है, एंटोनियम बताना है फेरल का। ये अच्छा, ये फोटो देख रहे हो, जस्ट गेस कर सकते हो उससे ये क्या दिखाई दे रहा है। अच्छा देखो पहले क्या दिखाई दे रहा है, कुछ समझ आ रही है? ये सभी कहाँ पर हैं? ये सभी हैं जंगल में, ठीक है, ये कहाँ पर है? जंगल में है। तो फेरल क्या होता है, जो कि इंसान अपना घर बार छोड़ देता है, तो ऐसा पर्सन कहाँ जाता है? ऐसा पर्सन जाता है जंगलों में, ठीक है।
Who lives in forest, जो जो कि जंगली हो यार, जो कि मतलब इसको बांध कर ना रखा जा सके, जिसको बांध कर पकड़ कर ना रखा जा सके, वो होता है, क्या होता है, वो इंसान हो जाता है feral, wild, very nice, wild हो। अब इसका एंटोनियम बताना है स्टूडेंट्स, टेम होगा, वाइल्ड होगा, फास्ट होगा, फीवर होगा। फेरल का सिनोनियम वाइल्ड हो सकता है, हो सकता है। बहुत बढ़िया, दिमाग देखो कैसे चलता है तुम लोगों का। एंटोनियम पूछा है क्वेश्चन में, क्या करें। मैंने ना क्लास में मैंने एक बार कहा भी था कि क्वेश्चन रीड करना इंग्लिश में बहुत जरूरी है कि आपको आता हो रीड करना। मेरे वाले तो हाल है तुम लोगों के भी कि रीड करते नहीं है, आंसर देने की कोशिश करते हैं। टेम क्या होता है? टेम होता है पालतू। टेम क्या होता है? पालतू होता है। तुम लोग क्या हो घर पे, घर पे तुम्हें रखा हुआ है ना घर वालों ने, <laughs> you all are tame somewhere, this is just for fun, मजाक है वैसे। ये टेम मतलब होता है पालतू, और वाइल्ड क्या होता है? जो बाहर रहता है, जंगलों में रहता है। फेरल भी मैंने कहा who lives in forest, so क्या हो जाएगा आपका? टेम हो जाएगा उल्टा। हम्म, चले थर्ड ऑप्शन आप लोगों का यहाँ पर राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, intrepid, intrepid, bold, kind, cowardly, wild, antonym. Intrepid, intrepid क्या होता है भाई? इंटर में उसके अच्छे मार्क्स आते हैं, हर एक चीज में इंटरप्ट करता है। याद कैसे करेंगे अभी देखो बेटा, हर एक चीज में क्या करता है ये, लड़की को आदत क्या है, इस लड़की को इंटरप्ट करने की आदत है, ठीक है, इंटरफेयर करने की आदत है या फिर इंटरप्ट करने की आदत है। मैं स्पेलिंग सही है इंटरप्ट के, देखना जरा, इंटरप्ट करने की आदत है इस लड़की को हर एक जगह, हर एक बात में बोलने के लिए भी क्या चाहिए, अनेश जी, सचिन भारती, हर एक बात में बोलने के लिए भी आपको क्या चाहिए होता है? अंदर से आपको जज्बा चाहिए होता है, है ना, आपको एक ब्रेवरी चाहिए होती है, अंदर से एक जज्बा चाहिए होता है, एक ताकत चाहिए होती है। तो इंटरप्ट करने के लिए भी आपके पास ताकत होनी चाहिए, हाँ या ना। तो जो इंटरपिड होता है वो क्या होता है? वो बहादुर होता है, वो ब्रेव होगा। अब सिनोनियम इसका क्या बनेगा? बोल्ड बन जाएगा, वाइल्ड बन जाएगा, काइंड नहीं होता, काइंड तो इसका बनेगा ही नहीं। कावर्डली क्या होता है? कायर होता है। आपने मुझे राइट आंसर देना क्या, क्योंकि अब आपका फिर से पढ़ने वाला कि पढ़ो, पढ़कर आंसर। हाँ बोल्ड है, बोल्ड तुमसे सिनोनियम पूछा गया ना क्वेश्चन में। बेटा पढ़ा करो सेंटेंस को पूरी तरह से। करेक्ट एंटोनियम, दस नंबर का इंग्लिश है, दस नंबर भी गुड़ गोबर हमारे, हमारे तो होंगे ही नहीं सही मैम। काइंड भी नहीं होगा अंजू, कैसे काइंड हो जाएगा? बोल्ड इंसान काइंड भी हो सकता है, अगर मैं बोल्ड हूँ तो मैं काइंड भी तो होंगी ना। डी ऑप्शन आएगा प्राची, बहुत बढ़िया। एंटोनियम बेटा उल्टा, विपरीतार्थक शब्द, विपरीत वर्ड, सिनोनिम एंटोनियम्स, हाँ तो कावर्डली होगा ना।
चलो एक वर्ड आया आप लोगों का अब्स्ट्रूस। क्या वर्ड आया है? अब्स्ट्रूस। अब्स्ट्रूस का मतलब होता है कोई चीज कठिन होना। कितने क्वेश्चन हो गए? 47 पे पहुंच गए हम लोग, 100 का टारगेट है। चलो एक सेकंड, चलो भाई अब्स्ट्रूस होता है जटिल, कोई चीज कठिन है। इसका उल्टा क्या हो जाएगा? अब्सक्योर हो जाएगा, अब्सर्ड हो जाएगा, इसोट्रिक हो जाएगा, क्या हो जाएगा? वेरी नाइस। देखो अब्स्ट्रूस है, कोई चीज क्या है? अब्स्ट्रूस है, जटिल है, क्लियर है वो नहीं। देखो अब्स्ट्रूस है, जो कठिन होगी चीज वो आपकी अब्सक्योर होती है, अजीब होती है बेटा, ये मान के चलो। <laughs> दिमाग मैंने घुमा दिया था उस दिन जब पेपर होता है, फिर कितना दिमाग घुमा होता है, टेंशन कितनी होती है, है ना। अब देखो अब्सक्योर क्या होता है? स्ट्रेंज हो जाता है। अब्सर्ड क्या होता है? अजीब होता है। अब्सर्डिज्म, अब्सर्ड, तुम्हारी स्टेटमेंट अब्सर्ड है। ये सारे आपके स्ट्रेंज के सिनोनियम हैं, याद रखना। कंफ्यूज के सिनोनियम है, जटिल भी अब्स्ट्रूस भी आता है जो समझना आए आपको, है ना, टफ है। और इसोट्रिक वर्ड नहीं आएगा जो कि क्लियर आएगा, क्योंकि एंटोनियम पूछा है, सीधा सीधा आप लोगों का आंसर आना चाहिए। नेक्स्ट कॉन्वेलेसेंस। हाँ कॉन्वेलेसेंस, कॉन्वेलेसेंस क्या है? देखो ये क्या है, पहले आप इस पिक्चर को समझने की कोशिश करो, याद रहेगा बेटा। दैट्स वाई पिक्चर्स लगाई हैं, एग्जाम में नहीं आती मेरे को ना। मैं एक बार कौन सी क्लास ले रही थी, किसी चैनल पर थी और मैं एसएससी की क्लास ले रही थी, एस सी एम टी एस था I think, that is S S C G C G L की, हाँ मैं करवा रही थी प्रेपरेशन। तो वहाँ पर स्टूडेंट्स कहते हैं कि मैम ये पिक्चर्स आएंगी क्या? मैं कहता तुम लोग ये बताओ मुझे याद रहता है? तो कहते हैं हाँ मैम याद तो रह जाती चीज़ें। तो मैं कहता दैट्स वाई ये पिक्चर्स उसके लिए लगवाई जा रही है, ठीक है। क्या कर रही है लड़की ये? ये लड़की भाई लेटी हुई है, लेटी हुई है, साथ में बुक पढ़ रही है। अच्छा बुक पढ़ना जरूर अच्छा होता है हेल्थ के लिए कि बुरा होता है? हेल्थ के लिए बुक पढ़ना अच्छा है कि बुरा है? अपने माइंड के लिए बुक पढ़ना अच्छा होता है कि बुरा होता है? आप लोगों को ये बुरा होता है, बोरियत आती है, बट पढ़ना अच्छा होता है हमेशा, रीड करना। सो ठीक है, सो जो कि आपका क्या हो, हेल्थी हो, हेल्दी हो, हेल्थ फ्रेंडली हो, ठीक है, उस चीज को हम कहते हैं convalescence. Recovery, relapse, retry, rehabilitation. What will be the right option guys? इतने डेंजर वर्ड नहीं, मैं आपको वाइटल दे दूं, एसेंशियल दे दूं, इंपॉर्टेंट दे दूं, है ना, ये सारे वर्ड नहीं होंगे बेटा, ये सारे वर्ड्स आ सकते हैं। मेरे को ना आज किसी ने कहा था, जब मैं बैच की मीटिंग ले रही थी ना, अपने जो बच्चे जिन्होंने पेड बैच लिया हुआ है, तो उन बच्चों की मीटिंग ले रही थी, दे वर सेइंग हम लेवल टफ कर दो, लेवल टफ कर दो। मैंने कहा आज आना यूट्यूब पर, और कोई बच्चा नहीं आ रहा वो यूट्यूब वाला, यूट्यूब, मैंने कहा यूट्यूब पर आना, तुम लोग मुझे बताना आंसर। सो कॉन्वेसेंस क्या होता है, रिहेबिलिटेशन क्या होता है, दोबारा से हैबिलिटेट होना मतलब क्या है, पुनः आप पुनर्वास नहीं होगा। रिहेबिलिटेशन कैसे हो गया तुम लोगों का?
रिट्राई नहीं होगा। रिकवरी के रिलैप्स, लेटी हुई है, थोड़ी सी बीमार है, बट अगर पढ़ेगी तो अच्छा फील करेगी, हाँ या ना, तो उसकी क्या हो जाएगी, उसकी रिकवरी हो जाएगी, हेल्थ की रिकवर हो जाएगी, ठीक है। वो क्या हो जाएगी बेटा, वो रिकवर हो जाएगी हेल्थ उसकी। चलो, we spend the time going dash our dialogues. We spend the time, हमने स्पेंड किया time going dash our dialogues, going off, going off, going to, going over. हमने स्पेंड किया टाइम। अब आपको एक और टॉपिक करवाना है मैंने, अभी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा। रिकवरी हो जाएगी, बहुत बढ़िया। क्या हो जाएगा उसका, रिकवरी होगी, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन है कि रिकवरी, कॉन्वेलेसेंस याद रखना, रिकवरी हेल्दी हो जाएगा, हेल्थ फ्रेंडली है तो रिकवरी हो जाती है चीजों की। स्पेंड करते हैं time going dash our dialogues, going off, going to, going over. Phrasal verb, कौन सा क्वेश्चन है ये? ये क्वेश्चन आता है 49 आपका फ्रेजल वर्ब से। कौन सा क्वेश्चन आता है, कहां से आता है ये, कौन सा टॉपिक है? फ्रेजल वर्ब मेंशन है। जितने बच्चे एनटीटी जेबीटी का एग्जाम देने वाले हैं वहां पर they have mentioned it clearly कि आपके सिलेबस में फ्रेजल वर्ब है, तो बेटा आपको आएगी एक नंबर की, कहीं पर वो छोड़ दें छोड़ दें, बट, बट एक नंबर में आपको वो फ्रेजल वर्ब पूछेंगे। Okay, will you be able to give the answer? Hmm, Nisha Kumari, going off का मतलब क्या है फिर? We spend the time going off our dialogues, going to, going over, going off. तो बेटा जब मैं क्लास प्रिपेयर कर रही थी ना, मुझे लगा कि तुम लोगों को कुछ चीजों को बता दूं मैं, है ना। गो अवे, गो के साथ जब अवे लग जाएगा तो क्या होता है, डिपार्ट और लीव। गो अवे होता है जाओ, यहाँ से जाओ, लीव कर दो, ठीक है। रेडी हो पढ़ने के लिए? एक बार पढ़ लो, एक बार क्लियर कर लो इस चीज को, और पीडीएफ मैं देने वाली हूँ आप लोगों को, तो परेशान नहीं हो। टेलीग्राम वाले चैनल वो लिंक मैंने पिन किया हुआ है, और जिसको मिल जाएगा पीडीएफ मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि मैम आफ्टर द क्लास मिल गया पीडीएफ। बता देती हूँ शिखा, ये पहले कर लें प्लीज। फ्रेजल वर्ब बहुत इंपॉर्टेंट है प्लीज बेटा, ये आपकी वो कैब का भी पार्ट हो जाता है, आप लोगों की ग्रामर का भी पार्ट हो जाता है कहीं ना कहीं, ठीक है। गो अवे, जाओ। Go about, deal with something, तुम किसके साथ डील कर रहे हो, किस चीज के साथ डील कर रहे हो। पढ़ें इसको कि ना पढ़ें, बताओ पहले मुझे जल्दी से। पढ़े ना तो कमेंट में बोला करो कि पढ़े। हम्म, गो अबाउट क्या होता है, डील विद समथिंग, किसी चीज के साथ डील करते हैं आप लोग, ठीक है। गो अराउंड, मूव और spread from person to person. Go around, around का मतलब क्या होता है, अराउंड, अराउंड देख रहे हो, अराउंड मतलब आस, आसे पासे पंजाबी में कहते हैं, चारों तरफ, तो अराउंड है ना, आस पड़ोस में, तो स्प्रेड करना, मूव और spread, go around. There is a cough going around, there is a corona going around, there is infection going around, spread हुई पड़ी है, है ना, फैली हुई है हर जगह। प्राची आ रहा है समझ, आ रहा है समझ? एक बार थम्स अप मिल सकता है मुझे कमेंट सेक्शन में, लाइक कर देना जिन बच्चों को अच्छा लगे सेशन। चलो, go across, move to another side और प्लेस, किसी साइड पर चले जाना, that is called go across. You are crossing the river, you go across, तो आप लोग क्या कर रहे हो, उसको आप लोग करते हो मूव टू अनदर साइड और प्लेस।
गो अलोंग, गो अलोंग का मतलब क्या था? पार्टिसिपेट करना, कंफर्म करना, कोऑपरेट करना। ओके, ठीक है, पार्टिसिपेट करना। हम्म, गो आफ्टर, गो आफ्टर होता है pursue in an another attempt to catch another, go after him and apologise, किसी के परस्यू करना, परस्यू करना, उसके पीछे पीछे जाना। ठीक है, क्लियर है? इतनी बात क्लियर हुई आप सभी को? यस और नो? हम्म, चलो इतनी बात क्लियर हुई। तो हमारे पेपर क्वेश्चन में क्या आया था? Time go dash the dialogues, expose करना, डैश गो ऑफ का मतलब होता है एक्सपोज करना। अगर आप लोग अभी चेक करते हो गो ऑफ का मीनिंग, तो गो ऑफ का मीनिंग राजी आ जाएगा आप लोगों का। गो ऑफ का मीनिंग होता है, ऐसे गो ऑफ आएगा यहाँ पर बेटा। गो ऑफ का मतलब होता है, हाँ जी, गो ऑफ का मीनिंग होता है, सही है, गो ऑफ नहीं बेटा, नहीं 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 नहीं, ऑफ नहीं आएगा यहाँ पर। गो ऑफ का मतलब, मतलब क्या होता है? नहीं, यहाँ पर ऑफ नहीं आएगा। सेकंड गलत है आपका, सेकंड नहीं आएगा आपका, ये एकदम गलत है। ऑफ भी टू भी गलत है। गोइंग टू तो पता ही सभी को, फिक्स फ्रेजल वर्ब्स करवा रही हूँ तो प्लीज पढ़ लो इसको, ध्यान से कर लो, कोई वर्ड आ गया तो परेशानी होगी, और बच्चों को फ्रेजल वर्ब्स नहीं भी आती, that is true for the time. And आप लोगों को बताती हूँ, नाउ डेज फ्रेजल वर्ब्स बहुत पूछी जा रही हैं, तो कर लो। We spend time, go off नहीं आएगा। गो ऑफ का मतलब होता है विस्फोट होना, विस्फोट मतलब एक्सप्लोज, एक्सप्लोड, एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन होना, ठीक है, विस्फोट, विस्फोट होना। अच्छा, इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो होगा go over. We spend time going over our dialogues, क्या आएगा? गोइंग ओवर आएगा, ठीक है, गोइंग ओवर आएगा। चलिए आगे। हाँ, he knew how he could bring dash brilliant business deals. उसको पता है कि उसने कैसे ब्रिंग किया, क्या ब्रिंग किया, ब्रिंग मतलब लेकर आया, brilliant business deal. Bring from होगा, ब्रिंग इनटू, ब्रिंग ऑफ, या फिर क्या हो जाएगा? Bring from, bring into, जल्दी से बताओ। ब्रिंग ऑफ होता है, क्या होता है? अच्छा, दो चार मैंने रखे थे कि देखो ब्रिंग अप का मतलब क्या होता है। ब्रिंग अप होता है जैसे कोई चीज को ब्रिंग अप करते हैं, किसी चीज के लिए लेकर आते हैं, ठीक है। भागते क्यों, पढ़ नहीं सकते क्लासेस में, हैं, भागना शुरू क्यों कर देते हो? ब्रिंग अप का मतलब होता है किसी चीज को हम लोग लेकर आते हैं, किसी चीज को लेकर आए। Bring up a topic, I brought up a topic for you, ठीक है, मैं ब्रिंग कर, कर लेकर आना, ठीक है। ब्रिंग आउट का मतलब make someone show, bring bring out, ठीक है, make someone show a quality then they have. Bring about to cause something to happen, किसी चीज को होने, कॉज करना। तो आपका राइट ऑप्शन यहाँ पर क्या आएगा? He knew how he could bring into brilliant business deals. Bring in आएगा, क्या आएगा? ब्रिंग ऑफ आएगा, ब्रिंग आउट आएगा। फिफ्टी का Bring off. चलो एक और क्वेश्चन करते हैं। कैरिड, कैरिड के साथ क्या लगता है? तो we should not be carried dash by our praise. We should not carried dash our by praise. ये गर्ल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला जो ये है ना फ्रेजल वर्ब, गर्ल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्यों इंपॉर्टेंट होता है बताओ जल्दी से। हम लोगों को आदत है ना, कोई हमें तारीफ कर रही हूँ बहती जाती हैं पीछे पीछे, हाँ खुश हो जाती हैं, खुश हो जाएंगी हम लोग तो बहुत जल्दी। ये जो पुराने बच्चे थक गए हैं क्लास लेते लेते, कितने स्टूडेंट्स थक गए हैं जल्दी से बताओ मुझे। How many students are left who are really tired now? यार मैम बस अभी 51 बेटा क्या हो जाएगा प्राची, बहुत बढ़िया, ये आना चाहिए अब आपको। फ्रॉम नहीं आएगा, हम्म नहीं नहीं फ्रॉम नहीं आएगा। तो what will be the right option यहाँ पर देखेंगे। We should not be carried away by our praise, बहना नहीं चाहिए प्रेज में बेटा, we should not carry away. Carry on का मतलब क्या था? कैरी ऑन जट्टा सुना है, मूवी देखी है कैरी ऑन जट्टा? किसने किसी सुनी हुई है, देखी हुई मूवी? तो कैरी ऑन होता है साथ साथ में लगातार चलते रहना, carry on continue, carry out make accomplish, complete करना, कैरी आउट द प्रॉब्लम, लेकर आओ उसको, है ना। हाँ जी निशा कुछ कहना चाहिए? देखी हुई है आपने। Carry off, take away, carried away, lose control after being distracted, carry through complete करना, bring out difficulties. तो कैरी थ्रो करो, कैरी आउट करो, कैरी अवे करो, ये सारे वर्ड्स हमेशा याद रखो, ठीक है। ये फ्रेजल वर्ब्स का ही पार्ट है। चलते हैं आगे। The bomb went dash in the market, अभी बताया था, अभी मैंने आपको आंसर दिया है, अभी दिया था इसका आंसर। बहुत शानदार गाइस, मैंने आपको अभी आंसर दिया था इसका, तो ये फ्रेजल वर्ब आपको आना चाहिए। अब नहीं, अब अब मैं नहीं सोच सकती मैं स्टूडेंट्स को ना आता हूँ। ओह, ये कौन से हैं ये एड वाले? एड एड आ गई थी बेटा। मुझे बहुत गुस्सा आता है जब एड आती है ना, तो मुझे बहुत गुस्सा आता है। लाइक एड वाला तो वो होता है ना सिस्टम की ना पूछो, है ना। चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया भाई। The bomb went dash into the market. Bomb क्या हो जाएगा? फूट जाएगा। तो बॉम्ब वेंट आउट नहीं होता, गो आउट होता है। गो ऑफ कहाँ था? तो गो ऑफ कहाँ था? तो गो का वो क्या होती है? पास्ट क्या हो जाएगा? गो का पास्ट वेंट होता है। अमित जोशी जो मेरी क्लास को सुन रहे हैं ना, प्लीज वो आंसर सही करना, ठीक है ठीक है ठीक है। वेंट ऑफ मैंने समझाया था आपको, गो ऑफ वेंट ऑफ। तो बेटा गो का पास्ट क्या होता है? <coughs> देखो गो का पास्ट क्या होगा, वेंट होता है, और मैंने गो ऑफ क्या बताया था, एक्सप्लोड होना, विस्फोट होना, तो गो ऑफ हो जाएगा, वेंट ऑफ हो जाएगा ना। क्लियर है? किसी को डाउट है सी ऑप्शन में? नहीं? चलो very nice. Next question, what is the next question? Be to be all agog, phrase का मीनिंग क्या है? To be excited, to be sad, to be arrogant. Agoda, Agoda सुना होगा आपने ऐप है ना। सो, यहाँ पर एक लिख लो, एक नया नया आप लोगों के लिए ईडियम भी है, याद रखना है। To be word is to be all agog. All agog का मतलब होता है to be sad, excited, arrogant, free from errors, या क्या आएगा जल्दी से? टू बी ऑल अगोग। नहीं बेटा, एक तो आप लोगों की स्पीड बहुत कम होगी कमेंट्स की, ये नहीं समझ आती कहाँ भाग गए हो। To be sad, to be excited, to be arrogant, to be free from errors. To be all agog, excitement से फुल होना। Next, to cock a snow snook at, very nice. To cock a snook at, to be excited होगा, very nice. To cock a snook at, क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन? दिख रही हूँ ना मैं सही को, पता है ना मैं हूँ, चलो <laughs> आंसर दो। To be all agog, to be excited, to be arrogant, to be क्या आएगा? चलो यहाँ पर है to cock cock at snook at, ये क्या कर रहा है? तुम्हें चिढ़ा रहा है ना, है ना, चिढ़ा रहा है ना। और कई बार बच्चा क्या करता है, चिढ़ाता है हमें, है ना। और शुरुआत शुरुआत में अच्छा लगता है ना बच्चा चिढ़ाता हुआ, गालियां निकालता हुआ, बट आफ्टर that फिर रियलाइज होना शुरू करता है यार ये क्या कर रहा है, ये तो डिसरिस्पेक्ट हो गई ना किसी की। Domestic animal, to tame wild animal, to train animal and to show one's disrespect for. अच्छा, ये अगर आपको पब्लिकली ये हरकतें हो किसी की, आपकी तरफ देखकर कोई ऐसे पब्लिकली करे तो आपको क्या करना है? मान लो जितनी गर्ल्स हैं, लड़के हैं, लड़कियां हैं, आपको कोई देखने वाला आए, इंटरव्यू में जाओ आप, तो उसके साथ आप अपने कजन को लेकर जाओ, छोटे वाले को, छोटा कजन लेकर जाओ, वो ये हरकत कर दे पब्लिकली, ये हरकत कर दे आपको, तो वो आपको क्या कर रहा है बेटा? बताने की जरूरत है मुझे, याद रखोगे ना? To be show one's disrespect for, किसी की डिसरिस्पेक्ट करना, ठीक है, स्नूक करना। To beggar description 55, to beggar's description क्या हो जाएगा? To be beyond description, to condemn someone, to praise someone, to support someone. Support करना, डिसरिस्पेक्ट करना, क्या आया? To beggar description, to be beyond description, to condemn someone, to praise someone, किसी की प्रेज करना, बहुत ज्यादा आप प्रशंसा करना। प्राची जी क्या हो जाएगा right option? Condemn, criticize, praise someone, to support someone. जल्दी जल्दी।
नहीं, बैगर डिस्क्रिप्शन है किसी की, कैसी डिस्क्रिप्शन है? बैगर। 55। तो, अ, देखो मेरी बात सुनो, किसी की बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन, बैगर डिस्क्रिप्शन होता है to be beyond description. A option, support someone नहीं होता। Condonation, meaning of the given word, refers to the act of overlooking or forgiving any offense or transgression, transgression, refers to the act of blaming others for one's failure, refers to the act of criticizing others. Condonation, act of helping others. 56, 56 है सीज फाइटिंग। अच्छा रुको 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 रुको, रुको, क्या कर दिया मैंने? 55 का, 55 का आंसर क्या था बेटा आपका? 55 जो है वो आएगा टू बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन। ओके, अब उठती हूँ, अब चलो पढ़ते हैं। हम्म, क्या हो जाएगा देखो ध्यान से। टू बैगर डिस्क्रिप्शन होता है, टू बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन आएगा, to condemn someone, to praise, to support, to beyond description. इसकी कोई डिस्क्रिप्शन है ही नहीं है, बियॉन्ड है, बैगर डिस्क्रिप्शन। ओके चलो, टू बरी द हैचेट, 56 का आंसर दो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, करवाया हुआ है मैंने क्लासेस में, जिसने कभी क्लास देखी होगी मेरी तो करवाया था, नहीं याद है स्टिल बरी के नाम से याद रखना। बरी का होता है दबा देना, हैचेट, बरी द हैचेट, बरी दबा दो भाई, जो भी हरकतें हैं दबा दो उसको। क्रिटिसाइज करोगे, to retire active life, to cease fighting, stop fighting, और to bury the dead people. आप बताती हूँ, बैगर डिस्क्रिप्शन का आएगा बेटा ये वाला, बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन। कमेंट्स लेट आते हैं एक तो आपकी क्लास में। सीज फाइटिंग, रोक देना, ठीक है, स्टॉप कर दो फाइटिंग को और छोड़ दो, जो हुआ दबा दो उसको, बात को जाने दो, ठीक है, जो हुआ उस बात को जाने दो, दबा दो भाई, छोड़ देते हैं किसी बात को, है ना। So that is called to bury the hatchet. जल्दी सेशन शेयर करते जाओ। कॉन्डोनेशन, कॉन्डोनेशन का मीनिंग क्या होगा? 57, कॉन्डोनेशन का मीनिंग क्या होता है? Refer to act of overlooking और forgiving an offence of transgression. तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन आएगा, वैसे आएगा नहीं ये वाला, ये वाला वर्ड मत करना, ये करो। जेनेटोलॉजी, ये बेटा आपका इंपॉर्टेंट है, स्टडी वाले कर लेते हैं सारे वर्ड्स, ठीक है, ये कर लें, स्टडी वाले सारे कर लें, वो वाला छोड़ दो, कॉन्डोनेशन नहीं है, कहीं नहीं पकड़ने वाले वो। Gerontology, gerontology refers to the study of children, refers to the scientific study of old age, refers to the study of games and sport, या refers to the study of birds. Hmm, इसका आंसर दो मुझे। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे चारों के चारे करेंगे, ठीक है, चारों के चारों वर्ड करेंगे। रेफर स्टडी ऑफ चिल्ड्रन क्या कहते हैं उसको? Yes students, refer to the study of children क्या कहेंगे उसको? अभी सारी studies, refer to the study of religion उसको क्या कहेंगे? Refer to the study of children pedology, ठीक है, क्या आएगा आपका? पेडोलॉजी। नेक्स्ट देखो, scientific study of old age, gerontology, ठीक है, gerontology, scientific study of age क्या हो जाएगा? नहीं आएगा, क्योंकि मुझे मैं बताती हूँ क्यों नहीं आएगा, क्योंकि ये जो वर्ड है ना इसके दो मीनिंग यहाँ पर निकल रहे हैं। Refers to act of overlooking, जब हम ज्यादा देखते हैं शिखा जी, और दूसरा ये आता है ऑफ फॉरगिविंग। फॉरगिविंग का मतलब क्या होता है? क्षमा करना किसी को, एंड ऑफेंस ऑफ ट्रांसग्रेशन। तो ट्रांस कुछ नहीं है ऐसा, ऐसे वर्ड्स मेरे को नहीं लगता आएंगे, बट आ गए तो तब भी पीडीएफ में दे ही रही हूँ, पढ़ लेना आप, ठीक है। बच्चों की तो पेडोलॉजी कहते हैं, ठीक है। अच्छा आगे आ गया रेफर स्टडी ऑफ चिल्ड्रन हो गया, refer to scientific study of old age gerontology, ये कर लो, जेरोंटोलॉजी आपका इंपॉर्टेंट है। ये बताओ स्टडी ऑफ रिलीजन क्या होता है? स्टडी ऑफ रिलीजन, चलो आ जाओ अब। Study of brain, very nice, लिखते जाओ बेटा। स्टडी ऑफ ब्रेन, ब्रेन की स्टडी करते हैं तो क्या कहते हैं उसको? चलो स्टडी ऑफ स्टार्स, ये वाले तो पता है ना आपको, ये वाले फेमस वन है, पेडोलॉजी, <laughs> बहुत बढ़िया। Study of language, study of language, <clears throat> और एक और वर्ड है आप लोगों का study of language, study of birds भी आता है, बर्ड्स आ जाता है, ठीक है, एंथ्रोपोलॉजिस्ट कहते हैं उनको। सो, एक और वर्ड था आप लोगों के लिए, स्टडी ऑफ बर्ड्स और एंथ्रोपोलॉजी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मिथोलॉजी, स्टडी ऑफ रिलीजन जो होता है उसको कहते हैं थियोलॉजी, ठीक है। स्टडी ऑफ रिलीजन क्या होता है बेटा? थियोलॉजी। सेशन को बेटा शेयर कर दो, जो नहीं पढ़ रहे ना उनको ये नहीं पता है एक क्लास में सब कुछ जो है क्लियर होगा। न्यूमरोलॉजी होगा, एस्ट्रोलॉजी होगा, एस्ट्रोलॉजी होगा, न्यूमरोलॉजी होगा, दोनों में से क्या डिफरेंस है अब वो आपको पता होना चाहिए। लैंग्वेज की स्टडी को लिंग्विस्ट किसको कहते हैं? एक वर्ड आता है बेटा आप लोगों का लिंग्विस्ट, क्या वर्ड आ रहा है? लिंग्विस्ट आता है। तो लिंग्विस्ट कहते हैं लैंग्वेज एक्सपर्ट को, ठीक है, याद रखिएगा एक वर्ड होता है लिंग्विस्ट, इसको कहते हैं लैंग्वेज एक्सपर्ट को। ये मैं क्लास जो है डिटेल में दूंगी आपको एक आगे चलकर। अच्छा यहाँ पर करते हैं, वो रिपीट था। सिमेंटिक्स, सिमेंटिक्स का मीनिंग क्या होता है? A spiritual person, social scientist, clever या लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट, या फिर क्या आएगा? सिमेंटिक्स, सिमेंटिक्स जल्दी से, एस्ट्रो, न्यूमरो, ये होता है। अच्छा अच्छा, जो कार्ड से स्टडी करते हैं, स्टडी ऑफ कार्ड्स जो होते हैं उनको क्या कहते हैं? सेशन शेयर नहीं होता, क्या हो गया? थक गए हो तुम लोग पढ़ते पढ़ते, हम पढ़ाते हुए नहीं थकी, अभी पढ़ते पढ़ते तुम लोग थक गए हो ना, बहुत सही तुम लोगों का। क्लेवर पॉलिटिशियन नहीं होगा, सोशल साइंटिस्ट नहीं होगा, स्पिरिचुअल पर्सन नहीं होता, लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट होता है। सिमेंटिक्स क्या होता है? लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट होता है। क्या होता है? लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट। हाँ हाँ हाँ, पीडीएफ रहेगा, पीडीएफ रहेगा जो मैं अलग से भी लिख रही हूँ ये बेटा पीडीएफ रहेगा, क्यों परेशान हो रहे हो? ये एडिट पीडीएफ रहेगा, ऐसा नहीं है कि वैसे मैंने पीडीएफ पहले रखा था क्लास से पहले, वो वाला नहीं, ठीक है। न्यूरोलॉजी, वेरी नाइस। ब्रेन की स्टडी को क्या कहते हैं? न्यूरोलॉजिस्ट। न्यूरोलॉजिस्ट होते हैं ना जो ब्रेन की स्टडी करते हैं, आपको दिमाग दिखाने जाते हैं। धर्म धर्मशास्त्र निशा, ये फनी एलिमेंट था क्लास में। चलो पढ़ो। नेक्स्ट वर्ड है सिनोनियम बताना है बेटा, एंटोनियम बताना है। Appropriate, relevant, unconnected, harmonious, cruel. 61। Appropriate आपका होता है जो कि रेलिवेंट हो, रिलेट करे, मटेरियल हो आपका, बिलोंगिंग हो, ये सारे क्या है इसके सिनोनियम है। तभी मैंने आप लोगों के लिए ना ये सारी क्लास रख दी है कि सच में ये जो आपको पीडीएफ मिल जाए इससे आप लोग सब पढ़ लें सिनोनियम्स, ठीक है। थक गए हो ज्यादा ज्यादा, चलो कोई बात नहीं, क्या करें मैं इसमें। कार्डियोलॉजिस्ट क्या होते हैं? कार्डियोलॉजी, कार्डियोलॉजिस्ट होते हैं जब आपके हार्ट की स्टडी करते हैं, आप कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाते हो आप लोग, है ना, आप लोग कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाते हो किस चीज के लिए? अपनी हार्ट की, हार्ट की, ब्रेन की करनी हूँ मैं, हार्ट की स्टडी करवाने के लिए। आपके दिल में कुछ ना प्रॉब्लम हो, दिल में प्रॉब्लम क्या होती तुम लोगों को, क्या ही प्रॉब्लम होगी तुमको, ठीक है। तो हृदय से जो भी संबंधित होती हैं परेशानियां वो आप लोग जाते हो कार्डियोलॉजिस्ट के पास। न्यूरोलॉजिस्ट आपको क्लियर हो गया। अच्छा ये बताओ मुझे, जब जो एक कान में प्रॉब्लम होती है वो वाले डॉक्टर्स कौन से होते हैं? कान में जो प्रॉब्लम होती है उसकी डॉक्टर कौन से होते हैं? दांत वाले प्रॉब्लम के डॉक्टर्स कौन से होते हैं? अलग अलग है ना, अलग अलग हैं कि नहीं है? गायनोलॉजिस्ट क्या होता है? गायनोकोलॉजिस्ट क्या होता है बेटा? गायनी के पास जाते हैं, फीमेल जाती है गायनी के पास, क्यों जाती हैं? जो औरतों से संबंधित परेशानियां होती हैं फीमेल से संबंधित वो जाते हैं, ठीक है। ऑर्थोपेडिशियन होता है एक, ठीक है। तो अलग अलग हैं आपके डॉक्टर्स, अलग अलग होते हैं। तो इसका भाई बिलोंगिंग हो जाएगा। एंटोनियम बताना है, आप तो बड़े आराम से गेस कर लोगे। रेलिवेंट, अनकनेक्टेड, हारमोनियस या फिर क्रूअल, क्या हो जाएगा इसका एंटोनियम 61 का? What will be the antonym? Antonym of 61 unconnected होगा, ठीक है। करेक्ट एंटोनियम क्या हो जाएगा? अनकनेक्टेड हो जाएगा। क्लियर? सिनोनियम कनेक्टेड है तो अनकनेक्टेड हो जाएगा। क्लियर है? चलें अब आगे, चलो। Boorish, plain, aggressive, ornate, shining, very.
जो थोड़ा सा क्या होता है, टफ होता है। बेरिक्यू होता है जब कोई चीज जो होती है टफ होती है, दैट इज कॉल्ड बेरिक्यू। तो प्लेन कोई चीज होना, दैट इज कॉल्ड, ठीक है। कोलिजन, कोलिजन बताओ क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है। कोलिजन पढ़ लो, कोलिजन वर्ड आपको आ सकता है। थक गए हो, बहुत ज्यादा थक गए हो तुम लोग पढ़ते पढ़ते। अभी सवा दो हुए हैं बेटा, तीन घंटे क्लास थी ये, दो घंटे ही तो कंप्लीट हुए हैं आपके। बट मुझे लगता है आगे से जो भी मैराथन रहेगी ना आपकी इंग्लिश की, दैट विल बी टू आवर्स। मैं आपको इससे ज़्यादा मैराथन नहीं दूंगी अब इंग्लिश, दो घंटे से ज़्यादा आपको कोई क्लास नहीं है मैं इंग्लिश की दूंगी, क्योंकि मुझे पता है ना बहुत सारे ऑप्शंस दो मैम, किसके ऑप्शंस दूँ तुम्हें, ये ऑप्शंस नहीं है। ये देखो ये सिनोनियम लिखा है मैंने, ये सिनोनियम्स है बेटा उसके पीछे, ठीक है। और 61 के वो देखो ऑपिटेंट के ये थे आपके, ये सारे आपको मैं बता रही हूँ, ये वाला जो है ये सिनोनियम्स है। आपको क्वेश्चन में एंटोनियम बताना था। अब आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन करते हैं। कोलिजन, कोलिजन क्या होती है? कोलिजन क्या होता है? टक्कर हो जाती है। अब 63 पर आ जाओ अब जल्दी से क्वेश्चन पर। हो, कोलिजन क्या होता है? जब टक्कर हो जाता है। कोइंसिडेंस, कोलिसेंस, क्रिब होना, एक्सीडेंट होना। तो बेटा हमने एंटोनियम देना है, एंटोनियम्स फाइंड आउट करना है, सिनोनियम नहीं लेकर आना। अब गलती मत कर देना सिनोनियम की। सेशन शेयर करो जल्दी से। एक्सीडेंट, कॉलिसेंस या फिर कोइंसिडेंस होना या फिर क्रिब हो जाना। कोइंसिडेंस हो गया यार, एक्सीडेंट हो गया। जब ऐसे टक्कर होती है तो वो कोलिजन में ही आएगा, वो किसमें आएगा? कोलिजन में ही आएगा, तो आपका कॉलिसेंस होगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? कॉलिसेंस हो जाएगा। वर्ड क्या आएगा? क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पे सारे वर्ड देखते हो, क्रिब भी क्या हो गया, झटका सा लग गया, कोइंसिडेंस होना, अचानक से कोई चीज हो जाना, एक्सीडेंट हो जाना, कॉलिसेंस होता है। नेचुरल चीज ना हो, ठीक है, जो डिसाइडेड हो, जो चीजें डिसाइडेड हो। डेफरिएंशियल, डेफरिएंशियल का मीनिंग क्या होता है? डिफरेंट नहीं होगा, याद रखना। डेफरिएंशियल का मीनिंग क्या हुआ? डिफरेंट नहीं होता। आपको डेफरिएंशियल पढ़कर लगे कि भाई नहीं मैम वो है तो वो नहीं है। जल्दी से बताओ। हो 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 64, different, arrogant, drab, delaying. Antonym बताना है और क्वेश्चन आपको आएंगे, वोकैबुलरी आती है, टफ ही लेकर आई हूँ। एरोगेंट होगा, फ्रेंडली होता है, डेफरिएंशियल होता है फ्रेंडली, ठीक है। फ्रैंक सा कोई इंसान हो जो कि एडजस्टमेंट वाला हो, ठीक है। डिलेइंग नहीं आएगा, ड्रैब नहीं आएगा, डिफरेंट नहीं आएगा, एरोगेंट आएगा। नेक्स्ट देखो, रिस्पेक्टफुल होता है, डिफरेंट, एरोगेंट, ये अच्छा कोई इंसान जो होता है रिस्पेक्टफुल होता है उसको कहते हैं, ठीक है। Deleterious, deleterious, healthy, advantage, advantages, harmful, beneficial. 65 का क्या आंसर हो जाएगा? 65। ओके गाइस, 65 का क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ।
65 का आंसर क्या है? हेल्दी, बेनिफिशियल, एडवेंचरस या फिर एडवांटेजियस, एडवांटेजियस होना है ना, एडवांटेज हो किस चीज की आपको। Very nice, good, okay. Healthy, beneficial, adventurous या हार्मफुल। देखो सिनोनियम जो होगा 65 का वो आपका बनेगा हार्मफुल, डेलिट्रियस। आपको पता है कुछ कुछ ना, आपको आपने कभी वो पीने वाली शीशीज दे, शीशीज कह रही हूँ यार, वो देखिए आपको जब डॉक्टर कोई भी प्रिस्क्रिप्शन देता है उसकी दवा की, है ना, तो वो जो शीशी होती है, बॉटल होती है, उसको लिखा होता है दैट इज डेल्ट्रियस। डेल्ट्रियस का मतलब होता है जो हार्मफुल है, ठीक है। तो ये सिनोनियम। अगर इसका मैंने एंटोनियम कह दूं, अब इसका बेटा आप मुझे एंटोनियम बताओ, इसी क्वेश्चन में एंटोनियम बता दो। चलो एंटोनियम सिनोनियम दोनों करने हैं ना, इसका मुझे एंटोनियम बता दो जल्दी से मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कर लो जल्दी से। हम्म, क्या हो जाएगा antonym? Deleterious, harmful, beneficial, adventure, advantages तो नहीं आएगा, हेल्दी आया क्या आएगा? डेलिट्रस। एंटोनिम बताना है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। हेल्दी, हेल्दी नहीं बेनिफिशियल, हाँ हेल्दी, बेनिफिशियल, एडवांटेजेस, ये सारे इसके एंटोनियम हैं और इसके ये सिनोनियम था हार्मफुल। चलो next, heretic, heresy, heretic, heretic सुना होगा आप सभी, हेरेटिक वर्ड सुना है कभी किसी ने? हेरिट, हाँ अच्छा, हेरिटेज है मेरी हेरिटेज। अच्छा हेरिटेज का मतलब क्या होता है, चलो नहीं पता हो तो हेरिटेज एक वर्ड आता है ना, हेरिटेज है मेरी विरासत है, है ना। Other three are synonym antonym. Very nice Kiran, बहुत सही। चलो लग तो रहा है पढ़ रहे हो। हेरेटिक, क्लेवर, कंफर्मिस्ट या फिर आपका बिलीवर आया है, डिसेंटर। अभी मैंने क्लेवर के लिए, जिसके लिए मैंने एक वर्ड दिया था श्रूड, ठीक है, मैंने क्लेवर के लिए आपको सिनोनियम दिया था। अभी बेटा क्लेवर के लिए राजे क्या दिया था, सिनोनियम दिया था। तो क्लेवर का सिनोनियम क्या हो जाएगा, कैनी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्लेवर का सिनोनियम आपका कैनी हो जाएगा। याद है मैंने करवाया है अभी पीछे पीछे, कुछ बच्चे क्लास छोड़ भी गए हैं ना वो वाले। क्लेवर का कैनी करवाया था मैंने, है ना। अब यहाँ पर देखो हेरेटिक का क्या हो जाएगा, तपस्वी तो नहीं होगा हेरेटिक, देखो डिसेंटर होता है, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा, डिसेंटर। सिनोनिम क्या होगा, डिसेंटर्स। अच्छा क्या हो जाएगा, डिसेंटर हो जाएगा। कंफर्मिस्ट भी नहीं होगा, डिसेंटर होगा। जल्दी से दो मुझे, क्या हो जाएगा सिनोनिम, क्या होगा इसका?
डिसेंटर ले सकते हो, जिसको किसी, देखो आप सभी कहीं ना कहीं डिसेंटर हो, ये याद रखो। ये मैं आपको वर्ड करवा देती हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, डिसेंट हेरेटिक वाला, ये बेटा बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, रिपीट हो सकता है। हेरेटिक जो होता है आप याद रखिए, अधर्मी कई बार कह देते हैं, हाँ इधर्मी विधर्मी क्या होता है मैं बता देती हूँ आपको निशा। जो हेरेटिक होता है ना, देखो कई बार होता है कि हम लोग धर्म की कुछ बातों पर नहीं विश्वास करते। अब मैं बहुत ज़्यादा अधर्मी हूँ बाय नेचर, मैं सारी चीज़ों पर विश्वास नहीं कर सकती। मैं ये विश्वास कर सकती हूँ भगवान है, अब मैं इतना नहीं विश्वास कर सकती भगवान ये चाहते हैं, भगवान ये कहते हैं ये मत करो वो मत करो, तो ये सारी चीज़ों पर मैं नहीं कर सकती। सोमवार को ये करो, मंगलवार को ये करो, बुधवार को ये करो, ये अब करते हैं, घर पर है तो करना पड़ता है आपको, याद रखिएगा। तो डिसेंटर का भी वही काम है, हम लोग इसको कह सकते हैं आउटकास्ट कह सकते हैं। एक वर्ड आता है आउटकास्ट, ये कास्ट से बाहर कर दो, ये नहीं बात मानते ही है, ये लड़की नहीं मानती तो बाहर करो इसको, बाहर करो, आउटकास्ट वर्ड ले लो, ठीक है, इसको कास्ट से बाहर कर दो, कास्ट के से बाहर कर दो, ये तो बात मानती नहीं है, अधर्मी है, हेरेटिक है, डिसेंटर है। तीन हो गए, तीन वर्ड्स आ जाएंगे। चलो जिजून, जिजून, जिजून का मतलब क्या होता है? नैरो, सिंपल, बोल्ड, मैच्योर। ओ जिजून, अच्छा ये छोड़ो, नहीं आ रहा आपको, नहीं आ रहा, समझो कि ये वर्ड नहीं आ रहा आपको, जिजून नहीं आता है ना, सोच लो कि ये नहीं आता आपको वर्ड। तो निशा कैसे याद करेंगे? वीरेंद्र कुमार, सुमन जैन, किरण, हाँ जी, बस यही रह गए हो, गए खत्म, टाटा बाय बाय हो गई तुम लोगों की। जल्दी से बताओ, जिज्यून है, नैरो है, बोल्ड है या क्या है? कोई इंसान जिज्यून है भाई, कोई इंसान क्या है? जिज्यून है। जिज्यून का अब कौन सा नहीं, देखो बेटा ये देखो ध्यान से, ये अगर ध्या, ध्यान से देखती हो लड़की कितनी सिंपल सी लग रही है ना, सिंपल सी है लड़की, मेच्योर है वो तो नहीं। जिज्यून याद रखना है, जूजू करती रहता है, जूजू करता रहता है मतलब कुछ भी नहीं पता लगता। बहुत बढ़िया, हेरेटिक, सिंपल सा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेच्रीमॉस। लेच्रीमॉस बेटा ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, ये चंडीगढ़ में जो पीजीटी का पेपर रहता है, टीजीटी का पेपर रहता है, वो वाला आप लोगों का मैं लेकर आई थी, ठीक है। वो सेट मैंने कहा कि सारे जनरल पेपर लेकर आऊंगी मैं, जनरल जो भी इंग्लिश आएगी, टीजीटी, पीजीटी, पीआरटी और एनटीटी की जो भी प्रीवियस ईयर की इंग्लिश थी मैं सारी ले आई इस क्लास में। मैंने कहा कि आप लोगों को कोई भी लेवल आ जाए तो you should be you know ready for that, है ना, तो वही लेवल लेकर आई। तो लेच्रीमॉस, तो लेच्रीमॉस का क्या हो जाएगा? टीजीटी के सारे थे मेरे पास ज्यादातर, तो बेटा कौन से थे? टीजीटी के थे। तो टीजीटी के जब मैं लेकर आई हूँ क्वेश्चन पेपर तो उसमें जो जनरल इंग्लिश है वो सारी ले आई मैं दस नंबर की।
पीआरटी के तभी मैंने प्रीवियस ईयर लिया, अभी मैंने सारे प्रीवियस ईयर उठाए हैं, दैट्स वाई आपको बहुत ज्यादा क्या लगता है, टफ लगता है, ठीक है। लेचरीमोस क्या होता है? लेचरीमोस देख रहे हो, वो है बेचारा लाचार सा, तो लेचरीमोस होता है जो इंसान क्या हो, क्राई करता रहे। रिडिकुलस तो हम हैं, हम तो हंसाते ही रहते हैं, हँसते रहते हैं। सिली तो हम हैं, कॉमिक तो हम हैं, tearful will be the right one, ठीक है। सिनोनिम बताना था, हो जाएगा synonym. Next question, Ramesh called dash Suresh yesterday. Ramesh ने किसको बुलाया? सुरेश को बुलाया yesterday. Called off, called on, called out, called for, ठीक है। क्या आ जाएगा बेटा? एक तो ना आपको ये पढ़ना पड़ेगा, call out, call out, call on, meaning बताओ कॉल आउट और कॉल ऑन का, इसमें क्या आएगा? हम्म, nice nice, 69। Called on, carry on रखना किसी चीज को, very nice Suman, very nice, on, ठीक है। कॉल्ड आउट होता है बुलाना, पुकारना, कॉल्ड आउट क्या हो जाएगा? पुकारना किसी को। वी शुड अबाइड, अबाइड के साथ हमेशा याद रखिएगा रूल्स के लिए अबाइड क्या होता है, अबाइड के साथ कौन सा फ्रेजल वर्ब आता है? We should abide, abide dash the rules, we should dash the rules, of, on, by, from, क्या आ जाएगा? रूल्स को क्या करना चाहिए हमें? कैरी करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए। तो अबाइड ऑफ होता है, अबाइड बाय होता है स्टूडेंट्स, अबाइड ऑफ होता है या अबाइड बाय होता है? सेशन शेयर करो बेटा, वो स्टूडेंट्स को इकट्ठा करो कि उनको पता चल जाए कि ये क्लास पूरी मिल रही है आपको। अच्छा लगे सेशन को शेयर भी किया करो, लाइक भी किया करो, जो लाइक कर दो, चलो। फ्रॉम नहीं होगा, नहीं, अबाइड ऑफ भी नहीं होता। मेरे कहने का मतलब है हमें ना रूल्स को फॉलो करना चाहिए। अबाइड बाय, एक आएगा we should follow the rules, क्या आएगा? We should follow the rules. जो फॉलो करना होता है वो क्या होता है? फॉलो करने की इंग्लिश क्या होगी भाई? इसके लिए आपके पास फ्रेजल वर्ब होती है, तो क्या है फ्रेजल वर्ब आपकी? हम्म, चलो गाइस बहुत बढ़िया।
अब खुले। हाँ जी बच्चे, अबाइड का मतलब बेटा अबाइड बाय होता है हमेशा, याद रखना। अबाइड के साथ क्या लगता है? बाय लगता है। That is mean abide by the rules, मतलब to follow something, follow the rules, ठीक है। हम्म, तो भाई क्या हो जाएगा? बाय। अबाइड के साथ हमेशा बाय लगाना है आपने, ठीक है। अबाइड बाय होता है फॉलो करना। इंग्लिश करनी है और जितने दिन रह गए हैं ना, अब रोज की रोज मेरी क्लासेस लो। ट्यूसडे से मैं कहूंगी, मंडे नहीं आऊंगी मैं, क्यों झूठ बोलूँ तुम लोगों को। ट्यूसडे से मेरी लगातार क्लास होगी, दो बजे है क्लास मेरी, ठीक है। दो बजे टू पी एम वाली क्लास ले लेना। हर एक टॉपिक करना है हमने अब, ठीक है, कोई टॉपिक रहना चाहिए। Next, Dhoni is not accustomed dash Virat Kohli's antics. Accustom नहीं करना चाहिए उसको, मिक्स नहीं करना चाहिए। तो अकस्टम टू होगा, कोहली बाय होगा, अपॉन होगा, एट होगा। टफ है ना, अब आगे आगे टफ आता है, टफ आता है तो भागते हैं क्वेश्चन, ठीक है ना। अगर टफ क्वेश्चन आएंगे तो हम लोग मैम कर ही नहीं पाते, हमारे में पता नहीं क्यों इतनी अच्छी क्वालिटी है। अकस्टम्ड के साथ टू आता है, अकस्टम विद होता है, टू होता है, एंटिक्स होता है। देखो अकस्टम्ड विद आ सकता था, अकस्टम्ड टू आ सकता है, दो होते हैं, याद रखिएगा। जैसे मैंने कहा था एग्री होता है, एग्री टू होता है, एग्री अपॉन होता है, एग्री विद होता है, एग्री विद होता है, एग्री टू होता है ना। वैसे ही अकस्टम्ड टू होता है, अकस्टम्ड विद होता है। हम्म, क्लास कैसी लगती जा रही है जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे। Dhoni is not accustomed to Virat Kohli antics की बात की है, एथिक्स होना चाहिए था यहाँ पर, ठीक है। तो उसके विचारों पर टू आएगा यहाँ पर। अगर ये कहा जाता अकस्टम्ड ओनली विराट कोहली होता तो मतलब क्या है, उसको विद हम लोग यूज करते, ठीक है, तो टू आएगा यहाँ पर। चलिए आगे चलते हैं। We must adhere dash the laws of the land. Adhere to accept करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा, फिर से आ गया adhere at, adhere with, adhere from. देखो लॉज ऑफ द लैंड के साथ, रूल जो भी लैंड के हैं उनके साथ हमको सेटिस्फाई होना पड़ेगा। चलिए शेरनी ऑफ गौरव सर, वाह वाह तेरी, वाह तेरे बेटा। <laughs> ये कैसे नाम रखते तुम लोग हैं, तुम्हारा नाम क्या असली पहले ये बताऊं मुझे। शेरनी of Gaurav sir. Adhere to, देखो सेटिस्फाइड होते हैं ना, तो सेटिस्फाइड टू होगा या फिर सेटिस्फाइड विद होता है। Adhere with the laws of, adhere with the laws of 72 का बेटा अडहेर टू होता है। अडहेर के साथ टू लगाते हैं, विद नहीं लगाएंगे, याद रखना। Okay, it was him who stole my pen, ये वो था जिसने मेरा पेन चुराया। एरर बताओ इसमें क्या है।
दो आपको ऑप्शन दे रही हूँ, इनमें से ये बताओ मुझे दोनों में से कौन सही है, दोनों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है। देखो याद रखो, आई लाइक हिम होता है, है ना। तो बच्चा मुझे एक बात बताना, आपने कभी क्या कभी ये वाला सेंटेंस लिख सकते हो, आई लाइक हिम कहोगे या आई लाइक ही? दोनों में से कौन सेंटेंस सही है, ए या B? Which one is the right one? I like him होता है, आई लाइक ही होता है? जल्दी से बताओ, जल्दी से बेटा आंसर दो मुझे। आई लाइक हिम होता है, आई लाइक ही होता है। अब मैं ना सच में अब मैं स्पीड पकड़ रही हूँ क्योंकि आधा घंटा है और सौ क्वेश्चन थे मेरे, अभी मैं कितने क्वेश्चन में पहुंची हूँ तुम लोगों को समझाते समझाते देख लो कितना टाइम लग रहा है। सेवेंटी थ्री, अभी थर्टी, इट वाज ही होता है, ठीक है। सो, हमारा सब्जेक्टिव प्रोनाउन यूज होगा। कौन सा प्रोनाउन यूज होता है यहाँ पर? सब्जेक्टिव प्रोनाउन। जब मैंने क्लास लगवाई थी ना बैच में तो वो सारे रूल्स मैंने करवाए हुए हैं, तो इट वाज ही होगा, ठीक है। एरर पता लग गई, इसमें से आप लोगों का क्या आ जाएगा, ये गलत हो जाएगा। हिम जो है वो सही होता है, ही गलत होगा। ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन हिम है, ही जो होता है वो सब्जेक्टिव प्रोनाउन है। ये क्लियर हो गई बात आपको। चलिए next, whom do you think is the best actor? Whom do you think होता है? नहीं, यहाँ पर क्या आना चाहिए, हुम की जगह क्या आना चाहिए? अब अपने जो कमेंट्स हैं वो जल्दी जल्दी करो, हु आना चाहिए, जल्दी से बताना है। You can take either of the four books, either of, you can take off the four books, you can take the four books, तो आइदर ऑफ नहीं आना चाहिए यहाँ पर, ठीक है, ये गड़बड़ी होगी। Let you and I play here, तो क्या आएगा? Anil very good afternoon, Salma Khan बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या आंसर होगा अब? सेवेंटी फोर छोड़ दिया तुम लोगों पर आंसर तो सेवेंटी फोर, सेवेंटी सिक्स, हु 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 बहुत बढ़िया। कैसी हो? मैं बढ़िया हूँ भाई। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन का क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन? एरर कहां पर है? Let you and dash play here, let me and you, you and me, क्या आएगा? You and I. Very good evening Satya. Satya कह रही हूं मैं, सोफिया लड़की का नाम है, मैं कह रही हूँ Satya. Oh my god, comic things, comic. चलिए लेट यू एंड आई, हम्म बहुत बढ़िया। सोफिया क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन? इतना अच्छा नाम है उसको मैं कह रही हूँ सत्या, मेरा दिमाग देखो। थर्ड में क्या है? एरर है। थर्ड ऑप्शन में क्या हो जाएगा? एरर हो जाएगी, यू एंड मी आ जाएगा। नेक्स्ट करो, a fat chance, a fat chance बेटा अब खत्म, सारे इडियम्स हैं। इसके बाद आपके जितने क्वेश्चंस हैं सबके सब मैं इडियम्स पर लेकर आ रही हूँ अब, ठीक है। रेडी? आफ्टर दिस अब हम लोग कर रहे हैं इडियम्स की प्रैक्टिस।
आपको जो पीडीएफ मिले तो वो बहुत सुंदर पीडीएफ मिले, मैं ये चाहती हूँ, ठीक है। तो ये लो, ये अलग से कर दिया है। कौन कौन रेडी हो इडियम्स करने के लिए, हाथ खड़ा करो। जितने इडियम्स हैं वो कर लेना। एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में कर दो, हाथ खड़ा कर दो कि मैम इडियम स्टार्ट कर दो जल्दी से, बस खत्म। फिर उसके बाद मैं ज़्यादा तुम लोगों को टाइम नहीं लूंगी अब, क्योंकि मैंने ना जिससे बच्चे, उससे बनवाई थी अपने, ठीक है ठीक है, जिससे बनवाई थी ना मैंने पीपीटी, तो उसने बेचारे मेरे को हंड्रेड प्लस जो थे वो टाइप कर कर दिए थे, तो उसकी भी मेहनत बेकार ना जाए। कल मैंने सारे भाई क्वेश्चन आपके सेट किए हैं, मेरी मेहनत बेकार ना जाए, तो पूरे का पूरा पीडीएफ पढ़ाया जाए आपको, मैं चाहती हूँ इस क्लास में, है ना। चलो भाई बताइए, रेडी ईडियम के लिए प्रैक्टिस करें? चलो शिजुका, <laughs> शिजुका आ गई है, सोफिया आ गई है, बहुत बढ़िया। जितने बच्चे हैं भाई जल्दी से सेशन को शेयर कर दो। Fat chance, crude remark, very strong possibility, very little possibility, strange remark. Very strong remark होगा, सॉरी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है किस चीज की, तो वो फैट चांस होता है, नहीं कि हाँ। 77 बेटा लिटिल पॉसिबिलिटी होती है, that is called a fat chance है हमारे पास। क्या है हमारे पास? फैट चांस है। क्लियर? हाँ या ना? C option. अच्छा मैं बैठ कर पढ़ा सकती हूँ ना, कोई आप लोगों को तो प्रॉब्लम तो नहीं है ना, ये बताओ मुझे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Hold out the olive branch, to nurture nature, surrender करना, to present an offer of peace, to deceive other. Hold out the olive branch बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यूज आपने सुने भी नहीं होंगे तो पता तो है आपको सत्यम, कि सोचो उसकी बेचारी की मेहनत चली जाएगी <laughs> है ना, तो that's why. चलो जल्दी से बताइएगा क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन। ऑलिव ब्रांच मैं आपको होल्ड आउट कर रही हूँ, पकड़ी हुई है मैंने ऑलिव ब्रांच, तो प्रेजेंट कर रही हूँ एक ऑफर ऑफ पीस को, ठीक है। ऑलिव ब्रांच, ऑलिव ऑयल आप लोगों को पता है यूज करते हैं हम लोग, तो that is offer of peace, peace मिलता है। To keep the wolf from the deer, ओहो डूर, देखो देखो मैं पढ़ रही हूँ, मैं ऐसे पढ़ूंगी पेपर भी, ठीक है, और आप भी ऐसे पढ़ते होगे कि नहीं? सेशन शेयर होगा कि नहीं होगा अभी? नहीं होगा ना। चलो, to keep the wolf from the door, to get enough to keep one alive, to entertain करना फ्रेंड्स को, वंस फ्रेंड को अपने, या to get support from one's enemy, to retain from one's position in one's business. हाँ जी, 79 ए ऑप्शन गलत, A option 79, to get enough to keep one alive, to keep the wolf from the door, तो यहाँ पर आएगा to get enough to keep one alive, यहाँ पर डूर नहीं होना चाहिए, डियर होना चाहिए था। मैं इसको चेक करेंगे हम लोग एक बार, इसको भी चेक करना पड़ेगा, ठीक है। चलो, to be on an even keel, to be on an even keel पर आना, तो इसका क्या मतलब, कील के नील, ये गलत हो गया है ये बेटा, ये गलत है, ईडियम रहने दो।
टू क्राई वुल्फ, रहने दो, वो गलत था, नहीं जो गलत है उसको क्यों कराना। चार बजे अनिल, आ, हाँ दो से तीन, दो से तीन मेरी क्लास होगी आपकी, कौन सी होगी ये याद रखो, टू टू थ्री मेरी जो क्लास होगी आप लोगों की होगी, वो कौन सी क्लास मैंने बताई आपको, हाँ जेबीटी की। थ्री टू फोर किसका किसका CTET अभी नहीं क्वालिफाई, जिसका नहीं क्वालिफाई CTET की क्लास में मिलना मुझे, ठीक है। To turn pale, to be astonished, to what is most important, to give false alarm. To cry wolf क्या हो जाएगा, ये तो आते होंगे क्वेश्चंस, ये तो आएंगे अब के नहीं आते, बी भी नहीं आता क्या आपको अभी सिलेक्ट करना। To cry wolf, okay, false alarm, alarm देना, ऐसे ही फालतू के बोलते रहते हो जब भी देखो रोती रहती है। Cry wolf, cry over spilt milk, ये तो आता है भाई, मेरे बहुत अच्छे स्टूडेंट्स को आता है, जल्दी से बेटा। क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क, जो हो गया उसके ऊपर रो रही हो, जो गिर गया उसके ऊपर रोना, कंप्लेन अबाउट द लॉस और फेलियर, टू स्पॉइल मिल्क नहीं होगा, B option. Next question, cry for the moon, moon के लिए क्राई करना शुरू कर दो, जो चीजें आप तुम्हारे, hi so sweet of you Sophia, सच में थक गई हूँ अब तो मैं, चलो फिर भी करवा कर जाऊंगी पूरे में। क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क ये हो गया। Cry for the moon, cry for the moon क्या होता है, हम लोग मून के लिए रोते हैं, तो मून के लिए कब रोते हैं, जो चीजें हाथ में नहीं है ना उसके लिए रोना शुरू कर देते हैं। आईफोन चाहिए, आईफोन चाहिए हमें, आईफोन के पहले तुम्हारा नोकिया ले सकते हो तुम, ग्यारह सौ का तुम्हारे ऊपर छोड़ दिया जाए तो नहीं ले सकते ना। Wish for something accessible, impossible के लिए विश करते हैं। You are crying for the moon, use कर लेना इसके लिए। Bed of roses, dull life, very soft bed, full of joys, full of joys, ठीक है। Next, take with a pinch of salt, किस चीज को लेना, पिंच ऑफ सॉल्ट के बराबर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन, जल्दी जल्दी कमेंट आने चाहिए मुझे। Take with pinch of salt, तो क्या हो जाएगा बेटा answer, take with a pinch of salt. To be a little happy, to accept without doubt, related to food, little happy होना, लिटिल सैड होना। 85, to take with pinch of salt, to take pinch of salt क्या हो जाएगा बेटा, to take pinch of salt, hmm, little happy, little happy, ठीक है चलिए, विदाउट डाउट। चलो, लेफ्ट नो स्टोन अनटर्न्ड, तो ये तो आपको आएगा, did very irrelevant thing, used all available means, took no pains, restore to, हर एक चीज करना, अवेलेबल जितना हो सके जो कर सकते हो अपना बेस्ट देना। मैंने अपना बेस्ट दिया तो क्या आ जाएगा, लेफ्ट नो स्टोन अनटर्न्ड, मैंने कोई भी स्टोन नहीं छोड़ा अनटर्न्ड किए बिना, ठीक है। Next question, a pig in a poke, 87 का क्या हो जाएगा right option, a pig in a poke, accept deal in pressure, accept deal without knowing details, accept deal after analysis, या फिर accept deal due to threat. A pig in a poke, हाँ बहुत बढ़िया। A pig in a poke, accept करना डील को विदाउट नोइंग डिटेल्स, ठीक है। ऐसे काम करो तुम लोग। जब हम लोग किसी, अ, वो कर लेते हैं, जब हम लोग क्या करते हैं, what we are doing, we are doing pig, uh, in a poke, मतलब क्या है, जब हम लोग किसी भी चीज को ऑनलाइन क्या करते हैं, बाय करते हैं, तो विदाउट फीडबैक पढ़े, जैसे मैं करती हूँ हमेशा, ठीक है, तो उसको कहते हैं pig in a poke, accept करना किसी चीज को विदाउट डिटेल्स जाने बिना। Green thumb, one has a green tattoo on thumb to have a natural interest in gardening, gardening या one is artistic. Natural interest होता है आपका गार्डनिंग में, गार्डनिंग आपको बहुत अच्छी लगती है करनी, तो वो क्या होती है, वो क्या होता है, वो आपका होता है ग्रीन थंब। ओके, नेक्स्ट देखो, turn the tables, to reverse the condition, to welcome, to take revenge या फिर गिव वार्निंग। रिवर्स कर देना, चेंज कर देना, कर दूँगी बेटा एक मिनट में करवाने दो, उसके बाद मैं आपको लास्ट में करती हूँ, ठीक है। उसके बाद small fry, a small creature, humorous, peon या फिर person of thing of little importance. ये स्मॉल फ्राई है, ये क्या है मेरे लिए, ये स्मॉल फ्राई है। जल्दी से बताओ ये क्या है मेरे लिए, स्मॉल फ्राई है। हम्म, ये मेरे लिए क्या हो गया, ये मेरे लिए स्मॉल फ्राई हो गया। वेरी नाइस। हम्म, ये मेरे लिए क्या हो गया, मेरे लिए स्मॉल फ्राई हो गया। स्मॉल क्रिएचर, ह्यूमरस है, पियोन है या फिर आपका person of thing of little importance, क्या हो जाएगा? यस गाइस, हम्म, 90 का देखो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा आपका पर्सन और thing with little importance, small fry thing for me, है ना। लो आकांक्षा, कितने बच्चे, कितने बच्चे कह रहे हैं 85 का आंसर दे दें, है ना। Take with a pinch of salt, little sad, little happy, happy बेटा गलत है आपका, एक्सेप्ट विद डाउट, ठीक है, डाउट के साथ एक्सेप्ट करें। Pinch of salt, pinch of salt में थोड़ी सी आपको डाउट रहे, सॉल्ट रहे आपके मन में, खटास सी रहना कि यार इसके ऊपर मैं कर तो रही हूँ विश्वास कि ऐसा बंदा है या नहीं है, ठीक है। ग्रीन थंब हो गया, टर्न द टेबल्स हो गया, स्मॉल फ्राई हो गया। चलो बाय हुक और बाय क्रुक मतलब क्या है, हर एक चीज करना जैसे मर्जी करो, बाय हुक और बाय क्रुक, जैसे मर्जी करो, करो किस चीज को, तो that is called by hook और by crook, by permission, by any means, ठीक है। क्या आएगा, बाय एनी मींस आएगा, बाय नोबल मींस नहीं है, कैसे भी करो तो करो, तैयारी करो, बाय हुक और बाय क्रुक, ठीक है। बैकस्टेयर इन्फ्लुएंस, आपके ऊपर कौन सा इन्फ्लुएंस है, बैकस्टेयर्स का, बैकस्टेयर्स वाले लोगों का इन्फ्लुएंस है, पीछे वाले लोगों का। Secret and unfair, deserving, political influence, backing influence, backing influence will be the right one, ठीक है। आपका क्या आएगा, आ, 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 नहीं नहीं नहीं, डी नहीं होगा बेटा, सी होगा इसका। सीक्रेट एंड अनफेयर इन्फ्लुएंस होगा। सीक्रेट एंड अनफेयर इन्फ्लुएंस को कहते हैं बैकस्टेयर इन्फ्लुएंस। आपको रहस्य कहाँ से पता चलते हैं? पीछे वाले लोगों से पता चलते हैं ना, पीछे कोई बैठा होगा उसको पता होगा सारी चीजें। तो सीक्रेट वाला याद रखना, वहां से आपको याद रखना है। 92 का आपका सी आएगा, ठीक है। चलो on the wane, on the wane का मतलब क्या होता है? Growing less at its peak, at rock bottom या फिर ग्रोइंग मोर। तो growing less, on the wane क्या होता है? कोई चीज कम ग्रो करती हो तो वेन में है, ठीक है। आकांक्षा जी, स्वाति जी, सत्यम जी, चलिए next. Cut to the quick, annoyed, surprise, irritated, hurt intensely. Cut to the quick, hurt होना, कट टू द क्विक, हम्म, बस हर्ट होना। इंटेंसली आप क्या होते हो? हर्ट होते हो, that is called cut in cold blood. Blood ये तो आ सकता है। सोफिया ये इडियम्स हैं बेटा, इडियम्स, इडियम्स हैं, मैंने आपको लिखा भी था अभी, ठीक है, कि सारे मुहावरे हैं, तो मुहावरे का मीनिंग तो यही होगा ना। In cold blood, ruthlessly, boldly, coldly या फिर डेलिबरेटली। कोल्डली होता है जब बहुत ज्यादा रूड आप बात करते हो Sophia. In the cold blood, <clears throat> cold बात करना, कोल्डली बहुत ज्यादा है ना, आप बहुत ज्यादा कोल्ड रिप्लाई करते। क्रोकोडाइल टीयर्स, ये तो आ जाएगा स्टूडेंट्स। क्रोकोडाइल टीयर्स क्या होते हैं? What do you mean by crocodile tears? भाई रोती हैं, कहते हैं रोते हैं कौन से? मगरमच्छ के आंसू। Very sad, true tears, insincere tears. Tears हैं सारे, बट कैसे टीयर्स हैं बेटा आपके? सारे क्रोकोडाइल टीयर हैं। ये कौन आंसर देगा मुझे इसका? 96 का क्या आंसर हो जाएगा, जल्दी से बता दो। देखो 3 घंटे मेरी अब कमर दुखने लग पड़ी है, बहुत हो गया। <laughs> बताओ जल्दी से। 96 का insincere, very angry, true tears, या फिर आपका आएगा very very sad, very nice. Swati गलत है, डी ऑप्शन बेटा। हाँ, इनसिंसियर टीयर्स, सच्चे टीयर्स नहीं होते, सिंसियर नहीं होते, ट्रू नहीं होते टीयर्स आपके। अ मैन ऑफ स्ट्रॉ, बहुत रिपीट होता है ये भी। ऐसा इंसान, कैसा इंसान? रद्दी वाला इंसान। ऐसे आपने सुना होगा, भूसी सुनी होगी, हिंदी में कहते हैं ना, उसमें जब चारा देने जाते हैं हम लोग किसी को, है ना, पशुओं को चारा देते हैं हम लोग, तो वो फालतू का रूढ़ी होती है, पंजाबी में कहते हैं रूढ़ी, पंजाबी में क्या कहते हैं? रूढ़ी कहते हैं, और ऐसे भूसा सा। तो ऐसा इंसान जो कि भूसा है, मतलब कि किसी काम का नहीं है, तो मैन ऑफ स्ट्रो कहते हैं, विदाउट एनी सब्सटेंस। अब man of substance, no substance, ठीक है, क्या आएगा? मैन ऑफ नो सब्सटेंस। मैंने कहा मैन ऑफ सब्सटेंस थोड़ा आएगा, man of no substance, a man of straw. 100 करने, apple pie order, very important, apple pie order, very easy one, very nice guys. Session share करते जाओ, लाइक करते जाओ अगर आपको अच्छा लगता जा रहा है। 3 घंटे लगातार आप लोग पढ़ लिए हैं। अब ईडियम्स की आपकी प्रैक्टिस करवानी थी, दैट्स वाई मैंने कहा कि नहीं करवा कर जाएंगे, जितना होगा करवा कर ही जाएंगे आपको। चलो खत्म होगा तो क्लास भी खत्म हो जाएगी, सारे क्वेश्चन खत्म हुए, सारी क्लास खत्म होगी। तो एप्पल पाई ऑर्डर में करना, किसी चीज को ऑर्डर में करना, तो हमारा related to dry fruit packing नहीं होगा, फ्रूट पैकिंग नहीं होगा, रैंडम ऑर्डर में या परफेक्ट ऑर्डर में।
परफेक्ट ऑर्डर में किसी चीज को करते हैं, that is called apple pie order. गलत है, 98 ए आएगा, ठीक है। चलिए next, stew in the stew in his own juice, suffer in his own juice, boil, make a stew, suffer due to one's own act. अब जूस का जूस तो नहीं आ सकता, सेम मीनिंग तो नहीं हो सकता इडियम्स का, हो सकता तो बता दो मुझे। कभी भी गाइस आप लोगों के इडियम्स का सेम मीनिंग नहीं होता, जो वर्ड दिया गया है उसका सेम टू सेम हम नहीं लिख सकते। There is a hidden meaning, there is another meaning, there is a derogatory meaning. तो हमारा क्या आएगा, सफर करना, अपने ही हरकतों के कारण हम लोग सफर करते हैं, ठीक है। सो दैट इज कॉल्ड 99 का आपका डी आएगा। टू एंड इन स्मोक, सब कुछ बर्बाद कर दो, धुआं धुआं कर दो, हटा दो सब कुछ। <laughs> मैंने ना कई बार ना ऑनलाइन क्लासेस में कमेंट्स देखे हैं बच्चों के, धुआं धुआं कर देंगे, पेपर कैसा करेंगे मैम, धुआं धुआं कर देंगे। तो धुआं धुआं क्या करोगे तुम, <laughs> बर्बाद कर दोगे क्या, आग लगा दोगे? तो आग लगाना ही होता है। टू एंड इन स्मोक का मतलब क्या होता है, to make completely understand, to excite great applause, जी नहीं, to overcome, to ruin oneself, बर्बाद कर देना। र्यून का मतलब क्या होता है, बर्बाद, नष्ट, डिस्ट्रॉय, सारा कुछ वर्ड आप लोगों को याद आना चाहिए, ठीक है। र्यून का मतलब क्या होता है, नष्ट करना, डिस्ट्रॉय करना। कंप्लीट हो गए हैं, ये कंप्लीट करवा दूं मैं। रोलिंग इन मनी, छोड़ूं, छोड़ दूं क्लास को और करवाऊं बताओ पहले। <laughs> अच्छा बताओ मुझे, क्लास छोड़ दूं अभी कि और करवा दूं, जितने रह गए हैं वो करवा दूं, करवा दूं और ना कंप्लीट करवा दूं बेटा, पीडीएफ आपको कंप्लीट मिले। Rolling in money, rolling, wasting a lot of money, borrowing, spending more than income. Roll कर रहे हो मनी, आप रोल करते जा रहे हो, वेस्ट करते जा रहे हो। Thank you so much Sophia, आप अच्छा सीखते हैं बेटा, आप खुद अच्छा सीखते हैं, that's why. Rolling in money क्या होता है, wasting a lot of money. चलो, a snake in the grass, that's really important one. थोड़ा और, हाँ जान निकाल दो मेरी, है ना, पूरा 3 घंटा बेटा मेरे से नहीं खड़ा रहा जाता, बट स्टिल जान निकाल दो मेरी, कोई बात नहीं। चलो मैं करवा देती हूँ पूरा ये कंप्लीट। जिसने भाई जेबीटी का पेपर होगा, एनटीटी का पेपर, जिसका कल का पेपर है एनटीटी का, तो उनको लिए तो पूरी क्लास बढ़िया रह गई है, ठीक है। कोई ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ द बॉक्स आपको चीजें आएंगी। अब रोलिंग इन मनी तो आपको हो गया। स्नेक इन द ग्रास क्या होता है, ये करवाया हुआ है मैंने, हाँ हाँ करवा रही हूँ, करवा रही हूँ, टीचर is like a robot, करवाने दो। हाँ जी अमृत जी जल्दी से बताइए। अनफोर्सीन डेंजर, ट्रेचरस पर्सन, धोखेबाज पर्सन, नहीं। सीक्रेट एनिमी आप लोगों का कौन है, आपका best friend, a secret enemy. लगता है ना ट्रस्ट कर सकते हैं, बताओ, ट्रस्ट कर सारी चीजें बताया करो, पासवर्ड इसके पास होंगे ना, वही आपका एनिमी है। गिव अ वाइड बर्थ, ये तो मैंने आपको 3 बार करवा दिया आज क्लास में। आई मम्मी चलो, हाँ कब है एग्जाम स्वाति है आपका सीडीएस का? गिव अ वाइड बर्थ, हम्म हम्म हम्म। कीप अवे फ्रॉम, दूर रखो, ये वाइड बर्थ कहा था ना, दूर रखो उस इंसान को। वाइड क्या होता है? खुला सा, है ना, चौड़ा सा, तो भाई चौड़े में रहो तुम, दूर रहो में से। Plough a lonely furrow, plough a lonely furrow, ये तो याद करना पड़ेगा। Do without the help of others, ठीक है। नेक्स्ट देखो, स्प्लिट द बीन्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा आपका। स्प्लिट द बीन्स, बीन्स को स्प्लिट कर देना, बिखेर देना, स्प्लिट द बीन्स क्या हो जाएगा? अभी कितने क्वेश्चंस हैं ये देखते हैं, आंसर तो ये बहुत बार करवाया हुआ है, बस last question, last question of the day, last है ये। स्प्लिट द बीन्स, बिखेर दो, जो चीजें हैं सारी बिखेर दो, तो क्या हो जाएगा आपका राइट ऑप्शन? जनता जनार्दन जल्दी से आंसर दो। हाँ क्या हो जाएगा? स्प्लिट द बीन्स, ये सभी आंसर सही देंगे। देखो तुम्हें कोई भी मनी आ, मनी सिंह है आपका नाम, हाँ मान सिंह, मान सिंह मास्टर। देखो मैंने जितने क्वेश्चन कराए हैं आपको, keep abreast, keep give a wide berth, बहुत बढ़िया सत्यम। जितने क्वेश्चन गाइज मैंने आज की क्लास में करवाए हैं वो सारे प्रीवियस ईयर उठाए मैंने। चंडीगढ़ में जितने पेपर होते हैं, जैसे कि आप लोगों का पीजीटी का पेपर होता है, टीजीटी का होता है, पीआरटी का होता है, एनटीटी का होता है, जो जनरल इंग्लिश रहती है तो सारी प्रीवियस ईयर उठा कर ले आई आज मैं, मैंने कहा ले आते हैं बच्चों के लिए, तो सारे वही हैं आपके, तो आपको बस आपको क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। डिस्क्लोज करना, स्पिल द बीन्स का क्या मतलब होता है? डिस्क्लोज करना, ठीक है, चीजों को डिस्क्लोज कर देना। When you give your secret to someone, वो आगे चलकर बता दे। आओ बहन चुगली करें, सुना हुआ है? ओके चलिए, so this was all for the day guys, complete हो गया है सिलेबस इस क्लास में। क्लास कैसी लगी मुझे जल्दी से कमेंट करके बताना, how was the class, class आपको कैसी लगी है? पूरे का पूरा मैंने गाइस आपको दे दिया, पूरे का पूरा ही चिट्ठा ना। ये आपको टेलीग्राम पर पीडीएफ मिल जाएगा, लिंक दिया है टेलीग्राम का, उस पर जाइए और जाकर जल्दी से अपना जो है टेलीग्राम ले लेना, पाँच दस मिनट, या मैं अभी मतलब भिजवा दूंगी आपको आज टेलीग्राम पर आपको, ठीक है, पीडीएफ। ओके, तो कैसी लगी क्लास, ठीक है, जरूर कमेंट करके बताना। क्या टॉपिक्स हैं जो आपको अभी लगता है कि मैम मुझे एक बार फिर से करवा दो, ठीक है, ये वाली चीज़ नहीं अच्छी तरह से आई तो आपकी ट्यूसडे वो क्लास में लेकर आऊँगी, ठीक है। लास्ट में सजेशन जरूर देना, and thank you so much for your support कि आप इतने टाइम तक बने रहे, फोर्टी स्टूडेंट्स तो लगातार ही रहे मेरी क्लास में, तो बहुत अच्छा लगा मुझे। तो जितने भी बच्चे यहाँ पर लगातार बने रहे, this is your hard work कि अगर आप लोग पढ़कर आगे अच्छा करते हो perform, that is really good for you, ठीक है। So best of luck for the NTT students, those who are going to give the exam, and best of luck for the JBT students as well. Okay, so till then take care, bye bye. मिलती हूँ नेक्स्ट सेशन में। क्लास अच्छी लगी है सभी को तो कमेंट करके जरूर बताना मुझे, नहीं अच्छी लगी तब भी बता देना, कौन सा डाउट रह गया, कौन सा क्वेश्चन नहीं समझ आया, वो भी आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलिए, thank you so much. Idioms और लाऊं मैं, पहले ये कर लो, अगर मैंने रिपीट करवा ली है ना अगली क्लास में और ना आए तो फिर देखना शिजू का। चलिए, thank you so much guys, अच्छा लगा सेशन तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thank you everyone.